चले गुड मॉनिंग सभी को गुड मॉनिंग सभी को जैहिं चले अवाज वगर आरे एक बार सभी लोग थमसब कर दीजे फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं बेतर से स्थनाज होने वाला है काफी चीजे हम लोग कवर करेंगे और वो किस्टन मतलब आपको जो पढ़न तो चलीए देखो आपसे कह रहा है पैरा कुषियंन की हिंदी को राज भासा का जो दर्ज्य मिला यह कब मिला था चले पहला कुषियंन पूछा गया है और बार बार दर्याव मिला यह कब मिला इस कनसर जो बनेगा और राइट में से क्या हो जाएगा देखे आपका जवाब यहाप पर आने शुरूँ गए और आपका जो अनसर बनेगा इनमें से राइट क्या होजएगा तो आप कहेंगी बी नमबर होजएगा आपका 14 सितंबर 1949 को हिंदी भासा को राजभासा का दर्जा मिला था अर्थातर राजभासा एक समयधानिक सब्द है यह जो राजभासा है यह एक समयधानिक सब्द है आपकी हिंदी को 14 सितंबर 1949 को समयधान के रूप में यहाँ पर अपनाया गया था इसलिए यहाँ पर देखोए 14 सितंबर को हर साल हिंदी दिवस भी बनाते हैं ठीके आगे बढ़ी एक कोशना आप से गलाप पुछा गया और आपसे कह रहा है कि हिंदी भासा की उत्रा दिकारणी है चलिए यहाँ पर जवाब देना है आपसे कह रहा है कि हिंदी भासा जो आपकी उत्रा दिकारणी है किसकी है चलिए बताएगा आपसे कह रहा है कि हिंदी भासा की उत्रा दिकारणी है आप कहेंगे सरदूसरे नंबर का जो आपसे मनेगा डी हो जाएगा यहाँ पर संस्क्रत हो जाएगा संस्क्रत इसका अपका डी हो जाएगा हमने कहा कि देखे सबसे पहले देखा जाए तो संस्क्रत ही आपकी आई थी है ना सबसे पहले जो आपकी आई थी वो आपके संस्क्रत आई संस्क्रत के बाद के आ रहा है फिर आपकी पाली भासा आई पाली के बाद कौन से आई तो आप कहेंगे सर प्राकरत भासा आई और प्राकरत भासा के अगर बात कर लेते हैं तो फिर आपके अब ब्रंस आई और अब ब्रंस के बाद पूचे है तो आपकी हिंदी आती है ना तो खुल मिला कि यहां पर जो हिंदी आई है वो कहां से आई कि संसार की प्रमुख भासाओं की में हिंदी की इस्थान क्या है संसार की प्रमुख भासाओं में हिंदी का इस्थान क्या है तो वह यह हिंदी के इस्थान कितना है तो हमने का पहला आपका अंग्रेजी है हना याद रिखेगा पूछे कि पहले नंबर में कौन से है तो आपक क्या हो गया है तो आपकी हिंदी है तो यहापकर आप कहेंगे सरंसर आपका सी नमबर है राइट हो जाएगा आगे बड़ी कोछन आपसे आप पूछ रगया है और आप से कहा रहा है बांगुरू-भासा ज्यादर किस्राज में बोली जाती है चली बताएगा बांगुरू भासा जो आपकी है ज्यादा तर कहां बोली जाती है चली बताएगा बांगुरू भासा और बांगुरू के अगर बात कर लेते हैं तो यह ज्यादा तर जो बोली जाती है यह बोली जाती है आपके आपसने हर्याडा क्या होज़ेगा हर् हो जाएगा दो तो याद रखेगा मतलब पस्चमी हिंदी की आकार वहुलता के अंतरता भी जाती है और आगे बड़ी कोशन आप से गला पूछा गया और आपसे दिया गया है कि निम्निखित में से कौन सा भासा का मौकी कुरूप आपका है काफी लोगों ने कमेंट किया था सर ऐसी कोई क्लास बताईए हिंदी में जो बिल्कुल निचोड हो उतनी क्लास पढ़ ले और उतनी क्लास में कोशन आपके फस जाएं तो ऐसे हमने प्रयास किया है कि लगबग 5-600 कोशन लबले हमने ढूना है और इन साथ कोशन को टाइप करके आपको पड़ा रहे है कि ये देखा जा मौकी कड्रूप है क्याहाँ पर देखो जो चरचा होती परीचर्च अरंथा जवासन दया है यहाँ पर B देखे है कि हंदी की उत्पती प्रति है वो कैसे मानते है तो हमने रहे हिंदी में कि तो आपकी पस्चमी हिंदी जो कें अगर फुचे राजस्थानी हिंदी कां से आई है तो आपके पप की साथ कि अगर पुचे पहारी हिंदी कां से निकली ए, तो पहारी हिंदी भी आई है, हिह साथ सेनी से नुग का .. तो यह भी पॉIN्ट आपको व्याद कर लेना है और यहां पर जो बिहारी हिंदी है कौन बिहारी हिंदी है यह कहां से आई है मगधी अब्रन से और पूर्वी हिंदी कहां से आई है तो पूर्वी हिंदी आई है अर्ध मगधी से किसे आई है अर्ध मगधी से बस पांच आपको पॉइंट याद रग लेना है यहा बोलते हैं हिंदुस्तानी भासा बोलते हैं और आपको जवाप देना है वीडियो अच्छा लग रहा है यह वीडियो को लाइक जुरू करिएगा कंटें में देखे आपकी मेनत की जा रही है और आप लोग भी पूरी तरीके से यहां पर कैसे सपोर्ट करिए जितने लोग यह जुर्टे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक भी करिएगा नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सेंहाब लोगऋ है चुरु करते रहे देके हिन्दी भासा की कौन सी हिन्दी हिन्दी भारत की कौन सी भासा है तो हमने का यह नमर है राज भासा है. ठीक है ना केलियर है और यहाँ पर देखा जाए एक आर्टिकल आपका होता है कौन सा 343 कभी कभी आर्टिकल ही पूंच लेता है 343 के फस्ट में 343 के फस्ट के अंसार जो भारती संग की भासा है वह आपकी हिंदी है और अगर आपसे पूंच लिप क्या है तो लिप कहेंगे सर जी देव नागरी है क्या है तो देव नागरी जो आपकी है वह आपकी लिप आपकी है यह दर की यह भी कौशन आर्टिकल नमर आपका 343 के फस्ट में हो जाएगा ठीक है चले आगे बड़ी कोशन आप से गला पू आपका D नमबर लिप क्या हो जेगा लिप अगर मैं आपसे पूचे कि आपके वर्ड माला में कितनी लिप वर्ड है तो आपके बावन लिप वर्ड आपके हैं जिससे बावन अच्छर जो होते हैं उन्हीं को बोलते हैं ठीक है आपसमर आपका D बन जाएगा आगे बड़ी पूचा गया है क्या रहा है हडवती बुली कहां बोली जाती है हडवती बुली कहां बोली जाती है तो हडवती बुली कहां बोली जाती है तो आपके राजस्थान बोली जाती है और आपसे कह रहा है यहां पर दिया है निमन में से क्या दिया है निमनिखित में से प्राची इन में से कौन से है तो यहां पर बतागी क्या अंसर हो जाएगा यहां पर देखा जाए तो प्राचिन भारती आरिभासा जो आपकी है कौन सी जाएगी तो यहां पर देखे जो आपकी वैदिक संस्कत है हमने कहा कि यहां पर देखे संस्कत दो प्रकार की एक लोकिक संस्कत हो होती है है और यहीं तर्सम सद्ध भी होते हैं लेकिन जो वैदिक संस्कत होती है लिखने वाली होती है ठीक है ना तो यहां पर अंसर आपका बनेगा सी नंबर आगे बड़ी कोशना पूछा गया है और दिया गया है कि आगरा मतुरा धौल पूर गौालियर आदी छेत्रों मे और आपसे कह रहा है कि हिंदी का मानक रूप किस भासा में विख्सित हुआ है हिंदी का मानक रूप जो आपका है ये किस भासा में विख्सित हुआ है तो आपका अंसर क्या होजेगा तो आपके इसर खड़ी बोली क्या होजेगा यहां पर आपका सी नंबर है राइट होज करते हैं कारेले कार्यूम करते हैं मानक ही सुद्ध होता है आगे बड़ी कोशन आप से गला पूछा गया है कह रहा है लौकिक संस्क्रत और अब्रंस हिंदी भासा का उचित करम है तो यहां पर रिक्तिस्तान में आपको देखो भरना क्या है यहां पर अगर आप भर देते हैं तो यहां पर देखो लौकिक संस्क्रत पाली और प्राक्रत अब्रंस हिंदी भासा का उचित करम है तो यहां पर करम जो आपका बनेगा वह आपसे नमबर आपका ए हो जएगा अपने का पहले संस्क्रत आई फिर पाली फिर प्राक्रत पी अब्रंस पी आवाहट फिर आपक कि आदुनिक भारती आरे भासाओं का विकास जो हुआ है किस से हुआ है चलिए बताना है आपसे कह रहा है आदुनिक भारती आरे भासाओं का जो विकास हुआ है वो किस से हुआ है तो अभी हमने बताया कि आपके अबरन से हुआ है किस से हुआ है अगर हम आपसे दो कोशन प राजस्थानी है पहारी और गुजराती भी आती है अना मगधी में बताया था पूर्वी हिंदी लेकिन कुछ कोशन और पूछे आते हैं क्या पूछे आते हैं आप से पूछेगा सर्जी ये जो आपकी मराठी होती है मराठी ठीके मराठी होती है तो मराठी जो आपकी होती है आपके आती है माहराष्ट्री में ठीके ना अगर पुछे सिंधी जो आपके होती है सिंधी ये किसमें आती है तो आपके ब्राचड में किसमें आती है ठीके ना और अगर पुछे कि जैसे पंजाबी है तो पंजाबी हिंदी किसमें आती है तो पंजाबी जो आती है लहदा क् लहदा और पंजाबी वही सब्दापका है तो इसकी जो आप के लिप होती ही वो बोलते हैं पैसाची क्या बोलते हैं पैसाची बोला जाता है तो इनको नोरका लीजेगा पैसाची यहाँ पर आगे बड़ी कोशन आप से गलाप कुछा गया है यहां पर दिया गया है कि भासा की मूल इकाई क्या है भासा की मूल इकाई क्या है यहां पर बताना है भासा की मूल इकाई क्या है मतलब एक इतने बड़े चेप्टर में जिसे में 20 कोशन थे तो 20 कोशन में हमने 15 कोशन निकाला है हमने कहा कि हम आपको वो निचोड क्लास आथ दे रहे हैं कि समझो जहां धाईस कोशन आप लोग पढ़ते हैं उसमें से आपको मातर पंदरा कोशन पढ़ाया है और यह समझो कि बिल्कुल रामबार्ण कोशन आपके है ठीके ना इतना पढ़ लोगे हिंदी में आपकी बिलकुल रामबाण वाले कोईसं है अपको मिलेंगे केरा भासा की मूह लिकाई क्या है? बासा की मूह लिकाई क्या है? तो आपका ओजएगा भासा की जो सबसी छोटी गाई होती है वर्ड या धोनी होती है हाना तो आप कहेंगे सबसे पहला जो आप से आएगा तो यहापर धोनी आएगा धोनी के बाद यहाँ पर अच्छारा आजाता हाना तो यहाँ पर देखा जाए तो आप कंसर हो गया क्या बी नंबर यहां पर आगे बड़ी एक कोशन आप से गला पूछा गया है गई उसवोह गए तब कोन मिला करें पर जोड़ांवा जो चुंअ को आप faver के आप जबता है तालो में इंगा टी है और साथ मीस में यह आता है वड़ी आती है और साथ में दोस्तों यहां पर याद रिखी यहा आता है और आपका साभी आता है यह इसी की तहट आपका आता है याद रखेगा तो इसके लिए लिए गा यहा परंसर बनेगा आपका B-number स्कूरिशन को रा थे कास्षोष नास दिया गया है कोण से सब्द में रा विंजन नहीं है अब देखेंगे रावण्जन किसमें नहीं है तो देखें मातर में से आकपको रावण्जन में निकलेगा क्योंकि इसको तोड़ा जाएगा मातर में तो यहाँ पर कहीं न कहीं मातर को तोड़ेंगे तो दिखो यहाँ पर एक सब्द निकलेगा आधामा हो जाएगा फिर बड़ा हो जाएगा ठीक है ना बड़ा हो पिर यहां पर जो इत्रा बनता है वो बनता है ताधन रासे किसे बनता है ताधन रासे तो आप कहेंगे इसमिस वापका आ गया है इसी प्रकार से यहां पर है इसी प्रकार से क्रम में भी है लेकिन आप्सन डी नमबर में आपका जो नीचे लगा हुआ है यह रिसी लगा था हाना क्या रहा है जब स्वर रहित बिंजन स्वर सहीत बिंजन से मिलता है तो यह होते हैं स्वर रहित है क्योंकि इसमें हलंत लगी है और इसमें यह स्वर सहीत है क्योंकि इसमें हलंत नहीं लगी है दोनों की मिला दिया गया तो हो गया अच्छा और जो आपके स्वर रहि चालब हो जाएगा और आपसे कह रहा है निमनमेसी तालब भी धूनी जो आपकी है इन मेसी क्या हो जाएगा यहां पर सब्सक्राइब की बात करते हैं तो होता है क्या तालब अरफा asa वाला के सावाला कि होता है उता है आपके भी त chịंबने को पूछा गया और आप यहुलद में से क्वर्ण आपका अगोस है अगोस क्या होते है हमने पताया कि अगोस जो होते हैं प्रतिेक भर का पहला और दूसा जो होते हैं यह क्या होते हैं, आपकी यहां पर जो आपका टीसरा चोथा, पांचां होते हैं, आपका जो अंसर आएगा, तो आपका ए नंबर हो जाएगा, यह बुद़् बुद़् कणि आपका है, यहां पर आगे बड़ीए कोशन आप सिख्छा गया और आप से दिया गया है, कियो रहा है आय के उच्चारण में कौन सी साहता लिजाती है अब यही question आपका पूछा जाता है जधसजदा यही question आपको मिलेगा तो हमने का आय का निर्माड जो होता है वो होता कैसे है तो यह आपका निर्माड देखे आ या बड़ा हना छोटा या तो बड़ा और छोटी प्लस बड़ी इन में से किसी में एक से हो गई होगा तो यहाँ पर जो आ होता है कंट में और ई होता है तालू में तो कंट और तालू वाला अंसर आपका सी हो जाएगा अगला आपसे दिया गया है आपसे कह रहा है कह रहा है हिंदी वर्डमाला में सोरों की संख्या कितनी है हिंदी वर्डमाला में सोरों की संख्या कितनी है आपके इंगर सर्फ 25 की गर बात कर लेते हैं तो यहां पर अंसर क्या हो जएगा हिंदी वर्डमालों में कह रहा है सोरो आपके होते हैं कितने 52 आपके वर्ण होते हैं जिनमें से आपकी छोटी यह बड़ी ही और आपका जो आपका रिसी होता है कौन रिसी तो यह दोस्तों यादर कि रिसी जो आपका होता है यह तीन एक ऐसे वर्ण आपके हैं जो हमेशा क्या होते हैं इस तरी लिंग में होते हैं चा वरंड धुनिया किस वर्ग में आती हैं 27 कौसन देना है तो चा जो आती है किसमें आपके तालू में आती हैं किसमें आते हैं तालू में आती हैं तो यहां पर तालू की बात करते हैं तो आप से कौन से हो जाएगा तो यहां पर देखें सी नमबर इसका राइट हो जाएग यहां पर देखो इसको हमने इसको पूरा कर दिया इसको इसका जवाब का ही यह पूरा हो जाएगा और इन दोनों को मिल जाने से बन जाएगा अच्छा बन जाएगा और यहां पर दा हो जाएगा दच हो जाएगा हमने कल की क्लास में आपको बताया भी था अगरा कोशन आप स दिया गया है और आपसे कह रहा है कि वर्ण स्वर की साहिता से क्या दिया है वर्ण स्वर की साहिता से बूले जाए उन्हीं क्या कहते हैं उन्हीं क्या कहते हैं यहां पर अंसर क्या हो जाएगा तो दोस्तों यहां पर देखा जाए तो आपका जो जवाब बनेगा यहां पर हो प्रियोग करेंगे बेंजन को सुर रहिदे दिखाने थीकाने और किसा प्रियोग करेंगे हालंत का प्रियोग करते हैं अब हुद आपकीम हिंदी ब्याकर embedded यहां पर कमसे कम चार से प्रेटेंगे लेकिन हमने आपर मातर ही सकोशन पढ़ा होगा वीडियो की स्टार्टिंग में ही देखने से कि नई इस क्लास से बिलकुल निचोडों की निचोड आपकी होने वाली है और इतने कोशन आप पढ़ लेंगे तो समझें उद्धार होने वाला है ठीक है न तो आपके यहां पर इस क्लास को पूरी तरीकी से रट मार लीजीगा ठीक है इतने कोशन बिलकुल रट यह मारना है जो करें निम्लिकी सब्दों में से तदभाव सब्दों को पहचानी है तदभाव सब्द पूंचा गया है और तदभाव की बात करते हैं तो यहां पर कौन हो जाएगा यहां पर देखा निम्लिकी सब्दों में से तदभाव को पहचाना है यहां पर जवाब दे रहे हैं हमने का जब तदभाव आप पढ़ रहे हैं तो कुछ रूल याद रखीगा कि वहां सब्द जो होता है वह वासब्द होता है तसम में तो वहां का तदभो में यहाँ पर याद रखेगा अगर यह पर चांद की बंदी मिल जाती तो आपके ही होते हैं और याद रखेगा आधा चर मिल रहा है कहीं न कहीं नहीं जब पुछ को रा लगा हुआ है इसमें भी आपका ये वाला संयुक्त वाला लगा है और उपर रा लगा है जहां भी रा लगा हो समझो आपके तसम्में ही आएंगे तो आपसे आपका बनेगा डी नमबर अगला कोशन आपसे यहां पर दिया गया और आपसे कह रहा है तदभाव सब्द बने होते हैं तदभाव सब्द बने होते हैं किस से होते हैं तो आप कहेंगे सर जो तदभाव बने होते हैं वो किस से होते हैं चले बताएगा तदभाव सब्द क्या होते हैं तो कहेंगे सर जी संसकत सब्दों में बदलाव से आते हैं संसकत सब्दों के बदलाव से होते हैं अगला कुछ बदला हुआ रूप होता है तो आप से बनेगा अगला कोशना आप से यहाँ पर पूछा गया है क्या रहे तस्वम सब्दों को पहेंचारना है अब आपको यह बताईएगा इसमें से कौन से सब्द जो आपका तस्वम है बता दीजीगा यहाँ पर बताईएगा तो तर्सम् क्या हो जाएगा? हमने का रा लगा है देखे रा लगा है नीचे आपन निद्डरा तो आप पेहेंगे सरनसर आपका A नमर है या पराइट हो गया क्योंकि इसका तदभा होता है नीद होता है, बाकी कान, मोर, बंदर तो आपके तदभाव हो जाएंगे हना क्योंकि भीया कान का तो कांड होता है मोर का मयूर होता है वंदर का वानर होता है है ना तो आप से ने बन जाएगा ए नमबर अगला कोशना आप से दिया गया है कहा रहा है मच्छी का तदभाव सब्दापका है मच्ची का का तदभव क्या होगा हमने का देखो ये अच्छा लगा है इसका मतलब ये तर्सम है तो देखो तर्सम है भी है पूँचा गया तदभव तो वह ये अच्छा का परिवर्तन याद रिखे च्छा का परिवर्तन हो जाता है तदभव में खा हो जाता है तो अब आप कुषन आपसे यहां पर दिया गया है यहां प्र देखा जाए तो अंसर क्या बनेगा भी चलिए सी नंबर चो apply क्या होताई चोपाई औसंसे बनेगा चोपाई आगे बड़े कोशन आपसे दिया गया है कियुए इन में से कौन सा तदस्रम् तदभ्व का जोड़ा सही नहीं है कह रहा है तदस्रम् तदभ्व का सही जोड़ा नहीं है 37 संबर में तो 37 की अगर बात कर लिया जाए यहां पर तो कहेंगे दिया है दही और दही दिया है दधी और दही दिया है उस्ट का दिया है उंट दिया है नजर का दिया है आँख दिया है यह तस्रम तद्वाव का सही जोड़ा नहीं है यहाँ पर अच्छी और आँख होता है क्या होता है अच्छी का होता है अच्छी होता है तब आपके यहाँ पर आँख होता है क्योंकि च्छा का परिवत्तन हमें होता है तो आपसंसी नमबर आपका ये जोड़ा आपका सही नहीं है ठीक है ना और यहाँ पर अगला पॉइंट आपसे दिया गया है कह रहा है भूरी का मानक सब्द रूप जो होता है वो क्या होता है भूरी इसका मानक सब्द होता है धूल क्या होता है धूल कहां पर है आपसं मरब सब्द है इसका ततबह पूँचा गया है तो आप कहेंगे सख Pixar किंचित मतलब होता है कुछ क्या होता है कुछ क्या आपसे मलेगा कौन है यहापर आपका houses होजाएगा अभी कोउस्षण आपको और बताना है क्या बताना है यहां पर बताना है कि भैया जो कपूर सब आपका होता है कपूर तो कपूर क्या है बता सकते हैं कपूर जो आपका है कपूर ये तद्सम है तद्वह है बताई जिल्दे से कमेंड करें कपूर तद्वह है तो आप कहेंगे कपूर तो आपका तद्वह है इसका तस्सम मनता है करपूर करपूर में मतलब उपर रा लगा देते हैं तो यह तस्सम होता है देखे समझ गए जब रा लगा होता है तो यह हो जाता है तस्सम में हो जाता है ठीक है ना और यहाँ पर अगर एक क्वेस्ट और पूछे यहाँ पर पूंचे क्या कि भाईया जो अच्रज दिया गया अच्रज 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 सब्दाप का जो है यह क्या है तो आप कहेंगे सर अच्रज सब्दाप का तदभव है और इसका तसम होता है आश्चर क्या होता है आश्चर होता है याद रखेगा ठीके ना हर टॉपिक में आपको निचोडों क्वा, निचोड़ यापर आपका है. जीकों कह debate is, आपर पर्रयावची सब्द में, कहbir है, समान अर्थ वाले सब्द क्या कहलाते हैं? चलिब यह जवाब देना है, कहना है, समान अर्थ वाले सब्द कहलाते हैं, ने क्या कहते हैं, तो आप कैंगे बड़ते हैं, पर्यावाची, मतलब आप सम्मर रब कर बनेगा, या पर सी नमबर राइप घुजए, इन्हें पर्यावची कहा जाता है, ठीक है, या इन्हें समनारथी भी कह सकते हैं, यहां पर आगे बढ़ते हैं, कोसना आप से गलाप ा है तो समझो कि जैसा वह पूंचा है उसी की साथ से हो जाएगा नियत का होता है क्या यहां Ah उसकिज़ा रहा है कि नियोखित में से कौन सब्ल अन्य सब्दों से अलग दिया गया है यह यह दोस्तों यांपर देखा जाए अन्ये सब्दों से अलग है यहांपर यह पर परेवची होता है जमकि तीनों जो आपका वारी दिया है तो यह दिया है अना यहाँ पर सलिल दिया है यह तो भया जल के परेवाची होते हैं यह जो तीनों होते हैं यह आपके जल के परेवाची होते हैं तो आपके इंगे अंसर आपका मिल गया है आपका सी नमरे राइट हो जाएगा क्लियर हो गया है आगे बड़ी एक क्वेशन आ तो आ अन्प्री तुबीकल पीन में हैं और तो यहां पर देखा जायčें उपईयोगी का दिया है उपादेश और इस्टिकर दिया गया है कि यहां पर देखे आपका आ गया है कौन सा बी नंबर हमने कहा कि भी यहां पर देखो काक मतलब कावा होता है और यहां पर मयूर दिया है मूर हो गया तो दोनों का मैचिंग हो रहा है क्या नहीं हो रहा है वही काक मतलब कावा हो गया मयूर मतलब मूर होता है अना तो आप कहेंगे गरवड़ी हो गई है आपसमर आपके भी पर ठीक है ना आगे बड़ी कोशन आपसे गला पूछे गया और आपसे कह रहा है यहां प तब ही यहाँ पर फुर्तीला है तीवर वुद्धी है लेकिन भीया जो खुदगर्ज है खुदगर्ज यह चतुर का समरालती नहीं होता है ठीके ना तो आप को अंसर लगाना है कौन सा बीनमबर है राइट हो जगा चतुर के और भी हम कह सकते हैं जैसे फुर्तीला है यहाँ यहाँ पर बताएगा सुधाकर होता किसका है वीडियो अच्छा लग रहा है सीखने को मिलना है और ऐसा कंटेंट जो कि आपकी एक्जाम में पूरी तरीके से रामबाड़ होने वाला है तो यह सपोर्ट जूरू करते रहेगा हना तो आपका सपोर्ट ही हमें देखो आगे प्रोट साहित करता है कि चाहे रात दिन एक करना पड़ा है लेकिन आपको पूरे निचोड़ों को निचोड़ आपको क्लास दे रहें तो भीया आप लोग सभी लोग इस वीडियो को लाइक से जुरू करिएगा ठीके ना और कहां से जुड़े है यह भी कमेंट करिएगा देखो भीया हमने कहा कि सुधाकर होता है चंद्रमा का जो कि सब्सका जवाब आ गया है यहां पर चंद्रमा का होता है सूर इकने इसुदाकर होता है एक जाम में कभी कभी यहां से घलबरी होती है क्योंकि हमने सुना कि यहां पर दे दिया नहीं सब दे दिया है और जब नहीं दे दिया है तो आपके अंडज होता है खाग होता है नवचर होता है लेकिन भीया आपका पंकज नहीं होता क्या यहां पर पंकज नहीं होता है तो आपके अंगिसर अंसर क्या बनेगा यहां पर ए नमबरे बन जाएगा पंकज नहीं होता है ठीक है ना पंकज किसका होता है तो पंक मतलब कीचल होता है जा मतलब हो गया जो जल में उत्पन हुआ तो आलताती यह हो गया कमल का किसका हो गया कमल का हो गया आगे बड़ी एक कोशना आप से गला पूछा गया और आपसे कह रहा है कह रहा है पर्याय सब्दों को कौन से समूझ सही नहीं है सही नहीं है तो देखो यहां पर दिया है पाट साला विद्द्यला इसको लिए तो सही है नारी महिला औरत ये भी सही दिया है पहाड दिया है परवध्य और पुष्टक दिया है तो हमें क्या मतलब है पुष्टक इसके साथ मैंचिंग ठोड़ो करेगी तो आपके इस रंसर आपका से नमर है यह गलत हो जाएगा अगला उसकुशन आपसे कह रहा है कह रहा है यहा होता है यहाँ पर आगे बढ़ते हैं को सनाप सी पूछा गया है दिया गया है इन में से कौन सब्दा आपका वायू का समनार्थी नहीं है वायू का समनार्थी नहीं है आपर बताना है आपका इक्यावल नमबर में चरे तो दोस्तों आपके देखेंगे कि क्यावल नमबर का जो आप सनाएगा इन में से राइट हो सकता है कौन सा वायू का समनार्थी नहीं है वायू का समनार्थी नहीं है हमने कहा समीर होता है अनिल होता है मारूत होता है लेकिन भईया जो आपका समर दिया गया है क्या दिया गया है समर दिया गया है ये वायू का समनार्थी नहीं होता है याद रखेगा ठीक है ना समर का अर्थ होता है युद्ध से समर कहा से होता है युद्ध होता है आगे बड़ी कोशना आप से गला पूछा गया और आप से कह रहा है कि चंद्रमा का समनार्थी यहां पर बताना है चंद्रमा का समनार्थी सब दिन में से क्या हो जाएगा तो हमने का चंद्रम का होता है है ना ये किरन का हो जाता है तो आप कहेंगे सरीस का जो अंसर आएगा वो आपका डिनमर ही यहाँ पर हो जाएगा किलियर हो गया है आगे बड़ी कोशना आप से गला पूछा गया है यहाँ पर दिया गया है कि नारी सब्द परयावची नहीं है नारी सब्द का पर वनिता ये दिको विनिता लिखा ये नाम क्या लिखा है विनिता लिखा है हमने का वनिता सही है कामनी सही है रम्री सही है लेकिन विनिता सब्द थोड़ो हो जाएगा हना यह तो एक नाम है हना तो आप संडी बनेगा अगला कोशन आप से कह रहा है कि सुधा का समनार्थी कौ अम्रत को परिवची में देखिए, सुम है, सुधा है, अमी है, पीउस है, मदू है, सुर्भोग है, यह आपके होते हैं, अगला कुछन आपसे यहां पर दिया गया है, क्या आउगाहन का समनार्थी क्या होता है, क्या आउगाहन का समनार्थी पूछा गया है, आउगाहन, यहां पर अगला कोशना आप से दिया गया है आप से कह रहा है कोकिल का समनार्थी सब्दा आपका नहीं है नहीं है आप से पूचा है तो कोकिल मतलब होता है पिक होता है ठीक हो जाएगा यहां पर कोयल हो जाएगा स्यामा हो जाएगा लेकिन मदुकरी नहीं होता है ठीक है न तो इसका अंसर जो आपका बनेगा वो आपका B नंबर है राइट होजएगा B नंबर बन जाएगा तीके न और यहां पर आगे बड़ी कोशना आपसे पूछा गया है यहां पर आपसे कह रहा है क्या कह रहा है कि निम्न मेंसे अनुप्यूक्त समनार्थी जोड़ा पेंचाना है अनुप्यूक्त समनार्थी जोड़ा पूछा गया सतावन नंबर में देख लेते हैं अनुप्यूक्त निम्न मेंसे कौन सा है आप केंगे सर जी बादल का दिया है नीर केस का दिया है क्या यहाँ पर बादल केला का कदली और द्रब्य का वित हो जाएगा अब आप केंगे सर जी यहाँ पर जो अंसर आपका है पहला वाला बादल और नीर बादल और जो नीर दिया है आपके बादल होता है क्या बादल मतलब होता है नीरद हना और यहाँ पर नीर होता है जल तो दोनों एक जैसे थोड़ों है यह तो अलग अलग परिवची है तो आपसे ए वह जाएगा निश्कोशन आपसे दिया गया है आपसे कहा रहा है घर का प कहरा है एंगल किस्का वोगता में अगनी का होता है यहां पर वात पूंचत्य हवSch lahोस जाता है और आसे कहार है चन्द्राल का परिवची सब्दाप का नहीं है नहीं है ब्यायँ होता है और सार्थी आप साथ की बात करते हैं तो अंसर क्या हो जाएगा हमने कहा सर यहां पर सरसुत्य के समनार्थी नहीं है यहां पर सुधी के परवची नहीं होता है तो आप कहेंगे इसका जो अंसर बनेगा सी निम्मर सुधी मतलब होता है पंडित को कहा जाता है थीके आगे बड़ी एक कोस्तनाब से लिया गया है कहने कौन से सब्द रग्त का समनाती अर्थ प्रकट नहीं करता है यहां पर देखा जाए तो रग्त के अर्थ में यहाँ पर जो आपका पॉइंट है कौन लभू होता है रुधिर होता है सोडित होता है लेकिन रिपू नही होता है यहांपर जो अंसर बनेगा वह आपका ए नंबर आपका राइट हो जाएगा ठीकर ना रीकों मतलब होता है सत्र क्या होता है सत्र जो होता है दूश्च्मन होता है इसके कहा जाता है ऑगे बड़े क्वेस兩ग ambassador पूझा गया और आप तरंगिनी है, तटनी है, कालिंदी दिया गया है, यहां तक तो सही जा रहा है है, अब यहां पर दिया गया है, अम्बुद दिया है, कालिंदी दिया है, सूरिसुता दिया गया है, यहां पर भी लग रहा है, अब यहां पर कालिंदी, क्रश्णा और सूरिसुता, यह सही है, कह रहा है कालिंदी कृष्णा सूरी सुताव का ये अंसर आपका राइट हो जाएगा ठीके ना किलर हो गया है चलिए यहाँ पर दिखो आप से कह रहा था यहाँ पर तरंगनी और तरंगनी ये नदी के होते हैं कालिंदी होता है यमना का होता है यहाँ पर दोस्तों आपका अ वरस वानुजा ओर यहां पर रहेंगौ यांपर रखाद एंग अर्स वानुजा का पूतरी घाता है। और राधा के परिवच्ची में देखा जाए, तो जैसे आपका होता है वरसवानुजा हो गया, हरीपिरिया हो गया, राधिका ये हो जाती है, आगे बड़ी कोसनाप सिकला पुछा गया है, कहा रहा है तरंग सब्दका समनार्थी, तरंग का समनार्थी क्या होता है, तो आपक इस तरी कौन और समसी वाला ये आपका राइट हो जाएगा, यहाँ पर आगे बड़ी कोसनाप सिकला पूछा गया है, यहाँ पर दिया गया है, कहते हैं सतरकता का समनार्थी क्या है, कहते हैं सतरकता बजनी चाहिए, मतलब बरतनी चाहिए, तो बहिए सतरकता मतलब हो जात यहां पर दिखा जाए साथ थर्टा उचितिया समझदारी या मुस्तेदी या इससे जब कोशन आते हैं थोड़ा कंप्यूज करते हैं तो याद रहे कि इसको नूर कर लीजगा उसको होता है मुस्तेदी क्या होता है मुस्तेदी होता है आप समरापका D राइट होजगा D अग है ताल मंखाना या रिके मंखाना की के बनते हैं वह ताल से ही बनतें यहां पर अंसर अपका यह हो जएगा मक्षाना बनाने की इतर्टी प्रकरिआ है यहाँ पर हैं की प्रति सब्रदिका चैनी मिलेगा जो प्रितिष्ठा है तो आपको सभी संभान देंगे तो आपको सब्सक्राइब कर दिया गया है कि पराजय और माला दिया गया है इसका समनार्थी क्या होगा तो आपको दिया गया है यहांप Oláएगा आपको सब्सक्राइबTh peculiar नथी यहांप सब्सक्राइब कर देंगा हो अगया है और algae और पे arrow आपसे और आप कि उत्कंठा का समनार्थी बहुत बार पूछा गया उत्कंठा एक प्रकास से हम लोग ये बूल सकते हैं उत्सुक्ता अभिलासा किसी चीज़ को तो आप कहेंगे सरे यहां पर जो अंसर आपका आएगा उससी नमबर उत्सुक्ता अभिलासा इसका अंसर हो जाएगा अगला क कुछन आप से दिया गया है कि तुरंग सब्द किसका समनार्थी है तुरंग सब्द जो समनार्थी है वो किसका समनार्थी है आप केंगे सजीत तुरंग की अगर बात कर लिया जाए तो तुरंग तो होता है किसका परयावची होता है तो आप केंगे सजीत तुरंग मतलब ह क्या घोΡा होता है कॉम heights कॉन सा नहीं है यहां पर नीर होता है पानी होता है यहां पर पर बनजाएगा आगेant कुस्वार कि एक क्वेशन आप से दिया गया है कि तो देखो यह पर कृरी होता दंती होता है हस्ती होता है लेकिन हस्त हात होता है यहां पर प्रथम मौली कह सबूर्द किसे माना जाता है यह आपर orang Initiative का इन में से हो जाएगा कौन सा परिच्छा गुरू मतलब आपसमर आपका जिसका आया इसी नमर बिल्कुल सही हो जाएगा परिच्छा गुरू हो जाएगा अगला कोशन यहां पर आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि यह लकुटी अरुका मरिया पर राज तिहूं पूरको अभी नहींहें नहीं है कि अश्जाब के कभियों में से आठ और कभी कभी में से दो प्रकार के आपके कभी इस फूरते हैं ओधर पर भगश्स की करसंदास यह बहलान लब के और बच्चे विछार जहां जो आपके ज किनांबर नभादास का नाम नहीं आ एक तर नावधास अगे रहा है आगे बड़ी प्युक्ती आपको पूछ हैं सभी लोग जवाब दीजिए चले बूसंड की बात करते हैं तो बूसंड के जवाब आ गया है या पर अंसर यह हो जएगा यह आपका जवाब नंबर है राइट हो जाएगा आगे बढ़ यह कोशना पूछा गया और आप से कह रहा है विने पत्रिका की भासा कौन सी है चल है आपके बहत्रिका की बहाया है वहले क्या है बाढ़ शमयर पहलिया लिखने वाले कभी कौन थे यहांपा दोस्त हैं क्या होजेगा तो आप केंगे सब्सक्रान अंसर बनेगा भी कुसरो सीरा चौद हो जाव है पहलिया लिए Łश्कने आ यहीं है औरोich यहीं आपके है क्या पूछाएं तुलसिदास की किसके रचना है आगे बड़ा है कि पत्रिका harness कर संप न Freudad नियुकर तो ये क्या बाल करे बीड़ीने नियुकर नहीं चाहरा है तो आप कहेंगे जगनीक के दौरा तो जगनीक जो कि आपका ए निमबर आगे बड़े एक कोशन आप से गला पूछा गया और आपसे कहरा है और दोस्तियां पर देखा जाए तो यह कबीर दासकी है याद रिखेगा आपको यह लग रही होगी आपके सुर्दासकी तुलसी दासकी लेकिन हैं तो इसको क्या करना है आपको फर्स्ट पेज में नोर कर लेना है जो यह आपका उधारण है और इसमें से जो अंसर होगा वह आपका कभीर दास लगाना है ठीके ना क्या लगाएंगे कभीर दास इसका अंसराइट हो जाएगा आगे बड़ी कोशन आप से लाप पूच आ और आप से कह रहा है कि कije है कउसा निवंध हजाया दिव्योंध सब्समान. प्रस नम्बर आगे बड़ी किसकी रचना है दोस्ते हां पर बताएगा मरगा बती जो रचना है वह आपकी किसकी रचना हो जाएगी तो मरगा वती का जवाब भी यहां पर कुछ लोगों ने दिया है और आपसे कह रहा है आनंद कादमनी के संपादा कौन है आनंद कादमनी की बात करते हैं तो आपसे ही होंगे मठ और गड़ सब यह किसकी पंक्तियां है यहाँ पर देखे आपसे क्या हो जाएगा च wine might कादमनी में इसाइम झाल में के निवह तो आपसे और आपसे कह रहा है और आपसे कह रहा है कि नई कविता-पत्री का कप्रकासर यह कहा से घुख अन्च्छ तो नई कविता-पत्री का प्रकासर यह रख लंगे ककहां से ख defensive represents है नई कविता पत्तिरी का कपरकासन वह आपके इलाहावाद से कांसे तो आपके इलाहाबाद option मर्क्या हो जाएगा यहाँ पर आगे बड़ी यह कोशन आप से गला पूछा गया है और आप पंचान वे कोशन देना है तो आपसन सी हो जाएगा दोस्तों यादर के पूरुसकार कहानी के हैं किसके यह जो आपकी पात्र है पूरुसकार की आपका सी नंबर आगे बड़ी यह कोशन आप से गला पूछा गया और आप से दिया गया है कि साओधान मनुसे यद विग्यान ह आपको वरदान भी है तो एक परकार के अभी साब भी है अना इससे फायदे हैं तो घाटे भी वह ज्यादा है तो दोस्तों यहां पर देखा जाए यह जो आप संसी हो जाएगा यह है अपके दिनकर जी किसके दिनकर आप समने आपका सी नंबर अगला कोशन दिया गया और इक प्रधम तार सब्दक का प्रकाशन वाउशन जो आपका है कभ उवा था प्रतम तार सब्दक का प्रकाशन वस पूछा गया है और यहाँ पर अंसर क्या हो जाएगा सर 1903 से प्रथम तार सब्दक का प्रकाशन माना जाता है तो आपसे मनें अपका सी निंबर है अगला कोशन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि बुंदेले हर बोलो कि हमने मुन्सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहांसी वाली रानी थी यहां पर देखा जाए तो आपका अंसर क्या हो जएगा च गनननन्द को किस यूग का कभी मानते हैं यहां पर जवाब देना है गनननन जो आपके हैं और आपसे कह रहा है कि सूर्दास ने किस भासा में सूर्चागर की रचना किया है तो इसका राज़ टन्सर जैपका बरज भासा में ठीक है आप से पूछे सूर्दास के बारे में तो बरज भासा में ज्याला किया है तो अंसर आपको लगाना एक नमबर आगे बढ़ी कोशन आप से गला पूछ आगया है बीजक किसकी रचना है चले बताएगा यहांपर जव दोस्तों आपके लिए कि यहांपर प्रसिद्ध दोहा है तो नहां पर आप से कहा रहा है कि जुझें यांपर दिखा जाए तो आपका जो अंसर बनेगा किसी चाया वाद कुप किसी कहा है चाया वाद को का है अग YT पर वोटन नहीं लिखा है यहाँ पर देखिए सुद्रा लिखा है लेकिन कामाइनी नहीं लिखा है तो आप कोस्ण बताएगा कोश्चन आप संदिया गया है मेरे मन भावन के उद्धो के आवन के सुदी ब्रज गावनी मैं पावक जब लगे इसके रचना-कार आपके हैं कौन इसके रचनकार आपके जगन ना दस रतना कर निसहें लिःतर्श समंदी-श्प का नंने लिखा रहें तो अब्सकॉष मेंसे करना के क्या है और आप से कह रहा है त्याग पत्रूपर्णर्यास के उपर्ण्यास कार इनमेसी कौन है help चलिए बताएगा इत्याग पत्र उपन्यास के जो पन्यास कार ही要इनमें से कौन हो जाएगे तो आपका की हो जारे हैं यह पर देखा है प्रेंच वासा मा रिखी गई है और याद रहेगा यह किस ने लिखा है यहादर देखेगा अपका अंसर क्या हो जाएगा त такой आ आपके जार्जबराहम गेर्षन option ऑप्सकाव का सी होने इनम्लिक में कि इस पत्रीका इलहावाथ से हैं जो सब्सक्रीक इनवें पुनकार की पंग्ती है चले यहाँ पर देखिए way उप्सको यह आफ कि तो सिजृ नियाति तुल्सेदास की जीवनी को आधार बनाया गिया है इसका जवाब दिना है आपको जल्दी से Candace करना है यह अ बनाया गया है यहां पर जो अंसर बनेगा और इनमें से क्या हो सकता है तो आप चैनल सुट्री पत्रिका के संपादक जौब के हिंद मेंसे कौन बनेगे सरसुती पत्रिका के संपादक जो आपके हैं सरसुती पत्रिका के संपादक लग्स लिख लिए महावीर प्रसाद दिवेदी ठीक है महावीर प्रसाद दिवेदी आपके हो जाएंगे याद रखेगा ठीक है ना इसको अलग्स नोट कर लिजेगा इसमें से साइड आप्सन टाइपिंग में गड़ बढ़ा गए हैं इधर उदर हो गए होंगे इसलिए ग चुलिख कॉन हो जाएगा अंसमान त portion अब यहां पर कुछ पुएंट आपके वोते हैं जैसे क्या होता है कि इसमें से कुल साथ कांड जीसमें सबसे बढ़ा है बालकांंड है अपकी जामूं पूछा भी जाता है जैसे सबसे बढ़ा कांड कॉन सा है तो आपका बालकांड है सबसे छोटा है आपका किस्किंधा कांड है इसकी रिचना दो वर्ष साथ माँ और 26 दिन में आपके हुई थी ठीकि राम चित्मानस और इन साथ कांडों का सईक्रम क्या है तो आपको स्क्रीन सोट ले लेना है ठीके बालकान अयुद्ध्याकान अरंडिकान किस्किंधाकान सुन्दरकान उत्तरकान यह होता है अब यहां पर देखो दिया गया है कि आयुद्ध्याकान को हर्दयकान भी कहा जाता है और किस्किंधाकान की रिचना कहा हुई थी तो आपकी कासी में हुई थी ठीके चलिए आगे बड़ी एक कोसन आप से दिया गया है और आपसे कह रह देखेंगे यहां पर आदुनिक हिंदी साइट की पहले आत्मक्ता के लेखा पूछा गया है और आपके यहां पर देखा जाए तो आपका जो अंसर आ गया है काफी लोगों ने जवाब दिया है प्रयास भी किया है यह आपके बाबू से हम सुन्दरदास और अगला कुशन सुन्द लोग बहुत लोग ज़ू यह लेकिन लाइक संक्या बिलकुल नहीं है यह तो हमारा पड़ायाया अच्छा नहीं लगता है यह मरबाद कर रहें ऍसलिए आप लोगों को एक हो सक्ता है कि कर आई या तो कहते हैं चलो जो मिल जाए पढ़लो जो मिल जाए पढ़लो ऐसा हो जाता होगा और लाइक सेर करते हैं तो हमें लगता है कि आप लोगों को समझ में आ रहा है इसलिए आप पूरा सपूर्ट कर रहे हैं तो इसलिए लाइक सेर सभी लोग कर दिया करें आफ लाइन लेकिन अगर ज्यादा ज्यादा सपोर्ट होता है तो पता चल जाता है कि इस वीडियो में पूछी गई है और पीवाई की कोशन में आपके रिलेटेड आपके हैं आप लोग सब लोग लाइक कर दिया करिए देखो हमने का कि वह किसको कभी को कभी कहते हैं आपके समसेर वाद यहाँ पर जवाब देंगे हिंदी का पहला पत्रिन में से कौन सा हो जाएगा चलिए यहाँ पर देखे उधन तमारतंड हो जाएगा आपके इस तर आप से निमबर यहाँ पर राइट हो जाएगा चलिए आगे बड़ी एक कोशन आप से पूछा गया और आपसे कह रहा है प्रेम सागर किसकी रचना है प्रेम सागर जो रचना है वाकी किसकी रचना है तो प्रेम सागर किसकी आपके ललू लाल जो कि आप समझेगा कभी निमबर राइट हो जएगा निस को सनाप से दिया गया है और आपसे कह रहा है कि दसरत सुत्यु लोग बखाना राम नाम का म इसको हमने बता दो रचना ही आपको रचना है अभी जो आमने इसके पहले रचना बताया था और एक यह रचना दो ऐसी रचना है कि देखने से तो लगेगा कि यह तुलसी दास की है लेकिन है नहीं है इन दोनों का स्क्रेण सोट लिक है अच्छे सजा के रख लिए समझी रहे हैं न सजा की मतलब ने कॉपी में लेख लिए या काईसे भी आपको रटना है चाया दीपी लगाए स्चेटर लगाए जैसे आपको रटना है रट लिए अग्ला कोशनी आपर आपसे दिया गया और स्थापना किस वर्स हुई थी कासी नागरी प्रिचाडी सभा की जो इस्थापना हुई थी यहां पर देखा जाये तो आपसे यह नमबर हो जेगा अठारा सो तीरान्मी में का वुई थी अगला कोस्ण आपर आपसे दिया गया और आपसे कहा रहा है कि इद्रमम क्या दिया है इद्रतनमम जो आपकी रचना है वो किसकी है इद्रतनमम जो रचना है वो आपकी किसकी रचना है तो दोस्तों यादर कि मैत्री पुस्पा की है किसकी है मैत्री पुस्पा आपसमने अपका इनमर अगरा कोशन आपसे यहां पर दिया गया और आपसे कहरा चंद्रायान के रच सब्सक्राइब ऑपने प्राइब पूच अबेर आपसे कहा रहा है यह अपने पिंज्रे आत्म गठा किसकी है अपने अपने पिंज्रे जो आत्म मोहन दास नामिसराई किसकी है मोहन दास नामिसराई इसका जो अंसर आ गया है आपका जवाब भी हो जएगा आगे बड़े कोशना आप से पूछा गया और आप से कह रहा है दिवीदी युका नाम करण किया गया है चली बताएगा दिवीदी युका जो नाम करण किया गया है वो किस के नाम पर किया गया है हमने का नाम करना एक महा काम होता है महावीर काम होता है अब महावीर की बात करते हैं तो आपसन क्या हो जाएगा यहापर देखेगा कौन हो जाएगा यहापर देखे अचारे महावीप साथ दिवीदी के नाम पर यहां पर आपका अगला को शना आप से जाख गया है और आपसे पूछ इह रहा है कि छायावादी प्रवत्ती की रचना सबसे पहले दिखाई के पड़ती है छायावादी की प्रवत्ती की रचना है सबसे पहले जो दिखाई पड़ती हो कि इसमें दिखाई पड़ती है चलिए आपर जवाब देना है आपका जो अंसर बनेगा इन में से राइट क्या हो जाएगा चलिए राइट एंसर की बात करते हैं तो छाया वादी प्रवत्ति की जुरुचना सबसे पहले दिखाई देती है वो आपके सुमित्रा नंपन्त की कविता में मिलता है अपसमर आप जीवन चीत्रान है यह पूचा गया है आवारा मसीह है चले आवारा मसीह की बात करते हैं तो आपसम से लिए यह किस द्वरा लिखी गई आपकी पंक्ती है यहापर जो अंसर होगा और आइट इन में से क्या हो जेगा तो दोर्तिए आपर नूट करिएगा आपसन भी और आफ से कया रहना ं है पिता जी आपको ग्यान देटे हैं पिता जी हमेशा ग्यान देंगे की बेटा अच्छे काम करिए चाहिए वन्हत इसकोड कर आइच्छा ग्यान रन्जन हो जाएगा रहा है कि आन्या से बशन किसकी रचना है अन्या से अन्या किसकी रचना है 132 को आपसन देना है चलिए अन्या से अन्या जो रचना है यह बताइएगा अगला कोशन आपसे दिया गया है अब क्या हो जएगा तो जोस्तों ये पंक्ति आपके भगवती चरण वर्मा की है किसकी है भगवती चरण वर्मा की है हम भगत हो गए अपने देश की हम दीवानों की क्या हसती तो यहाँ पर आपका भगवती चरण वर्मा आपका डी राइट हो जाएगा चले यागे बड़े कोस्चन है पूछ आप से कहे रहा है कि हिंदी नय चालमे धली यह कथन किसका है नया यूग बाम से होता है बातानी Märid चले लोकमंगल की भावना की सरवसेष्ट जो है है वह आपकी कौन है इसका अंसर क्या हो ज़एगा है वह देखा जवाप सर्में हो जएगा जबेता हैं उनकी कविताओं का संग्रा किस नाम से सब्सक्राइब कि किस लेख़क के इतिहास गरंत में सर्वतम हिंदी साहित का काल वियाजन मिलता है तो हिंदी साहित का सर्वतम जो काल वियाजन मिलता है वो मिलता है किसकी तो जार्ज गियर्षन आपसे नमर क्या होजगा जार्ज गियर्षन इस कंसर्शी होजगा तो डिकर आपका नाम पुछम्य घेञा है तो यहां पर दिखा जाए तो आपका जो अन्सर होगा इन में सी क्या हो सकता है तो जे liyaniं तो जेखिए यहां पर अंसर आपका पर दिया गया आचार ती तो आपको बताना है और आज़ा पर सबीक ब gobierno पार देखा जाएए तो यहांपर देखा जाए आचार रामचन सुकल तब और जो समय पूंचा गया है यह जो स्टार्ट होता है वो कहां से स्टार्ट होता है यह आपको बताना है चले, 1050 से 75 तक होता है यहां पर आप दे सकते हैं समवत दिया है 75 से तो यह भी आपका नहीं होगा पचितर में अब यहां पर देखेगा आपका जो अंसर होगा इन में से क्या होजेगा नेका नमबर ही होजाएगा ठीके, यहां पर अंसर भी होजेगा समवत जो आपका दिया है 1375 से लेके आपके 1720 कंसर बी नमबर बनेगा अगला कुछन आपस दिया गया है कि हिंदी का पुनल जागरन काल किसे कहा जाता है चले, यहां पर जो आप देना है यहां पर कह रहा है कि हिंदी का पुनल जागरन काल कहा जाता है वो किसी का जाता है यहां पर जो आप कंसर होगा इन में से क्या हो जाएगा चलिए छाया बाद दिवेदी युग भारती युग या पगरेप प्रगतिवाद है इन में से जो आप कंसर बनेगा वो आपका राइट इन में से क्या हो सकता है चैवन्य दोस्ते यहां पर देखा जाए तो इसका जो आपका अंसर बनेगा यहां पर राइट एखाला ओपिसा पर घ्रताइब जूरस एक जTFटीम्ग कों है परियो किसी कहते है ऑपकी पन्हडी से प्रेटीम्ग क्षे से यहांJean जिलिये उध्लै और बता है कि के इतिहास का जो प्रथम लेखा आपका है इन में से उरायक इन में से क्या हो सकता है चलिए अधुनिक काल को जो गद्यकाल का नाम जो यहां परदेखेंगे आदोनी काल का गजद्यकाल नाम तो दिया है वह आपके कौन है आचारामचणिसुखली के बात पर परी टीआइन और यहीं कप गजदस Whoo यहां पर देखा जाए तो आप तकन्सर भनेगे से और का यहां पर प्रफम काल को वीर काल की जो संगया दिया है और आप से कहरा है यहां पर जवाब देने और इसका अंसर बने कौन सा विस्चुनात्प्रसाद मिसं कौन हैं विस्चुनात्प्रसाद मिस रहें जिन्हों तो ने हिंदी सायद के प्रथम काल को वीर काल की संग्या दिया है यहां किस नहीं दिया है'' तो आप मिस्रबंधू का नाम किस नहीं दिया है lower से और इसका राइब वर अग्यार वर दिया है कि अगला कोशन यहाँ पर दिया गया है और आपसे कह रहा है हिंदी के प्रारंभी काल को वीरगाथा का नाम किस ने दिया है यहाँ पर जो आप देना है आपसे कह रहा है कि हंदी के प्रारंभी काल को वीरगाथा काल का नाम जो दिया है वो किस ने दिया है इसका अंसर क्या बनेगा दोस्ते हैं आप देखा जाए तो हंदी के प्रारंभी काल को वीरगाथा काल का नाम है यहाँ पर दिया था अगला कोशन है अपर आपसे दिया गया है और आपसे कहा रहा है कि प्रतिवी राज रासों के रचना कार कौन है प्रतिवी राज रासों के जो रचना कार है तो आपके इन में से कौन हो जाएंगे तो यहाँ पर आपसे मनेगा आपका बी नमबर है याद की चंदबर्दा आगला कोशन आप से दिया गया और आपसे कह रहा है कि रीत काल का समय पूँचा गया है रीत काल पूछा गया है तबीद मत्रिक पूर्वक का उत lessonsonymous सप्धेन होता है कि सट्रहगा तरहके समय का सकता है 200-60 कहरत आप का सिन असके न इसे निन्बर है यहां पर देखे आपका जुंसर बनेगा इंवेसं क्या होज़ेगा तो आपके इंगे ऑफ्षुन B होज़ेगा यहां देखेगा आचार हजार संद्विधी हैं जिनका ब्याकरण लिखने वारे विद्वान का नाम इन मेशी क्या है चले क्या बन जाके इसका अंसर किस्टित रूप दिया है आपके सिनंबर होज़ेगा नेश कोच चनास पूछ गया है और आप से कह रहा है ऑचार रामचन के अमसार हिंदी साहित के आधिकाल की समय सीमा कितनी है आधिकाल की समय हो आपकी कितनी है बेसिक वाला वीडियो देख लिएगा यह तायार हो जाएंगे सब ठीक है देखे कह रहा है कि आपसे कह रहा है कि हिंदी साहत की भूम का पुष्टक के लेखा कौन है आपसी दितने होजाएंगे सब्सका जितने हैंप अपसे कह रहा है कि मिलता है अब रंसब्द का प्रयोक सबसे पहले कहा देखने को यह कहा पर मिलता है यहाँ पर अंसर क्या होज़ेगा तो आपका जवाब इनमें से क्या बनेगा यह आपका जो राजा धार सिंदुती के सिलालेक मिलता है यहाँ पर अंसर जो वनेगा आपका ड़ी नंबर निस कोशन आप से गला पूछा गया है और आप कह रहा है कि प्रबंध चिंता मड़ी के रचना कार कौन है प्रबंध चिंता मड़ी के जो रचना कार आपके हैं इनमें से क्या हो सकता है चलिए यहाँ पर बताएगा प्रबंध चिंता मड़ी के जो रचना कार है तो आपसे क्या होजएगा यहाँ पर आपका बिद्यापती को जानते हैं जो आपके बहुत बार पढ़ा है और हमने आपको इसको बहुत बार पढ़ाया भी है है ना तो आपको पता भी होना चाहिए अगला कोशन आपसे यहाँ पर दिया गया और आपसे कहा रहा है कि सिद्धकवी सरहपा की रचना सिद्धकवी सरहपा की रचना है इनमे से कौन सी है सरहपा की रचने है दोस्तो दो हाकोस क्या है दो हाकोस यादरिकी सका आपसे अपका इनमर दो हाकोस हो जाएगा अगला कोशन आपसे देगा और आपसे कहा रहा है कि आला खन्डख का वास्तिक स्रॉथ जो गरंत है वापका कौन सा है मुला दावत की बात करते हैं तो आपका D हो जगा ठेंट ओधी क्या है मुला दावत की जो भासा थी वो ठेंट ओधी थी नूर कली ये अपसमने आपका D नमबर अगेला कोशन आपसे दिया गया और आपसे कहा रहा है सिद्धों के प्रथम कभी कौन है सिद्धों के प्रथम कभी जो आपके थे इन में से कौन थे तो आपके एंगे सिद्धों के प्रथम कभी थे आपके सरहपा को कहा जाता है आपसमने आपका एनमबर आगे बड़ एक कोसन आप से टिला पुछा गया और आपसे कह रहा है ये अबरंच सब्धका सबसे पहले उल्लेख अबरंच सब्दका प्रियोग सब्से पहले वो किया है किसने किया है दोस्तों आपसवाधायाब काड़ी होजगा यह उल्लेक किया है पंतजन लें किया किसंने पतंजल नहीं किया है नंसर आप कुछषा गया लेकिन अगर इस प्रकास से पूछ लिया जाएं अब रंष की प्रथम कई अब प्रथम कऊन रहा है उक्सक्ते परतया कवह झैदश लेता है तक अंसर आपका Хोझए यह उनने के निमबर अपसे कह रहा है कि इनवे से से कौन से रिचना कर नええं तो आपके बताना है तो आपके सजीर जगनिक है जल्पत्वीजें है चिंदबावाडस नहीं है लेकिन अभादास नहीं है है आगे-बड़े कोस्न आप उच्छ गया और आपसे कह रहा है बीसल देवरासों की जो रचाइता है वापकी कौन है तो नर्पत इनाल हो जाएंगे नर्पत इनाल जो कि आप समय अपका बी निम्बर अगला कोशना आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है इंदी साइथ के सत्तर से चौधा सो इस वी के कालखंड को गियरसं नियुक्तोऩ है वह क्या नाम दिया और दो पढ़ारा देखूँगो न तो आपको बढ़ा अच्छा लगीगा सुपर फास तरीके से पढ़ने में सुपर फास आपको पढ़ा रहे हैं इसके पहले जब ने क्लास दिया था दोकर कितनी धीरे धीरे पढ़ाया था कि आपको हर चीज रड़ गई होगी अना अब यहां पर सुपर फास पढ़ाते हैं ताकि फास ट्रीजन आपको हो सके लिए अला और उदल नामक दो जो सरदार थे इनकी लड़ाईों का वर्डन मिलता है किस में मिलता है दोस्तों आप से नमर पुछ सिदंत किसे मानते हैं अग्रा कुछन आप से दिया गया है और आप से कह रहा है निमन में से कौन सा नाम आदिकाल का नहीं है पूछा गया आदिकाल का नाम क्या नहीं है आदिकाल को हम लोग क्या क्या कह सकते हैं चले देखो आदिकाल को चारण काल कहते हैं सिद्ध सामंद काल कहते हैं वीरगाथा काल कहते हैं लेकिन गद्धिकाल लिंक आ जाता है ठीक यहाँ पर अगला कोशन आपस दिया गया और आपसे कह रहा है, कह रहा है कि अब्दुल रह्मान करती जो संदेश रासा की किसकी रिचना है, मतलब एक प्रकास यह खंड काब है क्या है, अब्दुल रह्मान की जो करती है संदेश रासा की है क्या, यहाँ पर दिखा जाए तो का प्रथम कभी माना जाता है वो किसे माना जाता है यह बताना है दोस्ते यहां पर देखा जाए तो आपका जो अंसर होगा इनमें से क्या होज़ेगा आपके सरंसर आपका भी होज़ेगा याद रिखेगा राज कुमार वर्मा किसे राज कुमार वर्मा को स्यंभू स्यंभू स्यम्भू को हिंदी का प्रथम कभी माना है ठीक है स्यम्भू जो आपके हैं इनको हिंदी का प्रथम कभी माना है आपके राजकुमार वर्मा ने माना है इसका जो आप समझेगा वह आपका बी नंबर हो जाएगा इसको चना आपसे कह रहा है और आपसे कह रहा है कह रहा है आ आपके स्विम्भू को कहा जाता है इसका option C हो जाएगा यहाँ पर बताएगा निशीत का अर्फिन में से क्या हो जाएगा तो आपके जानने वाला वाक्यांस के लिए सब दिन में से क्या हो जाएगा सब कुछ जानने वाला होता है उसे क्या कहते हैं चले सब कुछ जानने वाले को क्या कहते हैं तो आप कहेंगे किसे का जाता है सरवग्य क्या बोलता है सरवग्य मतलब आपस नमर क्या हो जगा बी नमर यहां पर राइट हो जगा आप कहेंगे सजी बहुग क्या होता है फिर बहुग क्या होता है बहुत कुछ जानने वाला ठीके बहुत कुछ अगर ये सब्द बोल लेता है बहुत कुछ तो आप लोग बहुग कर दीजेगा ठीके न और कुछ ना जानने वाले को कुछ ना जानने वाले को क्या कहते है तो तो आप कहेंगे सर्च आयू में बड़ा बेक्ति होता है उसे जेस्ट कहते हैं क्या कहते हैं जेस्ट कहा जाता है तो आप सुन क्या हो जएगा आपका यहाप कभी नंबर जिसका आ गया है बिलकुल राइट हो जाएगा ठीके ना आगे बड़ी एक वसन आप से गलाप उचा गया है और आप से गया गया है कि जो कठिनाई से मिलता है उसके लिए सबसने से क्या हो जाएगा जैस आइस के समय में सरकारी नौकरी मिलना बड़ा है तुserलब अगर आपसे पूछे दुर्गम क्या होता है दुर्गम मतलब होता है जिसे जाना या जिसे समझना कठीन हो उसे कहते हैं और सुलब मतलब जो आपको आसानी से प्राप्त हो जाए उसे सुलब कहते हैं अगरा कोशन आपसे दिया गया है और कह रहा है जिसका सम्मन आध्यात्म से हो उसके रिए सब्सक्राइब क्या होता है जिसका संबन्द अध्यात्म से हो उसे क्या कहते हैं जिसका संबन्द सास्त से है उसे सास्ती जैसा बस पूंचे बस USA की कॉर्डिंग लगा देना थोड़ा बहुत तो बनी जाएगा अगला कुशंद होता है जिसका उफ्षिन आ रहे है या पर दे लिए सई जवाब होता है ऐब का आत्म कथा क्या हो जाएगा आप कहेंगे जो काम करना कटी हो इसका मतलब हम लोग यह कह सकते हैं कि यहां पर option हो जाएगा दुसकर क्या का जाता है दुसकर कहते हैं और यहां पर असंभव क्या होता है जो काम करना संभव ना हो जो काम करना संभव ना हो से असंब्व कहते हैं अगला कोशन आप से दिया गया है क्या आखों के सामने घटित घटना के लिए क्या होता है क्या आखों के सामने घटित घटना विश्वास तो करना ही पड़ेगा मतलब यहां पर जो आखों के सामने घटित घटना है उसे का जाता है क्या प्रत्यच क्या ब चलिए बताएगा दोपाहर के समय के लिए हम लोग क्या बोल सकते हैं यापर आपका अंसर बनेगा इन में से क्या हो जाएगा आप कहेंगे सर जी यहां पर देखा जै दोपार के समय को बोलते हैं माध्यान क्या बोलते हैं माध्यान और आपका सी नमबर माध्यान हो जाएगा ठीके ना और दोपार के पूरु का समय क्या होता है पूरवाहन ठीके क्या होता है पूरवाहन होता है ठीके ना और दोपार के बाद जो आता है वो अपरान होता है ये भी कोशनाप के पूछे आते हैं ये चुटी चुटी बाते ही आपके एक्जाम को अच्छा बनाती है आना चलिए आगे बड़ी कोशनाप से गलाप पूछा गया है और य हांती के बच्चे को कलब होता है और वहक्ता बिशvana के बच्चे-बात्चे को क्या क्या कहा जाता है चले तो आप geschy तक कलब होता है हांथी के बच्चा के लिए है चले आगे वड़ी हिए कोसंन आप से दिया गया है और से कह रहा है यहांपर उपकार को मानने वाला को हो जाएगा लेकिन जब भी कभी क्या लगा हो यहांपर अगर न लगा है जिसे इस में न लगा है तो उपकार को न मानने वाले को उपकार को ना माले को खुखने को क्रतकन के तक जह जragen ना चलिए यहाँ पर देखे पर उपकार करने वाले को पर उपकार को लिखा जागा है कि मोच की इच्छा रखने वाला जड़ धी इच्छा रखने वाले को क्या ऩु जिग्यासू मतलब क्या होता है जानने की इच्छा रखने वाले को बोलते हैं क्या जिग्यासू कहा जाता है ठीके और बोलते हैं करमत करमत बोला जाता है रात में घूमने वाले को क्या कहते हैं आप कहेंगे रात में घूमने वाले को बोलते हैं क्या यहां पर देखा जाए तो आप कांसर क्या हो ज़ेगा यहां पर बताईगा रात में गुमने वाला यह होता है निसाचर ओप्शन क्या बनेगा यहां पर सी हो ज़ेगा निसाचर बनता है ठीके ना, clear है और यहां पर देखा जाए तो आपका तपस्वी मतलब तप करने वाले कुछ तपस्वी कहते हैं तो जो वस्तु चलने वाली न होती है उसे अच्छर कहते हैं अगला कह रहा है क्या रहा है आपसे और फ़ल खाता है तो उसे फ़ल जाता है आगे बढ़े अगले पॉइंट में आते हैं नेस्ट पॉइंट और नेस्ट चैप्टर भी आपके स्टार्ट हो गया अपने का छोटे छोटे बस बहुत कुछ नहीं पढ़ना है बस थोड़े थोड़े पढ़ना है हमने आप बताया कि विलोम सब पर रहाची बस ज़्यादा होती है और कुछ नहीं होता और तो बिल्कुल से आपको दो दो जो चार चार पांच पांच कोशन में वही कोशन मिलने वाले है देखो आपसे कहा रहा है कि अनिल और अनल का सही अर्थ देने वाला आपका युगम कौशन है जब जब कोशन आया है ये कोशन मिलकुल से पहले विजर में रख दिया गया है कि नहीं इसी को देना है यहाँ पर देखो अनिल क्या होता है अनल क्या होता है हमने का अनिल और अनल का एक्जाम में बहुत पूछा गया है यहां पर अनल जो होता है अगनी होता है और अनिल होता है वाईू मतलब आपसे मुना गया कौन है पहला वाला ही अंसर है राइट हो जाएगा किलियर है ना आगे बढ़ यह कोशन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे दिया गया है कि जोड़ा कौन सो जोड़ा समरूपी भिनार्थक है समरूपी भिनार्थक है मतलब जैसा दिया गया है बिल्कुल सेम टू सेम सब्द आपको दिख रहा होगा दिख रहा है कोई दिखें यहाँ पर अवदी और अवदी विगला है और अवदी मतलब होता है काल यह समय और अवदी होता है अवदी शित्री की भासा तो आपसे मने आपका ए नमबर ठीक है ना और अगला कोशन दिख का च्कुष कर दो की है है और यह होता है च्प्टर में थोड़ी समस्या हो जाती है तो इसके थोड़ी सी portion हम लोग स्वाल करवाएगे देखो आपको हमने बताया कि कुछ point है जुनको ध्यान देने कर रहा है असुद्ध क्या होता है हमने का हिंदी में कभी अनेकों का प्रियोग नहीं करते हैं अंसर आपका हो या कौन फर्स्ट आपको हो जाएगा ठीके ना चलिए अगला कुछ नाप से कह रहा है कि मैंने घर जाना था आपके सर असुद्धी तो मिल गए है मैंने घर जाना था ये तो होगा ही नहीं क्या होगा मुझे घर जाना था मतलब गड़़ी आपकी मिल गई है आपके ए नमर पे ठीके कुछ नाप से कह रहा है कौन सवा के असुद्ध दिया गया है कौन सवा के असुद्ध दिया गया है यहां पर बताएगा कौन सवा के असुद्ध दिया गया है यहां पर जो सही होगा वो कौन साइन में से राइट हो जाएगा चलिए देख लीजेगा आज मैं यहीं गाई ने मेरे को हमने का ही हिंदी में प्रयूग नहीं करते हैं यहाँ पर देखा जाए तो इसका वी अनसर हो गया है यह गड़वड हो गया है थिक है अग्ना कुशन आपसे काया है क्या रहा है आप नानी के घर जाओ वाकिका सुद्ध रूप क्या हो जएगा आप नानी के घर जाओ तो यहाँ पर देखा जाए आप नानी के घर जाईए क्योंकि आप लगा रहे हैं तो आपके साथ यहाँ पर सम्मधन में यह जो आपका जाईए सब्धापता लगेगा ठीक है उन्हें कहां जाना है यह होना चाहिए इस मितलब है स्टार्टिंग में ही आपके सरुनाम की समंदी आपके सुध्यों देखे अब आपके दिवाक में आ रहा है किस प्रकार की तुर्टी है यह रास्ता दुर्गम है हाना जबाब को नहीं लग रहा है कुछ तो इसका मतलब है कि यह रास्ता फोकस हुआ है रास्ते पर तो आपके सजीद दुर्गम जो आपका सही होगा वो किस प्रकास से आपके सरॉप्स नमबर आपका बी यह जो आपका दुर्गम है यही अंसर आपका भी राइट हो है इसका सुझ आपका साब क॥श पाके होंना पर और आपके कारगं दुर्गम हो छाई यह किसेमें आपके यहाँ पर गडवड़ी के लिए नहीं होगा लच्मण को होसला है तो आप कहेंगे सर यहां पर देखा जाए तो यह गडवड़ी हो गए इसमें और इस गडवड़ी को हम लोग कहेंगे क्या है क्योंकि को के लिए सब क्यारक होते हैं अब समनेगा ए नमबर और इस कोशन दिया गया है कि दिये गए वाक्यों में से सही वाक्य बताना है सही वाक्य इन में से क्या हो जाएगा करे हरी सज्जन आदमी है हरी सज्जन आदमी पहले तो यहाँ पर गड़वड लग रहा है हना पहला आप्सन तो गड़वड रहा है सब कुछ साही है यहां पर देखा जाए तो हरीस सब दगणवण है इन में से कोई भी option बंख्षा नहीं नहीं है इन में से सुद्धता देखा जाए तो कोई भी action आपको साही नहीं दिखरा होगा क्योंकि यहां पर जो हरीस लिखा और यहां पर हैं लगा दिया है हना इसलिए वो इसे सुद्धता दिखा जाए तो इसमें कोई सुद्धाप का नहीं है दोस्ते जाद रिखेगा ठीक है ना चलिए इसमें सही अंसर क्या हो जगा हरी सज्जन है क्या होना चाहिए हरी सज्जन है तो इसका मतलब है कि है की घर लिए बाद में पहले हैं याँ पर बाद में बूल गये हैं याँ पहले से जुड़े रहे हैं एक बाद सभी लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा ठीक है ना चले चले बहुत-बहुत धन्वाद देखो आप से कहया रहा है आप लिए दिखींगे यहां प्रदिया है अगर कोई कोशन गर्वरी होती है ठीकें कोई भी कोशन अगर गर्वर होता है और आपने उस कोशन का जवाब सही दिया है या नहीं दिया है आपने A, B, C, D में कोई लगाया लेकिन अगर प्रस्ण में option गलत है या question गलत है और आप करके आते हैं तो आपको एक number मिलेगा ठीक है बाकि अगर करके नहीं आएंगे तो फिर आपको number नहीं मिलेगा इसलिए अगर question गलबड है तो कुछ भी लगा दीजे आपको number मिलेगा ही लगाएं भी मिलेगा आयोक की तरब से ठीक है चलिए यहाँ पर देखरा है देख्यान आपको देख देना उचित नहीं है ने उसको निर्दोस्य ठहराया निर्डोस होता है ने उसको निर्दोस बनाया बनाया सब्द थोड़ो लगेगा ने ने उसको अपराधी लगा यह कहाँ पर है आप कहेंगे सर ए नमर हो सकता है इसी नमर कैसे होगा हमने कहा कि सर जी निर्दोस बनाया सब्द होता नहीं है यहाँ पर लगाया सब्द होता नहीं है यहाँ पर निर्दोस सब्द आपका यह गलत लिखा है तो आप कहेंगे सर अंसर गड़बर है क्या यहाँ पर उचित नहीं है आपका A-प बनेगा अग्ला कोशन देख़ा है घुमना सुभा अच्छा है घुमना सुभा अच्छा है तो यहां पर हम लोग कहेंगे कि शुभा घुमना अच्छा है यह सुदौना चीटिए सुभा घुमना अथ्छा यह आपसन अपका लड़किये सब्द आपका प्रियोग होगा नहीं लड़कियों ये आपका दिया लड़कियों सेव खे रहे नहीं लड़कियां सेव खा रहे हैं आपका सी नमबर राइट हो जाएगा ठीक है ना अगला कुछन आप आप से दिया गया और आप से कह रहा है घर पर सब कुसल पूरवक हैं अब यहां पर आप देखेंगे कि सजी यहां पर देखा जाए तो एक point आपका मिलना है क्या चले घर पर सब कुसल पूरवक आपके हैं इसमें जो तुरुटी है वो आपकी कौन सी तुरुटी है इस प्रकार में से जो तुरुटी है वो आपकी कौन सी है चले आप कहेंगे सजी यहां पर देखा जाए लिंग है कारक है सरुनाम है हना आप देखेंगे सजी यहां पर जो कारक दिया गया है कारक जो की option भी दिया है घर पर सब कुसल पूरवक है यहाँ पर कारक में सिद्धि क्या है बोलेगे घर में खर में सब कुसल पूर्वाक है तो आप कहेंगे घर में इसका मतलब आपको मिश्चा है आपका जीवजना डिया है सिवा जी और स्वेस भाई बैन इसमें विल्कुल सही है क्योंकि यहां पर अंसर सही है आपका एनमर यहां देखिए दोनों भाईयों के बीच यहां पर यह लिखाए और यहां पर भाई बैन के बीच डैस भी लगा है पहला ओप्सण आपके राइट हो जायगा अगरा पौइंट पकड़ना है यहां पोइंट का वी सालों से निर्मला के मन में 30 यात्राओं 30 यात्रा होता है, 30 यात्राओं नहीं होता है तिके, गर्मी की उमस के बाद वर्शा हुई option number 9 का B हो ज़ेगा, जब भी आपसन आएगा तो यही option अंसर सही होता भी है तिके, आगे बड़ी कोच्छन आपसे दिया गया है यहां पर point क्या है कि कौन सवाकिया आपका सुद दिया गया है कौन सवाकिया सुद दिया गया है आपसे पूछा गया है तो चलिए हमारे पास समय कम है हमारे पास समय कम है सरमयरतन क्लासे लगा दीजे हाना आप कहेंगे सरे कि कल लोगों की भीड जमेगी कल लोगों की भीड जमेगी जमेगी नहीं इकठा होती है तो आप कहेंगे बीनमबर आपका गड़बड हो जाएगा ठीक है ना केलियर है तो यह सुद्ध सुद्ध वाले आप लोग कर लेंगे दुचार पांच कोर्शन में इसको स्किप कर दे रहे हैं ठीक है नए टॉपिक पर आते हैं नए गड़बडी क्या हो गड़बडी क्या हो गड़बडी यहां पर गड़वड़ी गुजर गई नहीं, गुजर रही है, यह गड़वड़ी है, ठीके, आईए, अगले टॉपिक में आ गया है, लिंग वचन कारक में से, कह रहा है, बोतल में दूध बचा है, चले, यहां पर जवाब देना है, कह रहा है, बोतल में दूध बचा है, औ तो यहां पर दिखे अधिकरण में में पर यहां पर दिखा जाए यह जो में सब्द आता है यह क्या होता है तो आपके अधिकरण में कामा पर तो आपका हो गया है अधिकरण में कामा पर हो गया है आगे बड़ी कोशना आप से गला पूछ अगया और आपसे कहा रहा है कि प् सब्सक्राइब और आप से कह रहा है अधिकरण कारक की विभक्ति पैंचान लेना है यहां पर क्या हो जाएगा अधिकरण कारक की बात कर लेते हैं तो यहां पर उतका अधिकरण में कामा पर जो कि सब्सक्राइब क्या होता है इन में से सही क्या हो जाएगा यहां पर कि कुमार का इस्तरी लिंग होता है इन में से क्या होता है चलिए बताएगा यहां पर कि कुमार का इस्तरी लिंग होता है इन में से क्या होता है चलिए बताएगा यहां पर कि कुमार का इस्तरी लिंग होता है जो कुछले कोर आते हैं कुष्णया का सई बव्चन क्या होता है चुटिया का चुटिया का चुटिया का चुटिया लास्ट में आपर क्या करते हैं उसके उपर चांद की डिंदी लगा देते हैं तो आप गए चुटिया का सही बवचन होता है चुटिया और समर्ण आपका एनमबरे राइट हो जाएगा अगर आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि नेता सब्द का बवचन हमने का जब का परवटन क्या हो जाता है तरह होता है लेकिन यहां पर आपसे पूँचा है वो दो यहां पर याद रिखी क्या हो जाएगा तो आप चेहरे सर यहां पर नेता का नेताओं तो नहीं हो जाएगा क्यों भई नेता का नेता ही होता है या नेता होता है दोनों में से एक बताएए जैसे आपने पढ़ा जनता का जनता होता है अब यह बताएए नेता का नेताओं हो जाएगा या नेता होता है अपने इसाप से आप लोग बताईए नेता एक संग्या होती है और यहाँ पर देखा जाए नेता एक वचन नेता होता ही है और इसका बवचन भी नेता हो सकता है तो आप बताईएगा नेता ही होगा है दोस्तों याद रखेगा ठीके चलिए यहाँ पर दोस्तों आगे यह पर दिया गया है रितुमें होता है और रितुमों भी हो सकता है मतलब यहां पर देखाजाए कि जब हम लोग रित का वाखुर मनाते हैं तो यह दो टाइप से बन सकता है एक तो रित्मिय आपका भी सही है न और एक यार रित्म भी सही है दोनों ही सही हैं याद रिखेगा यहाँ पर आगे बड़ी एक वस्त अपसिखला पूछा गया है और आप से कह रहा है यहाँ पर निम्न में से कौन सब्दा आपका पूर्लिंग है पूरिंग और बच्चत यह हो जाएंगे क्या आकि फ्रिंग में है 3 आपसे कहाए कौन सब्द का इस्ट्रिंग में हैं और इस्ट्रिंग के बात कलेते हैं तो आप शॉब्लिंग कर ले कहेंगे सर उपहार कैसा है तो यह तो आपका होगा नहीं हो सकता है फिर दिया गया है गरंत कैसा है मस्तक कैसा है रचना कैसी है तो आप कहेंगे सननसर आपका ड़ी हो गया रचना तो आप समझ गया होंगे जब भी कभी स्ट्रिलिंग और पूर्लिंग आएगा तो आप एंच चलिए बताईगा भावानी सब्द का पूर्लिंग क्या होता है यहां पर बताईगा भावानी सब्द का पूर्लिंग क्या होता है कोशन पूछा भी जाता है भावानी का पूर्लिंग क्या होता है इनमें से अंसर क्या बनेगा सभी लोग जवाप दीजेगा क्योंकि यह कोशन आप से प्यूशन पूशन प्योशन प्योद जाता है तो वह आपको यहां पर बताना है चलिए जलदी से बताईएगा चलिए आप केंगे भागवाणी सब्दगा रोचा होता है भाव क्या होता रहा बहा भव होता है और याद रखेगा जो भगवान बता रहे हैं वो होता है भगवती का मैं मालूम था इसलिए हमने इसको रोंक कर बताया है याद रखेए भगवती भगवती अगर होता तो भईया आपका भगवान हो जाता लेकिन भवान नहीं दिया है तो इसका भव हो जाएगा सिंपल सी बात है जब चार अच्छर दिया हो तो चार अच्छर लगाना है और जब छोटा अच्छर दिया है तो आपको छोटा लगाना है यह कोर्शन इसी रूप में आपको मिलेगा याद रिखे कभी मत भूलिए जब चार अच्छर का भगवती दिया गया इसको मतलब भग सब्सक्राइब करना है और यहां पर देखा जाए तो आप कंसर क्या हो जाएगा अगले पॉंट में आते हैं थोड़ा आगी स्किप करते हैं थोड़ा आगे क्या होता है यहां पर दिखा जाये तो वीर का होता है क्या है घरा है कि निमनिकित में से कौन सब्सक्राइब का पुछा गया है तो भूइया ये बताएगा क्यारा चिलका जील कैसी है हना नार्स बुंदेली और सब्जी यहाँ पर देखा जाए तो आपका अंसिर क्या हो जेगा अना नास कैसा है न यहां देखे आपसन आपका C हो जएगा अना नास हो जएगा ठीके ना चलिए आगे बड़ी अगले पॉइंट में आते हैं अगला पॉइंट जो कि आपका है हम आपको बताते हैं जो आपका EMP पॉइंट है वो आपको बताएंगे क्यों धेर सारे हमने पर कर लिए हैं यहां पर देखे पॉर्लिंग आपका बताएगा कोशन अपका 273 कौन से सब्सब्द आपका पॉर्लिंग है धरती, कुटुम्ब, मडी और सेना यह भी कोशन आपको फंसा सकता है चलिए बताएगा कि यहांप परनसर क्या होगा धरती, कुटुम्ब, मडी, सेना यहाँ पर क्या हो जएगा तो आपके धरती, थरती, हना नहीं होगा, पुमठी, सेंण नहीं होगा, यहाँ पर याद रिखे को टूम्ब, जो option दिया गया है, यहाँ पर याद रिखे गा की जब भी कभी खूंशन कूछें हैंν отп करने जिए सम नड़िवार्ट लेकरिहां है लॉक्राइक cya होता है किया होटाएं क्या होता है हुउता है समागरी होता है ठीक है ना नोट कर लीजेगा और अगले पॉइंट में आते हैं पॉइंट आफ से गला पूछा गया है कुछ सब्दाप के हैं जिनको इसकीप कर देना है जिक दुइयाएं शरीर के अंग आधार पर दीगए पॉरलिंग या इसदिडिलन वी सब्दों का सही जोड़ा इनमें सब्सक्याइं कौन हो जिसाएगा अग्रा दिया गया है उंगे और इन्ड़ी ये इसंदिलिग चलीária यह यहांपर देखा जायाय술 बताईए जल्दी से उंगली कैसी है, और एंडी, अच्छा, यहाँ पर कलाई कैसी है, तलवा कैसा है, कलाई और तलवा यह गलत हो गया है, बाहें कैसी है, जांग कैसी है, फिलिंग हो गया है, उंगली और एंडी, इसमें इसको मतलब एक कोशन यह पूंचे ना चाहिए था, कि इसमें से सही जोड़ा कौन सा नहीं है यहां पर यह तो आपका गलत हो गया है बां कैसी है, जान कैसी है यह आपका सही दिया गया है हाथ कैसे है, पैर कैसे है, पुरलिंग है उंगले और कैसे है, इसका मतलब इसमें क्या होने चाहिए कि कौन सा गलत दिया गया है क्या कौन सा गलत दिया है तो आप कहेंगे ये वाला option से नमरे गलत दिया गया है ठीके ना कलाई कैसी है तलवा कैसा है इसका मतलब है कि यहाँ पर देखा जाए तो आप कहेंगे ये पुरलिंग है ये इस्ट्रिलिंग आपका है किलियर हो गया है क क्लियर है यहाँ पर देखे अगला कुछनाप से कह रहा है यहाँ पर देखो यह सभी स्ट्रिलिंग है यह तो आपता है नहीं है ठीके चलिए आगे बड़ी कुछनाप से गला पुछा गया है और कह रहा है हरी मोहन बहन को पुछतक देता है हरी मोहन बहन को पुछतक देता है यहां पर बताना है आपका जो अंसर हो जाएगा इनमें से राइट क्या हो जाएगा चलिए तो देखे भई यहां पर देखा जा हरी मोहान अपनी बेहन को पुष्टक देता है हमने का जब देनी की बात होती है जब देनी की बात होती है तो हमेशा होता है संप्रदान आप से मनेगा यहाँ पर भी नंबर संप्रदान हो जाएगा ठीके चलिए आगे बड़ी कोशन आप से इकला पूछा गया है और आप से कह रहा है ने किस कारक का चिन है चलिए बताएगा ने जो आप का है ये किस कारक का चिन है पूछा गया है ने जो आपका है एक किस कारक का चिन है आपसे पताईगा आपके ने जो आपका आता है किस में आता है प्रतमा करता ने करता ने इसका मतलब आपसे नमबर क्या होज़ेगा ए नमबर इसका राइट होज़ेगा ए नमबर बनज़ेगा अगला कुछन आपसे कह रहा है कह रहा है निमने में से संबंद कारक आपको पेंचाना है यहाँ पर दिया गया है संबंद कारक दिया गया है और संबंद कारक की बात करते हैं तो आपका सही क्या हो जाएगा चलिए यहाँ पर बताना है आपका जो अंसर होगा इनमें से क्या हो जाएगा संबंद कारक करें राम खाना खाता है राधा का कुट्ता तीज दोड़ता है राधा का कुट्ता और प्रियोग हुआोग तो शिच्चक не, ह circles आप का जो अंसर आएगा वह आपका बी करता ने. तो आपका जवाब क्या हो गया? यह आपका बी नमर करता हो जाएगा. ठीक है चलिए, आगे बड़ी कोसना आप से गरा previous मा ने बाजार सी कपड़ा खरीदा. यहां पर दिया है कारक बताईए कपड़ा दिया गया ना हमने का माने बाजार से कपड़ा खरीदा तो आप कहेंगे यहां पर क्या हो जाएगा करता हो जाएगा क्या यहां पर क्या हो जाएगा कपड़ा जो आपका है कर्म है क्या है क्या है कपड़ा जो आपका है कर्म है तो दोस्तों यहां पर रोहन ने होकी खेली मतलब है यहां पर दिखा डिया करता क्या है आपके इंगे रोहन है तो रोहन आपका हो जाएगा यह नमबर आपका हो जाएगा ठीक है आपका करता क्या अर्थ होता है चली बताएगा कि करता का जो अर्थ होता है इनमें से क्या होता है हमने का सरकर्ता का जो वर्थ होता है वो क्या होता है यहां पर जो कारे करे जो कारे करे वो होता है आपका कर्ता आपसे मनेगा आपका बिनमबर ठीक है आगे बड़ी कोशन दिया गया है और आप से कह रहा है कि निम्न मेंसे कौन सब्द आपका समागरी का पुरलिंग है समागरी का पूर्लिंग है यहाँ पर बताना है चलिए समागरी का पूर्लिंग जो आपका है इनमे से क्या हो जाएगा यहाँ पर देखे आप कंसर क्या हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आप्शन क्या हो जाएगा समागरी का होता है समराट अभी हमने आप बताया भी था समागरी का होता है समराट तो समराट क्या हो जएगा यहां पर option number क्या हो जएगा सी number आपका right हो जाएगा ठीके न अगरे question को राते है कोशना से दिया गया है क्या रहा है चडिया का पाचए रूप 20 में से क्या होता है चडिया का पाचीर क्रें से aldi नेका जब भी कभी यह दिया हो बहचीर मुचे तो आपको चानकीमदी लगा देना एक रहे हैं तो आभके इसंपरदान और सम्मंध वह reality मेरी है इसका मतलब है कि यहाँ पर जो अंसर होगा वो क्या होजएगा आपका विनमबर वहकार मेरी है ठीक है ना तो आपका अंसर बनेगे आपका विनमबर राइट हो जएगा संपर्दान का अधिया है ठीक है ना और अगले point में आते हैं अगला point आपका आचुका है जो कि आपका स हम हैं यह सब्द क्या होते हैं तो आपके सरवनाम होते हैं जो कि संग्या की इस्थान पर लिखे जाते हैं क्या जो संग्या के इस्थान पर संग्या के इस्थान पर जो आपके लिखे जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं सरवनाम कहते हैं लेकिन अगर पूंचे संग्या या सरवन आगे बड़े कोछ नाम से यहां पर देगा है कि जातिवाचक संग्या कामा सरुनाम कामा बीसेशन किरिया अब्बे सब्दों के सब्द से बना जाते हैं दोस्ते हैं यहां पर याद रिखेगा आगे एक पुछा गया है और आप संग्या का भेद नहीं होता है यहां पर बता नहीं तो संग्या, जातिवाचक संग्या, द्रव माचक हो गया, समूं हो गया और एका आपकी हुटी भाह होती है तो देखें यहाँआ पर option number जो आपका इन जुवाचक पभी नहीं упottson तो यहाँँपर संग्या आपका out अभी होता है संग्या कर दिया है तो हाँ समुने कर दिए लुदा से लाप कुछ खें और आप से कहला है यहाँपर कोशन निम्निकित में से सर्वनाम बताना है यहां पर जो सर्वनाम है वह आपका कौन सा हो जाएगा सर्वनाम हो क्या जाएगा चलिए बड़ा अच्छा कोशन आपका दिया है आपके इस देखा जाए तो सर्वनाम इन में से है कौन यहां पर जो आप दिया गया है आप यह क् सरुनाम की प्रकार कितने होते हैं सरुनाम की प्रकार कितने होते हैं तो बता सकते हैं आपके जी सर पहला होता है पुरूस वाचक क्या होता है दूसरा क्या होता है तो आपके निजवाचक होता है ठीके निजवाचक आपका होता है फिर कौन होता है अनिश्चय वाचक होता है ठीके अनिश्चय वाचक होता है और इसके बाद क्या होता है संबंध होता है ये सबाब को बता रहे हैं ताकि आपको पता होना चाहिए संबंध हो जाएगा फिर इसके बाद प्रस्वाचक हो जाता है ठीके प्रस्वाचक हो जाता है और एक हो जाता है निजवाचक क्या हो ज पुला जाते कौन होता है तुम होता है यह होता है तुम होता है तुम होता है तू होता है अन्य वाचक में देखे आपका प्रियोग किया जाता है ठीके ना और यहां पर देखा जाए निश्चय वाचक अगर हो जाए निश्चय वाचक तो निश्चय वाचक में यह और वा हो होते हैं इन बातों का आपको जरूरी याद रखना है तीक है अगरा कुछन आप से कह रहा है यहां पर है पुरुस्वाचक सरनाम की कितने भी दोते हैं अभी अभी स्टार्टिंग में हमने इसलिए पहले सब कुछ बता दिया इसी प्ता क्यों से सब कुछ किया है पुछ हैं सापको नमि वाला है एाग दो कहा किरूजक सरैर्णाम कर आप चैंग प्रुस्वाचक सरना Dec ये होते हैं ये लोग जैसे आपका सब्द हो गया हो गया हो गया हो गया है आगे बड़ ये कोस्ट नाम से दिया गया है क्या होता है सरुनाम का सब्दी कर्थ में उसे क्या होता है दो तो सरुनाम का सब्दी कर्थ होता है क्या होता है आप कहेंगे सरुनाम का सब्दी कर्थ हो आपसे करा है यह मेरी पतंग है या पर जवाप देना है को शन मरब आपका आगया है अग्या है मेरी पतंग क्या हो जाएगा वीडियो को भी लाइक करते वे चलिए दोस्तों यहां पर देखे आप लोग लोग भूल गए हैं थे अम ने कहा जैसे सुबह आप उठते हैं तो य कि एक्जाम में आपकी वर्दी में पूरा सयोग यहां पर हिंदी का रहने वाला है ठीक है ना आपसे रुपए तो नहीं माँगेगी कि नहीं है आपकी जोईणिंग मिल गई है आप मुझे रुपएा दे दीजे नहीं मिलेगा जो आप दे सकते हैं आज यही से सकते हैं दूर से आपकों दूर से सब कुछ ग्यान दे रहे हैं तो आप दूर से घर वैटे आप भी हमारा सपोर्ट इसी प्रकास से कर सकते हैं एक है न तो जितने लोग यहाँ पर जुड़े हैं सबी लोग वीडियो को लाइक जिरू कर दीजेगा ठीक यहां पर देखो आप से कहा रहा है क्या मेरी पतंग में निस्चय वाचक के पैचान होता है और वाह होता है, ये आपको जरूर सπधा आपको मिलेंगे दोस्तर याद रिखेगा ठीक है ना? और एक सब्द होता है ये, ये भी सब्दा आपको मिल जाएगा, कि मतलब यहा और ये सब्दी बतलब एक हो गया, तो ये आपको हो जाएगा अगर अनिष्चा वाचक पूर्च अगर यह सब्द आपको मिल जाते हैं तो समझेगा यह आपकी क्या है अनिश्चे वाचक है अगर आप से प्रस्वाचक कुछ लेता है तो प्रस्वाचक में जो होते हैं कौन होता है और क्या होता है कौन होगा और यहां पर क्या होगा क्या सब्द आपके होते हैं तो समझेग यह आपके प्रस्वाचक होते हैं इनी जवाचक में तो आप जानते हैं ठीक है आगे बढ़ी एक क्वेस्ट देखा जाए यह भावचक संग्या है हमने सबसे पहले बताया फिसलना क्या है किरिया है और किरिया में दोस्तों हमने बताया यहाँ पर आपके प्रस्वाचक संग्या बन जाएगे यह आपका सिनल नमरे भावचक संग्या इसका जो अंसर है यहाँ पर देखें अगला कोश्ट नाप से कह रहा है यहा पर एक कौन सा पुरुष्वाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं तो होता है कौन यहांपर देखे कौन कौन हो सकता है आप सरी अन्य पुरु सी इसको अन्य लिख दीजे यह मद्ध्यम हो जाया लेकिन अति उत्तम नहीं होता है याद हिए तो आपीजिंगे याद रिखेगा तो आप से पूंचे कि सरुनाम के कितने भेद होते हैं बता सकते हैं सरुनाम के भेद कितने होते हैं अगर संख्या पूंच ले तो क्या जवाब देंगे भेद पूंचे तो क्या जवाब देंगे भेद पूंचे तो अभी आपको च्छाय बताना है अभी अम बताया च्छाय होते हैं पुरूस वा इसारो नाम और क्रियाओं करते हैं यहाँ सरुनाम विस्एशण्ड और क्रियाओं के रूप में मुलता संग्याओं पर आसृत होते हैं इस लेवचन में संग्या सब्दों का रूपांतरन हो जाता है यहां पर अगला कुछन आपको आगया है कैयरा है कि कोई सज्जन आपको बुला रहा है अब यह बताए कि जो कोई सब्द आपका आता है इन चारों में से किस में आयेगा चलिए बताएगा कोई सब्द जो होता है यह जो आएगा किस में आयेगा कोई और कुछ सब्द यह क्या है निशचे नहीं है और निश्चय नहीं है तो आपका अनिश्चय बाचक आपका हो जाएगा लेकिन अगर आप से पूँचे आता प्रस्णवाचक में क्या होता है तो हमने बताया प्रस्णवाचक में तो कौन होता है और क्या क्या होता है प्रस्णवाचक में और क्या होता है क्या होता है दोनों याद रखेगा कि कोई आपसे अनिश्य पूंचे तो कोई और कुछ बताना है प्रस्णुअच्छ पूंचे तो कौन और क्या बताना है उमेद है यह पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा ठीक है ना यह गलतियां बहुत होती है इसलिए हम आपको विड समस्या खड़ी होगी इसलिए क्लास में जवावाय करें तो अपना पूरा ध्यान यहां पर हरी कोशन को समझने में लगाया करें ताकि कोई गलती भी हो रही है तो उसको आप पकड़ सकें बाके बातों से बतासे दे मिलते हैं तेके ना कुछ इससे होता नहीं है अभी जब अच्छे से ध्यान करो अच्छे से कंठस्त करो तो उसका फैदा है नहीं तुम्हारे पडोसी वर्दी पहन के निकल जाएंगे आप धर में उनकी वर्दी धुलते रहना और कुछ नहीं करो गए ठीके चलिए यहां पर देखो अगला कुछ नाप से कह रहा है यहां पर दिय संग्या होता है जिन सब्दों से काम करना यहां होना पाया जाए उन्हें कहते हैं यहां पर देखा जाए तो आप कंसर क्या हो सकता है चलिए करुणा दिया है सुंदर्ता दिया गया है अमीरी दिया है और यहां पर दिया है इन में से कोई नहीं है आप कहेंगे सर जी यहां पर भावचक संग्या नहीं है आप से पूछा गया है करुणा भी तो भावचक संग्या है सुंदर्ता भी है अमीरी भी है तो आप ज पढ़ाई नहीं करते हैं यहां पर देखे जब दिया गया है आपका यहां पर करुणा है सुन्दर्था है अमीरी है सब पहाँ को दसा रहे हैं तो फिजब जब जब जिस्ति के उज़ों करें जब आपसे आपड़ी दिया गया है चलिए आगे बड़ी कोशनाव सगलाप कूछ आगया है और आपसे क्या कह रहा है कोई आपसे मिलने आया है रेखांक के सब्द के आधार पर सरुनाम का सभी बताना ह यह कोई जो होता है वो किसमें होता है चलिए कोई जो होता है यह किसमें आता है यहां पर देखिए आप कंसर में से क्या हो जाएगा चलिए कोई सब्द जो होगा किसमें होगा यहां पर देखिए कोई संबर आपका अगला आगया है बतरिए इस कंसर क्या हो जाएगा कोई आया है हमने का कोई सब्द होता है और कुछ होता है ये दो अनिस्या वाचक में होते हैं आप क्या हो जाएगा याद रिखेगा सम्बंद में क्या होता है सम्मंद में होता है या तो जो क्या कि रहा है कि गांदी को राष्टि पिता कहा गया है वाक्ति में संव्या कि स्रूप में परवर्षित हो रही है चलिए यहाँ पर बताना है आपके जो अंसर है राइट इन में से क्या हो जाएगा तो दोस्ते यहाँ पर देखे रहा है गांधी जी को राष्ट पिता कहा गया है यह संग्या किस रूप से किस रूप में परवर्तित हो रही है इसका जो अंसर बनेगा यहाँ पर राइट इन में से क्या हो सकता है चलिए यहाँ पर जवाब दीजए आप सभी लोग इस कंसर क्या बनेगा चलिए तो दोस्ते यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो अंसर बनेगा इन में से क्या हो सकता है option A हो जाएगा या option C हो जाएगा चले यहाँ पर देखें बेक्तिवाचक से जातिवाचक आ रहा है बेक्तिवाचक से यहाँ पर आपका जातिवाचक आ रहा है काफी लोगों के जवाब आ रहे हैं देखें भईया याद रिखेंगा आप गांधी को राष्टी राष्ट पिता बोल सकते हैं यहां पर देखो गांधी तो एक प्रकास चे ख्यां हो गई जी की बीगए ह। पदवी दी गई इसका मतलब है कि पर्सनल इनिक नहीं है यहाँ पर देखें तो यह इसाफ से तो आपका सही हो रहा है लेकिन याद रहे हैं हमने कहा था कि UPSI 2017 में इसका सही अंसर किया गया था सिनमबर बेक्तिवाचक से गांधी जी आपके हैं बेक्तिवाचक हो जाएगा और राष्ट पिता एक भाव को दर्सारा है यूपी एसाई ने तो यही सही किया है ऑप्सन सिनमबर बाकि आज भी गूगल में और यूटूब में बड़े बड़े लोग बिस क्या पढ़ाते हैं यहाँ पर पढ़ा रहे हैं कि ब्यक्तिवाचक गांधी जी हो गया ब्यक्त जाती वाचक से जाती वाचक ठीक है ना केलियर है आगे बड़े एक वसन आप सिकला पूछ आ गया है आपसे कह रहा है कि यहाँ पर दिखे वह बहुत धार्मिक बिट्ती है रेखांकित पद बताना है रेखांकित पद इनमें से क्या हो जाएगा चले यहाँ पर जवाप द हमने का परिभासा क्या होती है संग्या की परिवासा क्या होती है हमने का संग्या किसी व्यक्ति वस्तु या इस्थान के भाव को संग्या कहते हैं तो कोई वस्तु है तो संग्या हो गई और उस वस्त की विसेस्ता बताता है विसेशन इसका मतला वह उस वस्त में कोई ना को चले यहाँ पर देखे अगरा कुछन आप से कह रहा है कह रहा है आप से कि इस परवत माला में बहुत उंचे उंचे पहाड है इस वाक्य में विसेशन सब्दी की विसेश्था प्रकट करने वाले का चैन करना है यहाँ पर क्या विसेश्था बताई जा रही है यहाँ पर पहाड जो आपके विसेश्टा है क्या है पहाड विसेश्टा है पूछा गया है कि विसेश्टा तो इसका मतलब है यह प्राविसेश्टा की बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है प्राविसेश्टा की बात कर रहा है यहां पर यादर के बहुत जो आपका है प्राविसेश्टा होगा उंचे-उंचे सब्दा आपका विसेशन होगा और पहाड जो आपका है क्या है यह विसेशन की विसेशन हो जाएंगे जब विसेशन की विसेशन बताएं तो उन्हें प्राविसेशन कहते हैं और प्राविसेशन में यहां पर जो बहुत सब्दा आपका दिया गया है ब आपने तौलने बनी हैं निस्चीत है और जब निस्चीत है तो आप यह भी कहेंगे किसर यहां पर देखो अंश्य आ गया मिला दिया अंसर आपका हो गया डिनमर हो गया जब कोई चीज ना पने तॉलने वाली चीज हो जैसे हम आप से कोशन पूछें कि आपके घर में आपके घर के कमरे में पांच बोरी आंटा रखा है तो कहेंगे सर पांच बोरी मतलब निश्चित है आटा हो गया परिमाड लेकिन ये बोले कुछ बोरी आटा की रखी है तो कुछ बोरी मतलब हो गया कि ये अनिश्चित है और आटे है तो परिमाड है ठीके आगे बड़ी कोशन आप से गला पूछा गया है आप से कह रहा है निम्न में से बिसेशन क्या है यहाँ पर लंबाई बुढ़ापा समझ पनासर क्या खेगा तो हमने काशर यहां पर देखा जाए तो ये संत इस अंत सब्सक्राइं को पंचानना है यहां पर भी सेशन कोंसा है जो द्या गया है है इतिहासिक फिद्याय उपासना आस्वासन अपेच्छा कुछ ऐसे सब्द होते हैं क्या कुछ ऐसे सब्द होते हैं जो आपको बिल्कुल सीधे साधे लग रहे होंगे जो आपने पढ़ा है उपासना उपासना पढ़ा है अस्वासन पढ़ा है अपेच्छा पढ़ा है लेकिन एतियासिक से बहुन हो गया तो सिंपल आपके ओंड यह संग्या होते हैं लेकिन अगर है यहां पर उसका कुछ क्वाल्टी वह तो तूर हो जाता है तो समखता कि आरखिस ने कर दोते ढते हैं विशेशन के ब् tape कितने भेदतेल ूंसर क्या वनेगा तो हमने का आप विसेशन के मुखता भेद होते हैं चार कितने होते हैं चार होते हैं चार कौन कौन होते हैं क्या बता सकते हैं कि जो चार होते हैं यहाँ यह कौन कौन होते हैं यहाँ पर जो अंसर बनेगा और आइट इन में से क्या हो सकता है चलिए यहाँ पर बताइए आप सभी लोग इस तंसर क्या बनेगा चलिए तो देखेंगे आप विसेशन के होते ही चार भी बिल्कुल सही है हमने कहा यहाँ पर दिखा जाए एक होता है सारवनामिक विसेशन क्या होता है सारवनामिक विसेशन हो जाता है सारवनामिक विसेश सबसार यह फिर जवाब दीजेगा कॉंसा भी सेजन नहीं है मतला उसमें गुण नहीं दिखा रहा होगा उसके बारे में तो देखिए पहला क suspect काह रहा है काहरा है बैया पतरीला हना नमकीला नमकीन मंकीन होनाचाहिए बर फिला और दिया गया घीन नमक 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 तो नमक य melod होता है नão नमग तो नमक हि GOAULगा भागिया नमक यह भाद कutos जोड़कर इसमें यह कौन दिन बर नमक आपका यह विसेशन नहीं है बाकि नमक से नमकीन मनाय अर्था थी तो विसेशन आपका है पत्धरीरा आपका विसेशन है बर फीला भी विसेशन है याद रिखेगा उमेद है अब आपकों को थोड़ा बहुत समझ में आ रहाव होगा नेश कोशन जाग हान से पढ़ेगा कोई मुबाइल में कह सकते हैं कि कमेंट करता है कोई मुबाइल को रोटेट रख देता है और अपनी कॉपी में नोट करते वी चलता है अगर आउं लाइन पड़ाई कर रहे हैं तो आप क्या करें अपनी कौपी को बगल में खोल कर रख दीजे और हाथ में ले लीजे पिन और जैसे कोशन को बताया जाए तो उसमें से जो भी चीज़े आपको इस्टरा बताई जाएं उसको नोट कर लीजेगा बांकि आपकी कमेंट में क्या चल रहा है हना कि आज काजल लगाई हो कि नहीं लगाई हो आज खाना क्या बनाई हो हना आप तुम्हारे गाउं में क्या हो रहा है हना कहां पढ़ते हो कौन सा गुरुप जोइन किये हो ये सब बेकार की चीजे हैं क्या ये सब विकार की चीजे हैं तो आप क्या करें रोटेट करके रख दीजी आपको कमेंट वाक्स से कोई मतलब नहीं है पढ़िए और अपना काम करिए ठेके ना ये पढ़ाई का अच्छा तरीका है अगला कोशन दिया गया है कि चर्चा सब्द से बना विसेशन क्या है च होता है दुगना तीगुना ये सब्द आपके होते ही आपके संख्या वाच्चे में आएंगे अब रती वाचक होता है तो यहां पर दोस्तों जो थोड़ा सब्द है यह तो नहीं पता है कितना है यह अन्सीथ है और अंसर आप का D राइट हो गया है आपके सामने अंसर आपको मिल गया है यहां पर कि यह एक स्नाप से पी रहा है कि कुत्त मेरा है वहometक में प्रियुक्त वी सिएसं आपको बताना है यह कुत्त मेरा है हमने ने कहा कि सपर यहां पर बताईए क्या संख्यावाची है आप pelVA कर नहीं लग रहा है क्या answer यहाँ पर लगा सकते हैं यह आप बताईएगा कौन संसा जादा बिस्ट लग रहा है इसमें से जादा बिस्ट कौन सा लग रहा है तो आप कहेंगे सजी अगर आप भी लगाना जा रहे हैं अगर आप भी लगा रहे हैं तो आप बता दें कि यहाँ पर कुट्टे के बारे में कुछ नहीं का आ गया है कुट्टे के गुण के बारे में कुछ नहीं का गया है कि कुट्टा काला है, कुट्टा भौकता है कुट्टा सनकता है, कुट्टा के कान बड़े है हना कुत्ता बेकार है रात में नींद भाराम कर देता है तो कुत्ते के गुण के बारे में नहीं का गया है लेकिन यह ज़रूर का गया है यह कुत्ता तो यह जब यह पर यह दिया है यह सारणामिक में आएगा अठात यहां पर अंसर आपका सी बनेगा यह सारणामिक भी सेश जाता है तो आपकी प्लेइलिस्ट बनी होई है उस प्लेइलिस्ट में आपको पढ़ाया है उसको आप पढ़ लीजी जह कृटे छूटे वीडियो कृँध तेहोरी वाले आपकी वीडियो में कबर करये दिया जाता है औरLab सब्सक्राइब क्या है अब इनका भी विसेश्टा बता रहा है तो यह हो जाता है प्राविसेश्टन आपसे दिया गया है क्या चंद रुपए बचाने की चक्कर में कई कई लोगों को सर्मसार होना पड़ा चंद रुपए बचाने क्चड में कई लोगों को सर्मसार होना पड़ा वाकिक चले दिमाग लगा कर ही इसका जवाब दीजे निकल के आ जाएगा आराम से निकलेगा अंसर ठीके चले देखो हमने कहा कि सर यहाँ पर पैसे है पैसे को हम गिन सकते हैं क्या करते हैं गिन सकते हैं अर्थाती संख्यावाची है क्या है संख्यावाची है तो हमने कहा पूछा गया है आप से कह रहा है विसेशन की विसेश्टा बताने वाला जो सब्द होता है उसे क्या कहते हैं तो हमने का जो बिसेशन की विसेश्टा बता दे वह बहुत है यह होता है अर्थात यह होता है प्राविसेशन और समने अपता बेनमर हो जाएगा यह सब्द आपको समझ में आता है कि नहीं आता है याद रिखे हमने का जैसे कुत्ता हमने कहां रोहन का कुत्ता क्या है रोहन का कुत्ता कुत्ता बहुत काला है बहुत काला है तो काला तो हो अपिसेस्अ दोंवी चीज़क आपको समझ में यहां पर किरें लगोणदी अमुन मीठे होते हैं यहां भलाइब और क्या बताई जा रही है जा सकते हैं क्षाते हैं आपके लिए पूरी तरीके से कुछूट है कोई बंदेज नहीं है कि आपको रोका जा रहा है किसी का नाम लेते नहीं पहले बार नहीं सीखना है तो यहां पर वाति करना कोई मतलब नहीं है सिर्व सेखने वाले जुड़ें क्योंकि अगर 10 बच्छे होंगे तो हमें और अच्छ लागे हैं 10 बच्छे उने 10 का सेलेक्षन हुआ है हमें बड़ी खुसी होती कि सिर्व बच्चा पढ़ने वाला आता है तो हमें बड़ी पसंद आता है क्या है इस थान है मतलब इस पोजिशन को समझे हमने क्या कहा हमने कहा कि अमरूद मीठे होते हैं यहां से कोई मतलब नहीं है हमारे घर में तो अमरूद का पेड़ लगा है आपके घर में भी पेड़ लगा होगा आपके आस पास में क्या लगा होगा बगिया लगी होगी लेक सदी इस थान वाचक हो जाएगा किलियर हो गया है पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा किलियर है ठीक है ना चलिए आगे बड़ी एक कुछ ना पूछा गया है और आप से कह रहा है इन में से कौन परिमाड वाचक विसेशन का उधारन नहीं है चली बताएगा कह रहा है इ यहां पर हम गिंती करते हैं यहां से आटा दीते हैं यहां पर आपकर दिया गया है क्या अच्छा सोरी यहां पर देखो एक सब्द दिया गया है क्या दिया है नहीं सब्द आपकर लगा दिया है अब नहीं सब्द लगाया है तो आप कहेंगे सर जी कि परिमाड में हम लोग याप पर जमीन को मापते हैं हना और तौलते हैं आपके स्रीव को याप नापते हैं पानी को तो भई या बस एक एंसर बच रहा है परिमार वाचक बिसेशन कौन सा नहीं है आपका ए नमबर क्योंकि तारे हम लोग गिन सकते हैं तारे गिन सकते हैं अर्थाति यह हो जाएगा संख्यावाची हो जाएगा ठेके ना वो भी कैसा अनिश्चित हो जाएगा अनिश्चित हो जाएगा आगे बड़ी एक वसन आप से दिया गया है और आपसे कहा रहा है कहा रहा है परिमार वाचक बिसेशन द्वारा किसका बोध होता है तो हमने कहा कि जो किरिया होती है जो प्रवाशी पती लोटा यहां पर देखे क्या हो जाएगा तो हमने कहा सर इसमें क्या बात कोई बात है क्या इसमें कोई बात है क्या है आपने का कि सर मेरे पडोस में एक लड़का है बहुत दिनों बाद लोटा है हना आपने उसकी बात तो नहीं किया है आपने बात किया किसकी कि उसका जो सालों बाद उसका पती लोटा नहीं प्रवाशी पती लोटा जो काफी दिनों से नहीं था तो यह प्रवाशी इस्ट्रा सरुनाम सब्द की विसेस्ता प्रिकıट करते हैं मत्रां हम लगा देते हैं चैया सब्सक्राइब सब्सक्राइब की विसेस्ता प्रिकट होती है तो आप लगी हो application यह होता है भी सिशन हमने कहा था कि संग्या हो या सरुनाम हो तो बस तीन चीज़े याद रखे जो आपको बताने वाले हैं और पहले बता चुके हैं कि ये माली ये संग्या है ठीके संग्या है तो सरुनाम के परिवासा होती है क्या कि जो संग्या की जगा बदले में या संग्या की इस् किसी ब्यक्ति का ये गुण होता है कोई किसी को कोई ज़्यादा प्यार करता है किसी पिता को पुत्र की इच्छा थी लेकिन पुत्री हो गई तो उस बच्ची से उतना लगा भी ने रहते हैं मोह भी ने रहता है हना मोह कब होगा जब आप एक पुत्र की जगा वो गुण को पूरा करेंगे उनके सपनों को पूरा करेंगे तभी आपको लगा होगा तो ये मोह भी क्या है किसी व्यक्ति का गुण हो गया है तो आप कहेंगे अंसर क्या हो गया डिनमबर है गुण वाचक हो जाएगा के इसका अंसर क्या हो गया तो आपको समझ में आ रहा है तो अमीद है आपको समझ में आ होगा क्योंकि बैया बिसेशन इतनी जल्दी दिमाग में जाता नहीं है लोगों के अगर आपके दिमाग में थोड़ा भी जा रहा है तो भैया फिडवैक देते जाएगा ठीके सभी लोग यहां पर अगला कुछ नाप से कह रहा है दिया गया है बिसेशनों में तुलना के यहां पर इसका क्या होता है यहां पर बोलेगे और एक होता है नीउन-त-म टो नियू-न-त-म तो जो तुबंस्प्दों लगाह घेयर होकी जाले है यहां पर दोस्तों देखें हम लोता है आपके जो मूला वस्था होते हैं पहले बोलते हैं मूला वस्था बोलते हैं फिर बोलते हैं उत्तरा वस्था में रा होता है उत्तमा वस्था में लास्ट में मा होता है ये तीन वस्था है आपके होते हैं मूला वस्था उत्तरा वस्था उत्तमा वस्था आगला दिया गया है यहाँ पर कितने प्रस्ण करने हैं कितने प्रस्ण करने हैं आपको एकजाम में प्रस्ण करने हैं वो कितने करना है याद रिखेगा टार्गेट ले लिजे कि 35 की नीचे हमको लाना नहीं है 37 में आपको 35 लाना ही लाना है याद रिखेगा ऐसी तयारी होना चाहिए लेकिन अगर कोशन नहीं आ रहा है तो जब इस्ति उसमें छेंट खाने नहीं करना है छोड़ देना है ठीके ना किलियर है कितने प्रस करने हैं तो आप केंगे प्रसन को तो हम गिन सकते हैं तो आप केंगे यह तो हो गई संख्यावाची और संख्यावाची है तो आप केंगे उसमें गुन की तो बात नहीं कर रहा है देखें कहा रहा है इतिहासिक हमने कहा इतिहास का गुण है इतिहासिक यहाँ पर दिया है प्रभावसाली भी गुण होगा उस बिक्ति का फिदिया पास्चात दिया है हना पास्चात दिया है फिदिया बहुत लंबी रसी तो आप केंगे सर यहाँ पर जो अंसर आगया है कौ कहानी रोचक है है काहानी सबते हैं हमने भी एक हानी सुना दे हैं हमने भींगे छाइंप इस तर चाहती है उस पाइदा कर दिए क्या रोचक है लेकिन कौन सी यह काहानी जो हमने सुना कोना है एक में सुनायों कहानी रोचक로 और यह जो काम करो रहे संगया की जगह काम करो चाहि संगया कैसे स्बह्या कि यह संहां जब सर नाम स्जी काहते है debates कि तो दुए कर दो शलिए कि उच्ञारी काहानी पिंकाहा किरा ठोम कर दूंके समय सद्धानी तो यहां क्या है यह संग्या की इस्थान पर आया है और इस्थान पर आते हैं कौन सर्वनाम आते हैं और जोस्तों सर्वनाम की जो विसेश्टा बता देता है वो होता है विसेशन होता है तो यह हो गया सार्वनामिक विसेशन हो जाएगा ठीक है समझ में आया आया चलिए यहां पर दिया हैं चित्र बनाती हैं शबसे अच्छा आप संच चुना है येह चंच कि आपको सट कर देगा अगला पॉच्छा नियूमनत्म बिसेशन की कौन सी अवस्था है ये बताए नियूनतम जो दिया है ये बिसेशन की कौन सी अवस्था है ये आपको बताना है हमने कहा तीन सब्दाब के होते हैं बताए बिसेशन की तीन अवस्था होती है तो एक तो होती है मुला अवस्था मा यहां पर भी लगा है तो यह होगे उत्तमा उस्ता होगे सिंपल सी बात हमारे कहिने मतलब यह है कि अगर नियून तम लगा है तम तो यहां पर भी आपका तम लगा होगा अगर नियून तर लगा होता तो यहां भर भी आपका तर लगा होता ठीक है ना तो जब यह आप से पूंचे तम तो अताना है उत्तमा तर पूंचे तो आपको अताना है उत्तरा ठीक है आगे वड़ी यह कोशन आप से पूछा गया है यहाँ पर इस कंसर क्या है नियूंतम में नियूंतम में आप कंसर क्या हो गया डे नंबर नेस कोशन आप से कह रहा है य कि कोई योगिता नहीं है पढ़ाई की छित्र में होता है जब तक जौब ने मिलेगी तब तक बेकार हो अगर आपको जौब मिल जाए कबाड से कबाड हो आपकी बात को सब सुनेंगे आप जो कहो रुजब का डिनमबर राइट हो जाएगा, चलिए, आगे बड़ी क्वस्थन आप से गिलाप उचा गया है, आप से कहरा है, मोहनी तेज दोड़ती है, हम यहापर बोल दें, कि वईया, यहापर आपर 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 तेज दोड़ती है, हमना, यह बोल दिया, अब यहापर सारा है नहीं धर सारा है हमने का सर मोहनी तेज दोड़ती है बोलने को तो हमने यहां पर बोला कि वर्षा तेज दोड़ती है नीलू तेज दोड़ती है खुसी तेज दोड़ती है लेकिन इससे क्या मतलब है लेकिन यहां पर फोकस हो रहा है तेज दोड़ती है कि कैसी है बताना है चलिए हमने कहा एक लड़का इस्कूल जा रहा है हना अब यहापर देखा जाए तो हरी मोहन इस्कूल जा रहा है हना ठाकुर सिंग जा रहे है यहापर रमेश जी जा रहे है हना तो वहिया खान जी जा रहे है हमने कहा ठीक है तो वहिया एक लड़का इस्कूल जा है हमने AIDS चार पांच रिखा है पूइंटा पूेंट को समझ में आगया होगा लेकिन अगर ये question पूछा जाए क्या अगला point दिया गया है point क्या दिया गया है कह रहा है मोहन तुमसे चोगुना काम करता है मोहन तुमसे चोगुना काम करता है हम कह दें कि मोहन की जगा हम यापर हरी मोहन कह दें तो क्या हरी मोहन कहने से क्या कोई मतलब हुआ नहीं मतलब हो रहा है यह चोगुना काम कर रहा है उसकी पावर को बता रहा है कि मोहन जो है वो तुम से चार गुना काम करता है तो चार गुना पांच गुना छे गुना यह जो होते हैं यह गुना सब्द जो लगा होता है वो याद रखे देखो गुना में नीचे लगा है क् मैच कराने के लिए जवश्टे हमने जोंकि दिया बस आपके दिमाग में चला जाए कि नहीं आप ब्रत्य में चोटा की मातना निचे लगी होती है अगर पूछे चोगुना पाच गुना च्छागुना तो वहां पर छोटा हो की वाली जो आप ब्रत्य में लगा होगा चोटा कह रहा है ना हमने कहा मदरास का जो इस्थान इतना है हमने कहा ना ही अवस्था बता रहा है कि कैसी अवस्था है ना ही यहां पर दीशा बता रहा है कि नहीं चीन कहां पर है उत्तर पूर में है ना ही बिहार बता रहा है कि पूरम में है बता रहा है चीनी क्या बता रहा है ची की विसेस्ता बताई जाए जिस संग्या या सरुनाम सब्द की विसेस्ता बताई जाए वह क्या कहलाता है देखे 337 संबर का option क्या हो जाएगा जिस संग्या सरुनाम सब्द की विसेस्ता बताई जाए वो क्या कहलाता है इसका अंसर राइट क्या हो जाएगा चलिए यह क्या हो कहा+. जिस संग्या या सरुणाम सब्द की विशेशता बताई जाए उसे क्या कहते हैं? छली। हमने कहा जब गुन की बात होती है तब तो विशेशन होता है लेकिन जब संग्या परिवासा को नोट कर लिएगा. आपन दोस्ट को 列ा है. यह मैं ह prosecutor कि उननत क्या दरसाता है आप याँ पर इंन से क्या हो जाएगा यहां पर इनमे से क्या स्थार्टे सें इसे तो निश्चीत हो जाएंगे आज मौसम कुछ आज पूछा गया है अब आपसे सब्सक्राइब दिया है आपका है क्या तो हमने का यहां पर देखे सोहना क्या है गुण है आज को जो मौसम है कुछ सुहावना है अर्थात ये इसका क्या है गुण है तो आप कहेंगे सर इसका अंसर क्या बनेगा यहाँ पर ये जो सुहावना है क्या है तो आपका जवाब हो जगा बी नमबर ये बी सेशन हो जगा ये बी सेशन हो जगा ये परचायक हो रहा है अगरा कुशन आप से यहां पर दिया गया है और आप से कह रहा है मेरे कुरते पैजामे में साढ़े तीन मीटर कपड़ा लगेगा कितने साढ़े तीन मीटर कपड़ा लगेगा तो हमने कहा है सजी यहां पर सबसे पहले दिया गया है क्या यहां पर पैजामा दिया गया है पै परिमाड वाच्छे किस कंसा जो आएगा और आइट हो जए कौनसा आपका सी निंबर हो जाएगा तो अब आप पॉइंट समझ गए कि यह ना पा जाता है तो परिमाड होता है और गिना जाता है तो संख्या होती है लेकिन उसमें भी आपका मिक्स होगा चलिए अगला कोशन आपको देखते हैं कोशन आप से गला पूछा गया है और आपसे कह रहा है कि कुछ बच्चे इधार आओ वाकिमी बिसेशन को पहिंचाना है कुछ बच्चे इधार आओ वाकिमी बिसेशन आपसे पूछा है हरा तो हमने कहा कि इधार आओ तब तक सही है यहां पर कुछ बच्चे आओ तो ठीक है लेकिन कुछ बच्चे आओ इसका मतलब कुछ बच्चे पर फोकस हो रहा है कुछ बच्चे पर फोकस आ रहा है ठीक है ना इधाराओ हमने किसी को बुला सकते हैं इधाराओ उधाराओ ऐसे कर सकते हैं लेकिन यहां पर स्टार्टिंग कर रहा कुछ बच्चे इसका भी कोई महत्तो होना चाहिए अब इसका मतलब कुछ जो लगा दिया है ति इसका मतलब क्या हो गया है कि सर ये संख्यावाची है क्या है ये संख्यावाची है इसका जो अंसर बनेगा वो बनेगा आपका कौनसा डी नंबर राइट हो जेगा डी नंबर आपका निश्चित है तो है जिसे के रहा है कुरते के लिए दो मीटर देखो दो मीटर निश्चित है चाय में पच्चास ग्राम चीनी पड़ेगी ये भी निश्चित है या पर एक किलो आम ये भी आपका निश्चित है लेकिन सैक्णों लोग में आप बता सकते हैं क्या कि इसमें कि अगया है कि किस वाक्य में प्राविसेशन नहीं है प्राविसेशन क्या होता है हमने का जो विसेशन की विसेशन की क्वाल्टी को निकाल दे हना उसकी और विप्रधानता बता दे होता है अब देखें यहां पर देखा जाए तो आपका अंसर क्या हो सकता है चलिए बताएगा इसमें से क्या हो सकता है आपका, देखे पहला ओप्शन देखो, कहा रहा है मुझे तो थोड़ी ही भूख लगी है, मुझे तो थोड़ी ही भूख लगी है, बच्चे समझदार हो गए हैं, अरे बहुत ही सुन्दर फूर हैं, आज कल संतरे कुछ जयादा ही खटे हैं, तो पर खट्टे ये हैं बहुत सुंदर की बात हो रही है बहुती भूंक लगी हुई है अब यहां पर ही लगा कि निपात लगा दिया है लेकिन आप्सन भी वाले में ऐसा तो कुछ नहीं दिया गया है अब यहां पर दर्सक लोगों की हम लोग गिंती कर सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नव, दस, ग्यारा लेकिन क्लास में जब लिमिट में हो तब गिंती कर पाएंगे लेकिन अगर भीड जादा हो गई तो गिंना इतना आसान नहीं है अर्थात ये कई सब्द लगा दिया है इसका मतलब यह निश्चिता नहीं है य लेकिन भीड यह निश्चित नहीं है कि इतनी भीड में कौन इधर जा रहा है कोई इधर जा रहा है तो यह अनिश्चित है कई सब्द लगा दिया है अगे बढ़ एक कोशना आप सिगला पूछा गया और आपसे यहां पर दिया है कि अच्छा कमा दानी कमा न्याई कमा आप कहेंगे नहीं अच्छा सब्द क्या गंध को बता रहा है आप कहेंगे नहीं बता रहा है क्या यहां पर अच्छा है दानी है न्याई है करपालू है यह विक्तिका गुण है आप समझ गये हैं कि यहां पर अंसर क्या होगा सी नंबर ने स्कोर्शन दिया गया है क्या य है कड़वा है तो अच् nakड़वा है तो देखेगो यह plant उत्तर अधिकत अभस्था Χोती नहीं है जब कर यह नहीं तो इसको आप हटा दीजिगा अब यहां पसका खरदा अब जब करेला कड़वा है तो हमेसा उत्तमा में ही करिएगा क्या करिएगा उत्तमा में उत्तमा नहीं मतलब यहां करेला कड़वा है बहुत है कड़वा अगर होता तो हम बोलते हैं यह आपका मूह लवस्ता है यहां करेला कड़वा है यह आपका मूह लवस्ता हो जाएगा अगला कुछन आपसे यह पर दिया गया है और आपसे कह रहा है कि मैंने अपना घर मटमैले रंग से रंगवाया है मैंने अपना घर या आप लोगों में किसी कोई भी स्टुडेंट हो जिसका हम अपना बोल दें कि वह या सनी जात का घर जो आपका है वो रंगवाया है तो ठ गिसे संग्या सब्द से बंने वारे दोस्तोru की सिसन क्या होगा तो सक्तइ शाली हो जब को हो जाएगा यह यहां पर संग्या है संग्या है लेकिन सब्सक्त्र इसक्ती साली भी वह जाएगा या दिर्किस को ओप्षय बहरेगा अगल यहां तक तो ठीक थे लेकिन फूल कैसे हैं तो आप यहीं सिर्फ फूल कैसे हैं पीले पूल आपका हो जाते हैं तो यहीं इसका गुन हो जाता है अर्था तिहां पर अंसर D हो जाएगा ठीके ना के लियर हो गया है उम्मीद है कि आप लोग बी सेशन अब अब जरू बता देंगे क्यों बैया कोई इसाब से आपको विसेशन में समझ्या नहीं होना चाहिए ठीक है अब यहाँ पर आपका आगया है नया टोपिक किरिया और किरिया विसेशन ठीक है किरिया और किरिया विसेशन देखो आप से कह रहा है हाँ अगर आपको दिक्कत हो रही है तो पिछला वीडियो देखिए हना चल एक धातू हो गई पढ़ क्या हो गया एक धातू हो गई ठीक है ना लेकिन इनमें अगर ना प्रत्य जोड दिया जाए तो ये क्या हो जाते ही एक प्रकासिक किरियां बन जाती है समझ में मतलब ये आया कि किसी भी धातो के आगे अगर प्रत्य जोड दिया जाए तो ये क्यिया बन जाती है मचल के लिए लाङन पूछा गया और आप से कैरा है कि प्रणाथक क्यिया इनमें से क्या है अब देखी किरिया जो होती हो दो प्रकार की होती है दो प्रकार की किरिया होती है और ये दो प्रकार की किरिया में एक होता है प्रथम प्रधार्थक किरिया क्या होती है दूसरी होती है दूती प्रधार्थक किरिया क्या होती है प्रथम प्रधार्थक किरिया में क्या होता है आना सब्द होता है क्या होता है आना सब्द आपका होता है और दुती में होता है वाना सब्द होता है वाना होता है हना जैसे रोटी मंगाना रोटी मंगवाना हना दोनों में अंतर हो गया अब यहां पर कह रहा है प्रदार्थक किरिया कह रहा है गिरना बोलना सुनाना आना स कोई कारे करेंगे या किसी सी करवा भी रहे हैं तो आप कहेंगे सर यहां पर कहा धेखा जाया तो आपका कारे कम आपका सिनमार हो जायाँ Nate कर कारे को कहते हैं क्रिया चलना हो गया तो इसमें चल दो क्या है इसमें नाप्रते जोड़ दिया गया तो धातु जो कहा जाता है किरिया के मूल रूप को कहते हैं क्योंकि चल क्या है इसमें से मूल रूप है तो आपके किरिया के मूल रूप को धातु कहते हैं हमने आपको बताया कि चलना क्या है किरिया है लिकनि आपर अगर यतना सब देखा जाए जो आपका दिया है चल तो च क माण ने पिताजी से समान मंगवाया दिया खाया है ऐकार म करवाएंगे क्योंकि मंगवाया दिया गया है अग्याड नहीं मेंसे पर आपटेज़ दिया गया है क्योंकि यहां पर प्रेणा दी गई है माने पिताजी से समान मंगवाया तो यह क्या हो गई प्रेणा थे किरियापकी हो गई ठीक है न के लियर है आगे बड़ी कोशना आप से गला पूछा गया है और आप से यहां पर दिया गया है कि मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है वा आप केंगे पत्र यहांपर ककल बिररे नावा सकता है यहां पर रोशन आसकता है राखूल आससल क्रेंगे संज्कार हिए प्याँ आपका आगया है और यहां पर लिखना क्या है किरिया है तो जब यहां पर किरिया के साथ कर्म होता है तो यह होता है सकर्मक किरिया होती है ठीक है ना आगे बढ़ी कोशना आप से गला पूछा गया है और आपसे यहां पर दिया है कि निम्न में से सही सकर्मक किरिया का उधार और अगर हम आपसे यह पूंच लिया जाए यहीं पर एक सब्द राम हस्ता है क्या लिख दिया जाए राम हस्ता है राम हस्ता है ठीक है ना तो हमने कहा कि यह कर्म के साथ प्रियुक्त होती है तो सकर्मक और कर्म के साथ ना प्रियुक्त होई तो अकर्मक होती है हमने कहा खान तो आप कहेंगे सर खाना खाता है तो आप कहेंगे सर कर्म में फोकस हो गया तो ये सकर्म हो गया कर्म सकर्म राम हस्ता है तो आप कहेंगे क्या हस्ता है तो आप कहेंगे पता नहीं सर क्या हस्ता है कोई मतलब नहीं है लेकिन अगर इसमें कहेंगे कौन हस्ता है तो आप जरूरी है देखे यहां पर कौन सब home होगा बने शुराज क्या हो गया करता होगया कर्म तो आया नहीं क्या हो गया यहां पर देखे कर्म हो गया तो इसका मतलब यह शर्ण होना चाहिए तो आपकर सिर्फ और सिर्फ क्या अंस्ता है क्या हूडता है आप के नहीं पता है लेकिन क्या बजा रहा हो थे रवी दीवार रंगने लगा सरचना क्या दार पर उनका भेद आपको बताना है अच्छा कोर्शन है यहाँ पर बताना है रवी दीवार रंगने लगा वाक्य में सरचना क्या दार पर उसका भेद आपको बताना है चलिए क्या अंसर हो सकता है यहाँ पर जो अंसर होगा इनमे दूसरा फिर सुरू कर दिया है तो ऐसा भी नहीं है अब या तो इसमें से आपका सी होगा या तो आपका यहांपर डी हो सकता है लेकिन यहाद रिखे कह रहा है राम दिवार रंगने लगा रंगने भी क्रिया है और लगा भी क्रिया है अर्था इसमें दो क्रिया आपके साथ हो रही है तो वह यहहां पर क्या हो जागा यहां पर अंसरा पका कर्णा कर रहे है यहां पर आगे बढ़ते हैं क्रिया के मूल रूप को कहते क्या है किरिया के मूल रूप को कहते क्या है इसे आपको बताना है वैसे उसमें सी था लेकिन आयोग ने उसमें गड़वड़ी दे दिया है इसलिए है ठीके न कहीं कहीं उसमें सी दिया है लेकिन कहीं कहीं आयोग ने उसको गड़वड़ भी कर दिया है UPSI की कॉर्डिंग द आज वर्षा होगी, यदि है होगी सब्दार से लिया गया है, और आप कहेंगे सर होगी, इसका मतलब है आपने पहले से भविस्वारी कर दिया, पहले ही आपने भविस्वारी कर दिया, इसका मतलब है कि जब भविस्वारी की जाती है, आगे के लिए तो भविस्वारी की जा पुस्तक तक तो ठीक है हमने कहे दिया रोली ने पुस्तक पढ़ी है हमने पढ़ दिया विनाय ने पुस्तक पढ़ी है हरी मोहन ने पुस्तक पढ़ी है यहां से कोई तो मतलब नहीं हो रहा है इतने से कोई मतलब नहीं यहां पर हम किसी का नाम लगा सकते हैं लेकिन पढ़ी पंधी है सब्न में आपका रहाए पढ़िए है और है सब्द में और ज़्यादा फोकस हो रहा है तो आप कहेंगि सब्धे पढ़िए तो इसका मतलब है कि आपक अंसर नेеспर्जक्श yapon वर्सरी नाम ले सकते हैं, हाना यहाँ पर विनय नाम ले सकते हैं, राहुल का नाम ले सकते हैं, कि राहुल खाता होगा, यहाँ पर सनी खाता होगा, तो यहाँ पर खाता और यहाँ पर दिया होगा, तो होगा सब्द से ही आपको पता चलना चाहिए, कि इसका अंसर क्या होज है जब संदेह बना रहा है तो संदेह आपका मतलब संदिक होता है अगला है निम्निकित वाक्यों में से पून वर्तमान काल को इस पस्ट करिएगा उमेद है कि जितने लोग यहां पर जोड़े हैं अभी इस पॉइंट को जरूर आप लोग सही करेंगे कि सर पून वर्तमान का है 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 सब्द कहोगा आप देखते हैं कौन संसर आपका दिया गया है पहला बैसन दिखिए कि अब कालिक वर्तमान काल हो जाएगा वा पढ़ रहा पहला ही बिल्कुल आपका राइट हो गया है समझ में आ गया आगे बड़ी कोशन आप से गला पूछा गया है आप से कह रहा है सुरेस गीत गा रहा था हमने कह दिया खुसी गीत गा रही थी हमने कह दिया काजल गीत गा रही थी हमने कह दिया वह आकास गीत गा रहा था लेकि स्थिति में क्या होता है यह होता है अब भूत काल क्योंकि था सब्स बताता है क्या कि यह भूत आपका है और रहा सब्द आपको बता रहा है कि यह किरिया भी वी cities चल dedicim यहांप से पूचे कि वर्टमान काल के किने होते हैं वर्तमानकाल के एगर पार्ट पूंछ लेता है तो आप केंगे वर्तमानकाल के हुते हैं पांच भेध होते हैं कितने पांच होते हैं सामान ने ताथ काली कुण संदिग दो होते हैं और भविस्सरकाल के दिखो सामान ने संभव्व особ hour है तुह होते हैं आगे बड़ी कोशन आप से लिए पूछा गया है कहा रहा है किरिया के जिस रूप में वर्तमान में किरिया होने का संदेख हो तो कहेंगे सजी वर्तमान तो है दिया है और किरिया कैसी है संदेख दिया गया है जब किरिया संदेख में दी गई है तो आपका अं option में यह answer देखो आपके होता है सबसे वड़ी बात होती है कि objective टेज पेपर में answer आपके सामने होता है बस answer को कैशसे निकालना है थोड़ा सक लॉजीक लगाएंगे अब तौड़ा से अपने पढ़ा है देखे अगला है तो बस यही अंसर आपका हो जाएगा अब आप लोग बताई जल्दी से लिखित भासा में हम अपनी विचार लिखकर प्रकट करते हैं तो इसका मतलब है कि यह है समान ने वर्तमान काल क्या है समान क्योंकि भूत काल तो दिया नहीं गया है पून का मतलब ही नहीं बता रहा सचिन स्टूडियो जाएगा हना यहां पर वास्ति आएगी रोली जाएगी कोई भी नाम ले लिए लेकिन यहां पर दोस्तों जाएगी सब्द यहां पर सिर्फ केतना पकड़ना है इसमें पकड़ना है जाएगी और जाएगी सब्द क्या होता है गा गी यह होता किसमें है तो यह होता है भविष सिकाल में, क्या है भविष सिकाल में, तो आप कहेंगे, सर यह हिस्सामान ने भविष सिकाल हो जाएगा, क्योंकि संभावना की तो बात नहीं किया है, कि नहीं वो रस्ते में ही रह जाएगी, तो याद रखे, यहाँ पर क्या होगा, सिनम्बर हो जाए पर विलगता है, इसका मतलब यह हो जाता है, इसे कहते हैं, हे तू भविष सिकाल बोलेंगे, हे तू भविष सिकाल, अगर यहां पर था सब्द होता, कि मैं अच्छे से पढ़ाई करता, तो मैं आज सफल हो जाता, ठेके, त्यादार की यहां पर जो अंसर होगा, कशना अप स विल्कुल भक्ते चले जाए इस क्लास में हमें सभी को वर्दी दिलाना है और जब सभी को वर्दी दिलाना है तो हमको सबको पकड़ कर चलना होगा कोई आज यहां पर पेपर नहीं हो रहा है हनत इसलिए हमको सबको लेकर चलना है सबको यहां पर कमजोर बालक होंगे कुछ सिंटर से भी आया हूँगे कुछ चार साल पढ़ाई चोन कर ओंगे उनको भी देखकर चलना है ठीके ना फास्ट अगर देखना हुआ करे तो जब क्लास खतम हुआ करे तब देख लिया करे हमें सबकी समस्य को सौल करना है दिको भया क्यारे सामान ने भूत काल दिया है वर्स चिपका हुआ जो किरिया अभी अभी हुई हो उसे कहते हैं आसम नहीं कहते हैं तो यहां तक इसकी बात हुई नहीं है कुछ समय पहले तो कुछ समय यह तो आप कहा हैं नहीं हैं था यहां पर दिखो कि मैंने समान वहीं रखा था तो होगा नहीं था नहीं होगा नहीं होगा अंसर D होगा कि हमने आज संदिक्द में होता है होगा अंसर मिल गया आपका D number के लिए रहे ना बस इन बातों को अब आपको पकड़ते वी चलना है ने इसको संदिया गया है कि करिया का सही रूप वाला विकल बताना है इसकोल बस पांच मिनट आना समान भविस्यत काल में मतलब यहां पर क्या किया जाए इसका मतलब क्या है इसका बहुत कुछ जादा बोल दिया है आना सब्द जो आपका दिया है क्या है समान भविस्यत काल में आपका दिया गया है अब यहां पर देखा जाए तो इसकोल बस प पूछा गया और आपसे यहाँ पर दिया है कि अब यहां पर अप्मूण का मतलब कोई बचा नहीं है या तो सवान नेवरतमान काल होगा दो में से एक आपका होगा तो जब समाने वरतमान कालगा बिने लगाना है फूर्ण का मतलब भी नहीं कहना अनधा को परेम पूरा ह्य नहीं है प्रेम सब्द ही ने पूराया है तो परेम कैसे प्रेम कर दोंगे आपको लगाना है यह सब्द क्या है यह समान नहीं दोस्त नाद रखेगा यहां पर आग faster आ और आपसे कहा रहा है मैंने आम खा लिया है वाक में प्रियुक्तकाल पेंचाना है मैंने आम खा लिया है हमने कहा जब भी कभी खाने की बात करे क्या जब भी कभी वाक में खाने की बात करे इसका मतलब यह किरिया होती है आसन ने क्या होती है आसन मतलब होता है चिपका हुआ अब देखे आप गए थे कहां पर आप गए एक कैसकते हैं बाग में गए जहां आम का बाग था अब एक आम गिरा यहां पर आप दोड़ते हुए गए और इसको खा लिया इसके बाद पांच मुनट बाद एक आम फिर से गिरा आप दोड़ते हुए गए इसको खा लिया यह प गंटा में दिखा जाए तो आप 10 आम खा लिए अब 10 साम में अगर में आपसे पूचे क्या आपने आम खा लिया है आपको खा लिया है लेकिन कौन साम खाय हूं कौन साम खाया यह तो हमने नहीं पूछा ना आप जानते हो कि कौन साम खाय है तो बहिए ना पहला ना दूसरा मतलब खाए हो तो खाने वाले कीरिया होती है वो अभी अभी की बात की जाती है तो आपकी होती है क्या आपकी होती है पूर्ण भूत काल होता है याद रखिए जब चूका लगा होता है तब यहाँ पर आगे बड़ एक कुछसनाब से दिया गया है कहरा है चात्री स्कूल गए थे गए थे आपसे पूचा है तब आप कहेंगे बिल्कुल सही है गए थे और जब गए थे तो यहाँ पर यह हो जएगा पून भूत काल हो जएगा क्योंकि गए थे इसमें कोई चले आपका रंशर क्या हो गाएगा है तो आप सब्सक्राइब हो जाएगा है अगरा कोशनी आप आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि किरिया के जिस रूप से वर्तमान में होने से क्या वर्तमान में किरिया होने का संदे हो तो वर्तमान दिया है और संदे दिया है देखे कौन अंसर आपका मिला है क्या हो जगा वर्तमान और संदे मतलब आपसन आ प्रद्धान मंत्री बड़ ग्रस्त छेत्रों का दोरा करेंगे। तो आप ग्रस्त छेत्र है तो आप कहींगे सरुद्ध दोरा करेंगे तो भविसीशिकाल में हैं। अब यहां पर देखें वर्तमान को अठाएं। बद्दो ही बचेंगे या तो सम्भावना है तो याद रिखे एगर मोधी जी ने बोल विया है कि हम बारण गरस्त को करेंगे ही करेंगे तो यह एसा नहीं कि मोधी जी टेला आपको टेलाएंगे कि उनको ओर चाइए आपसे क्या उनको आपसे ओर चाहिए तो याद रिखेए ठैलाने की कोई बात नहीं होती संभावना नहीं होती अगर मोधी जी करेंगे तो करेंगे याद रिखेगा तो आप कहींगे शरी यहाँ पर हो जजेगा सामान ने आपका भविश्यकार है अगला कुछन आप से यहां पर दिया गया है कहा रहा है यदी बारिस होती तो सूखा ना पढ़ता यदी बारिस होती इसका मतलब है ये भूत की बात होने लगी हना कि यदी बारिस होती पहले की समय की बात कह रहा है तो आज आपको क्लास में नींद ना आ रही होती है ठीक है ना हमने कहा कि अगर आपने पहले से पढ़ाई किया होता तो आज क्लास में आपको नींद नहीं आ रही होती है क्योंकि आपने सही से पढ़ा नहीं है तो आज इस क्लास को पढ़ने में समस्या हो रही है क्योंकि पे सब्सक्ता भूलते हैं अपोंड है कि रहा है या सब्सक्ता है आप लोग ठीकों ध्यानी नहीं देते हैं मतलब हमने आर देखते हैं वाज देखते हैं ये कैसे लिखते हैं ये किरिया के इसाफ से देखा जाता है ये जो लास्ट में होती है ये क्या कह रहा है इसको देखा कर ये था सब्द है या था सब्द है या होगा सब्द है इसको देखा जाता है चले अगला कोशन आप का ये का कोशन इसका मतलब वर्तमान तो है, मिली है, इसका मतलब आप कहेंगे, कि सर बिल्कुल सही बात है, कि मन को सांती मिली है, यह होगा पूलण वर्तमान कारिस कंसर है, राइट होगा कौन, यहाँ परोजब का बी नूम्बर है, राइट होजाएगा, ठीके न, चले, और अगरा कोशन आप देखो हमने सब्रकास्थ रहा कि अगर यह हो जाता मंदिर जाने के बाद हना मन को सांती मिली है ये हो गया लेकर अगर ये पुछे मंदिर जाने के बाद ठकावट दूर हो गई तो ये किरिया अभी की बात हो जाएगा मंदिर जाने से ठकावड दूर हो गई एक प्रकास से ऐसे बोले लेकिन मिली सब्द होती है तो यह पूर्ण हो जाता है ठीके तब अंसद आपको भी लगाना है यहाँ पर आगे बड़ी को सनाव सिकला पूछा गया है क्या रहा है दुनिया को नई राह दिखाता है दिखाता है तो इसका मतलब यह जो है क्या है तो यह तो आपका क्या है वर्तमान है क्योंकि है दिखाता यहाँ पर क्या है समाने है तो यह अंसर हो जाए आपका ए नमर समाने वर्तमान काल क्या हो जाएगा यह समाने वर्तमान काल क्योंकि समाने भविसी की बात किया नहीं है पून की पात नहीं किया है तो आप कहेंगे और देखा जाएगा और आप So。」 और देखा जाएग चहजाने लगती हैं लगती सब्द क्या है यह समाने है है सब्द क्या है तो आप केंगे वर्तमान है तो आप केंगे अंसर इनमें सी क्या हो जएगा तो आपका अंसर भी हो जएगा यह समान ने वर्तमान काल है क्योंकि है सब्द वर्तमान है लगता सब्द जो आपका दिया हो क्या है समान ने है टिंपल सी बात अंसर हो गया है अग यहां पर देखा जाए भूत काल की बात किया नहीं है भूत काल की बात किया नहीं है भूत काल की बात किया नहीं है आपके इसर आपका भी हो जाएगा पूर्ण वर्तमान का अंसर राइट हो जाएगा आगे बड़ी कुछनाप सिगला पूछा गया और आपसे यहां पर दिया जब भी सायद लगा दे तो यह संभावना हो जाती है कि कल सायद पर इच्छा परडाम घोसित हो यह अधा से सम्मान हो जाएगा और होगा सब दिया है तो भविस्वकाल हो जाएगा अगर्वत्ति के सुगंद से थकावट दूर हो गई देखें मिल गया जो अभी हम बात कर र भूत काल है और दूर हो गई यह समान है तो यहाँ पर इस समान हो जाएगा क्योंकि यह थकावट कौन से आपको नहीं मालूम है यह अभी होई है यह बहुत देर पहले होई है कि रिया को वास्तिक्ता नहीं दी गई है कि नहीं अभी थकावट दूर होई है कि गंटा पहले हो गई थी हना तो यहां पर यह होता है समान नहीं होता है उसमें क्या था मिली है मतलब आपको अराम पूरी तरीके से मिल गई हूँ इसलिए वह आपका फून था यह क्या है मदूर हो गई गई सब्द क्या अभी अभी बात हो यह ना तो इसका मतलब है यह समान हो गया है आग कह सकते हैं यहां पर विनय का है तो कहेंगे विनय गया लेकिन बच्चा घर में नहीं पहुंचा है ना तभी तो मम्मी आई होंगी तभी तो आई है ना तो यह क्या ही यह समान निभूत काल में आएगा यहां पर जो अंसर बनेगा समान निभूत काल इसक अंसर राइट हो जा यहांस यह रिकैंगे करने यहां पर रिया दिए करल किוכि यहां पर हैस अब यह सालऑ बारि और हैंपका पुझा बैंत्व और हो जाए हैं लसे पर भशुमाइन हो जाएगा है आगे बड़ यह कुछनाव सी गला पूछा गया और आप से कह रहा है वहा काम बहुत धंक से करते हैं। बैठो मैं अभी आया भूतकाल की बात तो हो नहीं रही है संभावना तो हो नहीं रही है भविसी की बात हो नहीं रही है कि मैं आऊंगा तुम बैठो मैं आऊंगा नहीं तुम बैठो मैं अभी आया अभी आया मिदलब आपका वरतमान की बात हो रही है मैं अभी आया यह वर और वाजचे का प्रकार ठीक है वाजचे और वाजचे का प्रकार यहाँ पर topic आपका आ चुगा है छिर्ण देख लेते हैं कितना बड़ा razem भाम को नंच्या प्रसक्वा रहेता है नहीं जाता, आप कि sentido से खाया नहीं जाता यहां पर का नहीं जाता है, यहां पर का रेमाई, खिया क्या है, अब कर्म है, यहां बताने है, आपका क्या है। कि देखो जो आपके वाच्च होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं तो आप कहेंगे सर एक करता होता है अगला कोशन ने आपके सामने है वाच्च में प्रदान होता है कर मौपके होजएगा आगर न efter दिनावता हूं गर्मवाच ने कर्मवाच में से क्या हो जाएगा कर मौछ चलिए मुझसे खाया जाता था था सब्द आपका नहीं लगाएंगे था सब्द नहीं लगाएंगे भई फिर दिया है मेरे से तेरे से मेरे से हिंदी में प्रियोग नहीं करते हैं ठीक है मेरे से तेरे से ये सब्द प्रियोग नहीं करते हैं मुझसे खाया नहीं जाता ये तो भाव हो गया है बचा एक है option ने देखे डी number मुझसे खाया जाता है मुझसे खाया जाता है अंसर आपको बनेगा कौन है यहाँ पर D हो गया क्योंकि अगर negative लगा देगे तो यह तो आपका देखा जाए भाव अच्च हो जाएगा और आपको बनाना है कर्म अच्च में था सब्द लगाने नहीं था यहाँ पर मेरे सित्यरे लगाना नहीं चाया था 4 ओप्सन देखिए चैंड़ी सिा असान होता है हिंदी हमने का बहूत यह आसान होती है 4 ओप्सन को देखिए आपके सामने अंसर मिल गया अगला कुछ नाप से यहाँ पर दिया गया है क्या रहा है पिता जी पत्र पढ़ रहे थे वाकि में किस विकलब का सही चायना आपको करना है चलिए पिता जी पत्र पढ़ रहे थे हना तो हमने कासर यहाँ पर दिखा जाए एक सब्द आपको और लिख लेना है यहाँ पर लि पत्र पढ़ा गया, हमने का जब भी कभी द्वारा लगा दिया जाए, तियाद रिखना वह आपका करम वच्छे हो जाएगा, पिता जी, के द्वारा पत्र पढ़ा गया, ये कुछ भी हो दुनिया में, कभी भी द्वारा हो, मतलब जो आप लोग पैसी वास पढ़ते हैं, वह यहां पर देखे हांथी ने केला खाया अब आप कहेंगे सजी यहां पर भी एक अदूरा काम है कर्म वाच्च लखे लेजिए कर्म वाच्च क्या हो जाएगा कर्म वाच्च में इसका रूप क्या हो जाएगा चले बदाए इसका अंसर क्या हो जाएगा आप कहेंगे कि सर आंती ने के लगाए इसको कर्मवच में पर्वरतन करना है तो यहां पर दौरा सब्द लगा है ना आपसन आपसन आपसे नमर आगे वड़ी कोछना आप सिखला पूछा गया और आपसे यहां पर दिया गया है कि उस सई विकलब का चैन करें जो बताता है कि किरिया भूतकाल से सुरू होकर अभी अभी समापत होई है भूतकाल में सुरू होई थी और अभी अभी क्या होई समापत होई है मतलब ये होता है अभी अभी मतलब होता है आसन ने क्या होता है आसन ने भूतकाल पच्छी उस पानी पीया जाता है याद रहते द्वारा हो गया करता वाक्य में अब मताईबेगा वह काम नहीं करता है वाकि में अब्बे बताना है अब्बे क्या होता है जिसमें क्या परिवर्तन ना हो किसी प्रकार का हना वो होता है अब्बे होता है चले तो यहाँ पर देखेंगे आप कहेंगे सर यहाँ पर देखा जाए तो वहा काम का नहीं है तो यहाँ पर एक सब्द आपका इस्ट्राद सब्द आ गया है नहीं वहा काम नहीं करता वहा काम नहीं करता वहा काम करता यह भी कह सकते हैं थोड़ी देर के लिए हमने बोल दें कि सर वहा काम करता है आप कहेंगे सही है वहा काम नहीं करता है बस वहा सरस्टी होजगा नहीं जो नहीं सब्द दिया है यह हो गया है' अब्वे हो गया है ठीक है ना केलियर है तो चरिए अगडर पॉइंट से कहा है यहां पर देखें दूसरा कोशन कि आज दिनमर वर्षा होती रही कौन सा आप्वेगा दिया गया है चले कहा है आज दिनमर वर्शा होती रहे हुँरेखान की सब्द का सही अपका अब्व 돼 खबी दिन में से कौन सा हो जाएगा हमने कहा कि सर आज वर्सा होती रही ये भी हम लोग कह सकते थे लेकिन दिन भर सब्द लगाने से थोड़ा सवाकि अच्छा लग गया लेकिन इसको अगर हटा भी लिया जाए तो कोई समस्या नहीं है कि आज दिन भर वर्षा होती रही अगर हम याप ले आज वर्षा होती रही ये विसंटिंस ही लग रहा है बस थोड़ा सचने लगेगा जैसे खाना खा रहे हैं और खाने में अगर अचार ना मिले ये समझेगे ये जो आपके अब्वे होते हैं ये अचार का काम करते हैं कि ख क्रिया बी सेशन अभिए है त Alrighty, यहां पर आपका राइट होजएगा, अनेमरिसका बन जाएगा, नोट कर लीजएगा, ठीक है ना, किलेर है, तो चलिए, अगरा कॉशन यहां पर आपसे दिया गया है, और आपसे कह रहा है, कह रहा है, निम्लिखित में से कौन सा क्रिया बी स सब्सक्राइब नहीं हो ठीक है तो आप कहेंगे सब्सक्राइब पर पूछा गया और आप से यह आपका दीआ गया है बारिष बहुत ज्यादा हो रही है इस वाकिमी ज्यादा सब्सक्राइब करका है क्या हुट ये कुछ भी कहे तो समझो वह क्या होता है यह ही यह होता है इसका अंसर। तो आप से कह रहा है राधा से स्कूटी चला रही है आपको भावाच में कनवर्ट कर दीजेगा क्या हो सकता है भावच में क्या राधा से स्कूटी चलाई जाती है हाना लगवागा अंसर आपको यहीं मिल गया है अगरा कुछ ना आपसे क्या कहरा है देखेगा कहरा है किन्यम्न में से कौन सा विकल्प पर काल वाचग करिया भी सिप्स का नहीं है इसको आपको देखना पड़ेगा यही आपसे Excamp करवाता है तो भईया यहाँ पर दिखा लिया है आज तक दिया है बहुधा दिया है बाहर भीतर दिया है और प्रतिवर्स दिया है अब आप यह बताएए कि काल वाचक क्रिया भी सेशन आपका कौन सा नहीं है आप कहेंगे आज तक जो आपका दिया है इसमें आज तक समझ में आ रहा है कि बाहर भीतर में कोई समय ऐसा तो आपका दिया नहीं गया है यादर कि काल वाचक में क्या होते हैं जैसे क्या होता है आज कल तुरंत पीछे पहले अब जब तब कभी कभी अब हना कब से जब से अभी तग तब ही आज कल ये सब्द होते हैं तो आपके हमेशा होते हैं अब तो आपको मतलब क्या है कि केवल इतना है तो आपके इप परिपान penband के बात हो रहे हैं यहां पर अंसर आपको पूछा गया है और आप से यहां पर क्या कह रहा है तो आप कहेंगे सर तेज गती क्या है हमने बताया कि बारिश तेज हो रहे हैं घोड़ा तेज दोड़ रहा है हना तो यहाँ पर देखा जा क्या इस थान आपका हो नहीं सकता है हना यहाँ पर देखे काल का बाद तो कहीं नहीं रहा है हना ओ तेज गति दिया गया है तो आप कहेंगे सरॉप्शन भी हो जगा परिमाड वाचक किरियावी सिप्शन अब देखे जब यहांपर देया है मैं रोज पढ़ता हुँ तो यह रोज क्या सब्दा का है तो आप कहें कि रोज सब्द है क्या यहांपर अगला कुछ ना आप से कह रहा है क्या यहाँ पर दिया गया है किरिया विसेशन के कितने भेद होते हैं चले बार बार आ रहा है सब्दना किरिया विसेशन के कितने भेद होते हैं यह आपको बताना है किरिया विसेशन के कितने भेद होते हैं चले तो आप कहेंगे सर किरिया विसेशन के भेद होते हैं चार कितने होते हैं चार तो आप सम और इसका। इंप। उनां के आपगे कितने होते हैं तो आप कहेंग yhtी सवांता चार बेदर होते हैं और इन चार-बेदों में एक तो स सरीवांचकिया होजता है दूसरा यE a pakt तो आप कहेंगे स्थानोर्जकशबुत git होज़यागा चौथा क्या होता है यहां पर होज делает है यहां पर परिमाड हो जागा क्या है उसका किन पूनलर्प पूंच है न याद रहेगा चलिए यहां पर दोस्तों आगे बड़ी एक वश्चण आप सी पूछा घया है क्या कहरा है देखेंगा कि गाफन नास्ता बनाती समें कॉम सी क्रिया विसेशन है तो चलिए यहां पर बताना है हमने कहा देखो यहां पर दिया है सुबह सब्दाप से दिया गया है और जब सुबह दिया है तो आपको बताइए सुबह क्या होता है क्या रीत में लाएंगे क्या परिमाड में लाएंगे क्या इस्थान में लाएंगे आप क कि रात को अचानक वर्षा होने लगी किरिया विसिशन का भीद बताना है रात को अचानक वर्षा होने लगी हमने का सर रात को अचानक वर्षा होने लगी दिन हो या रात हो जब रात दिया है तो क्या परिमाड हो जाएगा क्या नहीं होगा क्या इस्थान बता रहा है नहीं बता रहा है हमने का जब भी बिल्कुल आपको हिंदी ना है तो बस यह देखा कर यह option में थोड़ा सा दिमाद तो आपका जाएगा ही जाएगा अब यहाँ पर रीत को नहीं बता रहा है कि अधरात को अचानक हो रही है लेकिन बहुत दीरे हो सब्द किरिया की विसिस्ता बताए उसे क्या कहते हैं जो सब्द किरिया की विसिस्ता बताते हैं उन्हें कहा क्या जाता है दोस्तों यह बताना है तो जब किरिया की कोई विसिस्ता बताने लगे तो हमने का जैसे संग्या की विसिस्ता बताते तो विसिशन हो जाता था जब तो किरिया की विस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् यहां पर देखा जाए तो आप कंसर क्या हो जएगा आप केंगे सजी यहां पर देखा जाए प्राचीन दिया है यहां पर मोटा दिया है यहां पर गरीब दिया है और और दिया है अब और सब अगर आप नाम रख लेते हैं तो और को क्या कहिए सकते हैं और को आप कुछ नही बताना है इस कंसर्स क्या हो जाएगा समान अदिकरन दिया और врем प्रति दिन सूर्य नमस्कार करना चाहिए प्रति दिन जो आपका है उसमें अंडर लाइन लगे हैं तो बस यह बताएं प्रति दिन जो आपका दिया गया है इसमें से आपका सब्द ये है क्या यह क्या सब्द आपका है हमें प्रति दिन सूर्य नमस्कार करना चाहिए तो हमने का हमें सूर्य नमस्कार करना चाहिए यह भी बन सकता था लेकिन प्रति दिन सब्द जो आपका आगया यह हो गया अब बुरा भला कहा लेकिन क्या यहां पर जो सब्द होगा लेकिन होगा लेकिन वह अच्छा बना रहा तो यह क्या है लेकिन सब्द आपको जोड़ रहा है किसको जोड़ रहा है यह समुच्य बुद्ध को बता रहा है कि सब्द ने उसे बुरा भला कहा लेकिन वह अच्छा बना तो यह क्या है दोनों sentence को जोड रहा है ठीके नहीं कोशन आपके कड गए हैं यहाँ पर देखे अगला कोशन देआ गया है कि सीता के आगे रमा खड़ी है रेखांकिर सब्दों के अब्वे भेद बताना है तो यह जो आगे सब्द लगा है ना आगे सब्द लगा है तो सीता के आगे किसके आगे तो सीता के आगे है कौन रमा है तो यह सीता और रमा के बीच जो आपका आगे है यह का संबंध बुधक अगला question यहाप आप से दिया गया और आप से कह रहा है कि जिन सब्दों में link वच्छन, कारकात के कारण कोई परिवर्थन नहीं होता उसे क्या कहते हैं यह direct पर कमेंट चोन कर सभी लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा ओफ लाइन देख रहे हैं तो भी आफ लाइन भी वीडियो को लाइक कर दीजेगा ठीक है ना फिर इसके बाद यहां पर समझे चले देखो हमने का आप यह जिन सब्दों में लिंग वचन कारकाद की कारण को हो जाएंगे और यह आविकारी भी होते हैं अगला कैम आपका आगया है जो की नया टॉपिक है उफसर्ग बताना है उपसर्ग जो आपका है नया प्रतिया हो न चाहिए जब भी कभी उसको तोड़ो तो तोड़ने में एक सब्ध जो मूल शब्द होता हुँ शुद्ध निकलेगा जैसे एक सब्द निकली है यह सब्द जो निकलेगा। ठीक है ना तो यहाँ पर आप कहेंगे सर जी इसमें जो प्रती आया है क्या है यह उपसर हो जाएगा अगला कोशना आप से यहाँ पर दिया गया है क्या रहे है पराजय में उपसर आपका क्या है तो हमने कहा इसका सुद्ध सब्ध पहले क्या निकालो सबसे पहले सुद्ध सबसे आसान होता है आपको यह पता है कि नहीं इसका मुल सब्सक्राइब क्या आपका सुद्स सब्सक्राइब निकाल लेजिए बच्चे जितना बच्चेज़ वही अपका अंसर हो जाएगा एक अगर इसमें से अंधातर कोई पतलब नहीं होगा तो आपके इंसर अंधन चर आपका निकलेगा अनुधन चर चर का मतलब आपका निकलेगा तो अन हो जएगा उपसर ए नंबर आगे बड़ी कोशना आप से गलाप कुछा गया और आप से यहां पर दिया गया है संयोग सब्द में उपसर और मूल सब्द ब यह वाला समधन योग योग का अर्थ भी हो गया अंसर भी आपको मिल गया और नंबर भी आपको मिल गये है आगे बड़ी कोशना आप से गलाप पूछा गया है और आप से कह रहा है अडिक सब्द में कौन सा प्रियुक्त किया गया है क्या प्रियुक्त किया गया है उपसर जरो इसमें नहीं है आपके इसमें पुणर जनम में समय देखा जाए पुणर जनम हाना पुणर जनम निकलेगा तो इसमें आपका निकल आएगा भी या पुना है यहाँ पर दिखा जाए बीवाले में तो आप कहेंगे कुछ सब्द आपका निकल कर आजाएगा आज जीवन में जीवन मुल सब्द होगा तो आ निकल कर आएगा लेकिन दिखावा सब्द में यहाँ पर क्या निकाल देंगे और आप से कह rhाए है कि संगम हना कहा दिया है संगम, समध, संसेकार संयुक्त, आद इस सब्दों में जो उफसर्ग आपका है उन में से क्या है यहाँ पर उफसर्ग बनेगा उन में से राइट क्या हो सकता है तो आप कहेंगे सजी इसमें सम सब्द निकल के आ रहा है सभी में बस एकई सुनाई दे रहा है सम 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 तो आप कहेंगे सजी सिम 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 खुल जा सिम सिम याद रिखे इसका अंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सम हो जाएगा जो की अंसर बनेगा ए नंबर हो जाएगा ठेके न अगरा कॉर्शन यह आपर आप से दिया गया है और आप से कह रहा है कि अप उपसर्ग दिये गए विकल्पों में से किस के साथ प्रिक्त हो सकता है मतलब यह जो अप उपसर्ग है इसको किसके साथ उपसर्ग करेंगे अप जय क्या मतलब होता है क्यों यह उपसर्ग मतलब होता है सब्द के आगे अब यहाँ पर अप लगाएंगे तो अप जय तो मतलब नहीं होगा अपराम बनेगा नहीं, लेकिन अपमान सब्द जरूर हो जएगा, हाई स्कूल में इसी तरह पूछे आते हैं, कि अप से बताए दीजे, दो-तीन सब्द बतादीजे, अप उपसर्ग से दो सब्द बना देना है, अपमान हो जएगा, हाना, तो आप कहेंगे, अपमान वियाला सब्द करेंगे, हमने का उफसर्ग और प्रत्य दोनों सब्दांद से हैं, अप कंसर हो गया, सी नंबर, किलेर हो गया है, आईए निस्ट पॉइंट में जो कि निस्ट आप का गया, प्रत्य से जुड़े है, हम जादा जादा कोसर नहीं ले रहे हैं, आप समझ सकते हैं कि ए से पांच कोर्षन पढ़ाते हैं हर एक टॉपिक में बस वही राम बाणक इसलिए हम आपको बताया कि इस लिज लंबे नहीं है इसी स्रीज में सम्मिलना है कहारा है कौन सब्द आपका प्रत्य से नहीं बना है वही प्रिक्रिया जैसे हमने उपसर्ण में पढ़ा था कि एक समूल सब्द पहले होगा और इस्टरा सब्द जो आपको बचेगा वह आपका लास्ट में बचेगा तो देखो यहां पर कहेंगे सजी सिस्या दिया है सिस्य निकाल दीजे यहां पर बड़ा निकलाएगा सेर निकला है यहां पर दया मैं दिया गया है हना दया और मैं निकल परी कोई मतलब है तो आपका होता है तो आप कहेंगे परीक्त क्या है अंसर आने हो गया है यहां पर देता है रहा है यहां पर इसका प्रत्यक्त होता है यह अ turtle लाश्ट में आपर 1फ कैसे व्यख्यानिक दिया है विज्यान धनीक बनेगा तो आलेज क्या हो गया है आपसे दिये हैं कि लिखावत में प्रत्य क्या है रिकाünden इस चेलिएं चेल इस्वत ओकर वथ और आलना क्या वने गा आवट और लिखावट यहां पर देखे, आपका जो अंसर है, वो आपका D हो जगा, आवट इसका अंसर राइट हो जगा, यहां पर आगे बड़ी कोशन आप से इलाप उच्छा गया है, और आप से यहां पर कहरा है, दिया गया है, विया क्या कहरा है, निम्ड में से कौन सब्द आपका प्रत्य से नहीं बना है दोस्तों यहां पर जवाब देना है हमने का सर यहां पर देखो लालिमा दिया गया है यहां पर टुकडी दिया गया है आपके लालिमा इमा सब्द निकलेगा टुकडी में भी आपका बड़ी निकलेगा सतिमान में मान निकलेगा लेकिन सफल में क्या निकल सकता शफल में कुछ नहीं अपर दिखे अंसर क्या होजिए का है निर्मित है याद रिक्टेंगा अब कहिए मिल इसका मूल सब्ध होजएगा और आप लिए mniej-new नमर होजएगा ठीके ना और आगे बड़ी कोशनाम सिगला पूछा गया और आपसे कह रहा है किसे बुलकड सब्द में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है दोस्तों यहां पर देखे बुलकड हना आप कहेंगे जैसे घुमकड जैसे पियकड जैसे फकड जैसे भुकड जैसे लकड इन सब में प्रत्य होता है अकड क्या होता है अंसर बनेगा आपका सिनमर हो जाएगा ठेके ना किलियर हो गया है आई ए नेस टोपिक पर आगया है आपका संदी आगया है देखे हर टोपिक से बहुत इकम कोशन आपको करा रहें लेकिन जितने करा रहें इसको रट्टा मालीजेगा कोश बिच में देखना जाता है यहां पर आपको बड़ा A होगा यहां पर बड़ा अपका होगा तो यह होता है आपका देरगर संधी होता है तो एक होगी है क्या हो जाएगा प्राइबा, इसलिह और आधफरी और यह मेसं वहें। स्वीरस binnenजानेशने यू की स्टुने टरूजमनेशने में dus इनीधक, आधफरी सब्सक्राइब स्थात्याईबि आधर से प्रद्जी होतकिं बर सुप्सक्राइबा, उससार सेM मिल जाएगी कहीं नहीं तुम मिलेगी नहीं ठीक है न तो यह को मातरा कि मिलेगी और ओओ की मातरा मिलेगी यह दो ही मातरा इसमें और कुछ नहीं मिलेगा तो अपनी कॉपी में बुल लिए कि वरधी में क्या होता बस मात्रा देखना की बीच में मात्रा काहिकी लगी है ठीक है अगला कोशन देखेगा यहां पर कहिएगा क्या निम्ड में से कौन सब्दा प्रत्य से बना हुआ है प्रत्य से बना है आपसे अगला कोशन आप आपसे देगा और आपसे कह रहा है महुच्छो का संधीट बताना है उम्हीं देख़े इस पॉइंट को आपने समझ लेया है तो यह देखी मात्रा हम निकारना है मात्रा कौन सी है बस मात्रा को देखना होता है संधी में एक सेकिंड भी नहीं समय लगेग चलिए ओ की मात्रा होती किसमें है आप केंगे सर ओ की मात्रा तो गुन संदी में होती है किसमें होती है गुन संदी में होती है और यहाँ पर देखा जाए तो गुन संदी के रूल के कॉर्डिंग यहाँ पर बनेगा कान महाधनुत्सो क्या बनेगा महाधनुत्सो और था तीस सब्सक्राइब होसद का संधी है कूण सी आपको सबसे पहले पता होने चि々ंदी है कौनता बातमी मिली जाएंगे इसको तोड़ने में मातरा है यह कौन सी मातरा है यह आउओकी इनम्बरे राइट हो जाएगा दोस्तों याद रखेगा किलियर हो गया है आगे बड़ी कोशनाव सिला पूछा गया है और आप से कह रहा है स्वर संदी में किसका मेल होता है जब हम लोग स्वर संदी पढ़ रहे होते हैं तो स्वर संदी में स्वरों का ही मेल होता है किसका स् कि विशर्ग संदी में विशर्ग का मेल होता है लेकिन क्या होता है बेंजन में क्या होता है बेंजन गीत धन अंजली और अंजली इस प्रकास से सुद्ध लिखते हैं भईया अंजली आपका इस प्रकास से सुद्ध लिखेंगे तो अंसर्थ यहीं से मिल गया है अब ये बताई इसमें संदी कौनी है तो हमने का मात्रा देखिए बीच दोनों सब्दों को जोड़ने वाले में मात्रा कौन सी है आप केंगे सजी मात्रा तो ये दिख रही है अब ये मात्रा तो बड़ा की मात्रा है अब आप ये बताइए बड़ा की मातरा होती किस में है यो भी या बड़ा की जो मातरा होती हो किस में होती है आप केंगे सर बड़ा की मातरा होती ही दीरग में ये संदी क्या हो गई तो आप केंगे सर जी दीर जो संदी हो गई ना कोई मेहनत ना कुई सी प्रकार की मेहनत है अगला कोशिनाıldब का आगया है, आपका है कि खिलाओना सब्द का मूल सब्द बताना है। यहाप भी नंबर होजएगा है, और जैसे बीच callerना, उड़ाना यह सब्द आपके होते हैं। अगरा question आपस दिया गया है, कहा रहा है स्वागत में संद्विछेद करना है, स्वागत में संद्विछेद करना है, आप कहेंगे सर इसमें संदी कौन सी है, सबसे पहले हमने कहा कि यह नहीं देखना है, आपको सिर्फ देखना है कि इसमें संदी है क्या, हमने यहां पर option भी देखना है कि आपस्यों में देखना है आप सीर्च देखी कि आपका है कि अप में पहरेंगे हमने का भटाया था है कि रूल के। गहले है रूल nellòng उसर्थी लँयक के स्था ग 28ábां सूर ठिर ल foram घुब जों सूर अज़ते इया जो same true same सब्द हैं यह तो बिंजन में मिल जाएंगे हना आपके बिसर्ग में हो जाता जिसे रामायड होता है तो रामधन अयान हो जाता रामायड वो तोड़ने में लेकिन कभी भी स्वरसंदी में ऐसा नहीं होता है जो सब्द आपका दिया है उसको तोड़ के आपको प्लस चोटा बरावर बड़ा हमने यह भी पढ़ा रखा यहां पर चोटी बरावर क्या हो गया यह वह भी हमने पढ़ा दिया है लेकिन जब हम आपको बेटर तरीके से सिर्फ आपको वह बताएंगी जितना जरूरी है यहां प्रणसर तो आपका हो गया यह नंबर अगला कोशन आप से दिया गया है और आप से कह रहा है कि दो या दो से अधिक अत्यंत समीप वर्डों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे कहते हैं क्या तो आपके सजी संधी कहत क्यों कि वर्णों का मेल हो रहा है तो यहां पर अंसर आपका डी हो जाएगा अगला कोशन आप से यहां पर दिया गया है यहां से काम तो बना नहीं है मतलब एक तो काम हो गया दूसरा काम हमें डूड़ना है धर्म धन आत्मा धर्म धन आत्मा देखिए आपस मन गया है आपका बी नमबर आगे बड़ी कोशन आप से गला पकुछा गया और आपसे यहां पर दिया गया है इनमें कौन सा विकल्प आसंगत दिया गया है दोस्त होता है हमने का यह बहुत ही आसान होते हैं कैसे आसान होते हैं यहां पर देखिए अगर यह आधा अचर होता है तो इसके नीचे हलंत लगी होती है और अगर इसमें से हलंत लगी है तो यहां पर छोटा की मातरा दी गई होगी और इसको अगर पूरा अचर बनाना है तो यह answer लगा, यह answer कौन D number, क्योंकि यहां पर जब A निकला है, इसका मतलब अड़ा ही होगा के नहीं होगा, पूरा तो होई नहीं सकता है, तो यहां पर आप कहेंगे, answer यहां पर बने कौन सा आपका D number हो जेगा, अब इसको देखना है, तो आप लग दे सकते हैं, कैसे, इसको हो गया, यहां पर देखेंगे, तो यह जो नीचे लगा हुआ है, का धन सा वाला, का धन सावाला, उसके को बनेगा, तो यहां पर आगे सब्सक्राइब है यहां पर दोस्तों देखा जाए संदी कौन सी है मातरा है बड़ी की मातरा है और बड़ी दीर रसॉर्ण संदी हो जाएगी क्या हो जाएगा आपको तोड़ने में सुधन उक्ति आ रहा है क्या रहा है सुधन उक्ति मतलब सुंदर उक्ति अर्था सुंदर कथन यह भी कहेंगे ना अब यह बताइए इसमें संधी क्या है सबसे पहले हम आगे ने पढ़ाएंगे पहले आप बताइए कि यह संदी आपकी है कौन सी बताए, मात्रा पर चूटा की मात्र कैसे निकलेगा, सू धन उक्ति छोटा उ प्लस छोटा उ बराबर बड़ाउ हो जाएगा तो सू धन उक्ति जोकी आपसन नमर कौन है यहाँ पर अंसर आपका लगभख सभी कर साई ए नमर आपका हो जाएगा अगरा कोशन यहाँ पर बताईएगा कोशन आप से कह रहा है क्यारत सदायो में संदी कौन सी है चलिए अब इसको बता दीजी तो हम समझ जाएंगे कि आपको हमने जो संदीयां पढ़ाया है आपको कुछ तो समझ में आही गया होगा है ना हमने अगर संदीयां पढ़ाया है तो कुछ तो समझ में आ गया होगा अब आप कहेंगे सजी यहां पर आए की मात्रा है और आए की मात्रा होती किसमें है तो आप कहेंगे आए की मात्रा होती है ब्रद्धिमें किसमें होती है आए की मात्रा होती है आए की मात्रा औ की मात्रा यह ब्रद्धिमें होती है तो आप कहेंगे सजी सदाधन आयो क्या यहां पर आपको कौन है यहां पर अपने वीडियो देख लिएगा और बेतर त्रीके से समझ में आ जाएंगे यहां पर देखिए अगला कोशन आप गया है जूकि आपकी नए टॉपिक में आ गये हैं आपकी समास में आ गये हैं किसमें समास क्या है सदभावना में समास क्या है अब देखिए समास को पढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं चार चीजें वह आपको याद रहेंगी तो हो सकता है कि आपको कोशन देखना न पड़े अंसर आ जाए बिना देखे अंसर आ जाएगा देखिए हमने का समास में सबसे इस हो गया बहुवरी चमास जो कि बिसेस हिरत हो भगवान का नाम हो रांचास का नाम हो विदत कोई नाम हो वह होता है आप मिलेगा तो देखते हैं एक टोट है जो सब्द भी होता है तो भी कर्मधारे समास में यहां पर होता है ठीक है बीस्मितामा ने आजीवन साधी ना करने का प्रणा लिया दोस्तो आजीवन सब्द जो दिया गया है आजीवन सब्द जो दिया है इसमें है क्या हमने का इसमें लगा है उपसर्ग और जिस सब्द में पहला सब्द ही उपसर्ग निकल जाए तो ब्रह्मान्ड में कोई भी ऐसा सब्द मिले का समास बताना है देश भक्ति अब इसको देखो आपको ऐसे तो नहीं समझ में आगा है लेकिन इसको तोड़ने में दिखा जाए देश के लिए भक्ति क्या होज़ेगा देश के लिए भक्ति अब देश के लिए भक्ति है तो आप कहेंगे दिखिए हम क्या है अपना सर्वस् अर्था तिसमें संपर्दान होगा देष के लिए के लिए सब्सक्राइब एपका D हो जेगा अब Verए बिग्रा की द्रस्टि से borship में कौं से अनुचित आपका इन में ज्वाप का है वो कौन सा है यहाँ पर जवाब देना है तो चलिए यहाँ पर जवाब देख लेते हैं हमने का सर जी वन मिवास वनवास हो गया देश पर निकाला देश पर निकाला क्या बन रहा है नहीं निकाल रहे हैं अलग कर रहे हैं और अलग कर रहे हैं तो से सब्ध होता है देश से निकाला होता है क्या देश से निकाला होता है हना ये गड़वड़ी हो गई आपके बिम्बर में चंद्र का प्रिकास, चंद्र प्रिकास जल की धारा, जल धारा ये सभी तत्पूर समास हैं लेकिन ये जो आपका गड़वड है अगरा कोशनास से यहां पर दिया गया है आप से कह रहा है समासिक पद को जोड़ना कहलाता है समासिक पद जो होते हैं समसिक पद जिसे बुलते हैं क्या बुलते हैं समसिक बड़ा सा कर लिजेगा समसिक पद को तोड़ना यहां पर तोड़ना लिखा है और सामसिक पद को तोड़ दिया जाए तो यह समास विग्रा होता है यहाँ पर अंसर बनेगा आपका सी नमबर नेश कोशन आपसे दिया गया है कि रसोई घर में समास क्या है रसोई घर तो आपके रसोई के लिए घर है ना खाना बनाने के लिए घर है तो यहाँ पर आगया क लिए और जिस समास में आपका निकला ऐकारक, वो कारक हो जायएंहाँ तदत्परुष समास में आपस्ण मरब्का हो जाएगा B अगरा कुश्ट ने आपकर या आपश दिया गया है, कहरा है, कहरा है चक्रधर सब्दे के लिए सई अर्थ क्या है चक्रधर अर्थात यहां पर भगवान विश्णू को कहेंगे लेकिन चक्र है धर में जिसके यह कोगा नहीं यह गलत हो जाएगा अधर गलत हो जाएगा चक्र है घर में यह भी नहीं होगा चक्रधारन किया है जिसने अर्थात ओ नदियों का समूर होता है, क्या साथ नदियों का समूर होता है, या पर अपका D हो जाएगा नूर कर लीजिएगा, ठीक है ना, और यहां पर आगे बढ़े एक कोशन आपसे प्रिक लेटिर आपके कोशन यहाँ पर आ चुके हैं, मदलब आपका जो यह पॉइंट आपको था, ये भी point आपका complete होता है बांक अगर आपको और पढ़ने का मन हो तो आप बता दीजे नए कल की class में इसको हम लोग cover कर लेंगे कल की class में हिंदी में जो विराम चिन है आपकी लोकोपती आपकी हो गई है वो भी आपकी हो जाएंगी हाना तो आपके जिल्दी आपकी cover हो जाएंगे ठीक है नेन आ रही है तो बस आज की class नहीं रखते हैं ठीक है आज यह रखते हैं कल मिलेंगे हम लोग नए डिवीट नए प्रार पार्ट के साथ और ये स्रीज में देखिए आपके कितने हम पहुँच गए हैं स्रीज में कोशन कितने हैं हमने का लगभग 600 आपकी 15 कोशन आपके होंगे या साड़ी 600 कोशन होंगे मतलब यह हो सकता है कि कल आपका complete भी हो जाए कल यह complete भी हो जाएगा बचेंगे यहाँ पर आपकी रचनाएं क्या बचेंगे रचनाएं बचेंगे आपकी इसके बाद तो उसको भी हम लोग कबर करा देंगे बाकी रचनाएं हमने करा भी दिया है किलिए रहे सर जी टाइम नहीं है एकजाम में तो यहां हमने जितना पढ़ाया इसको पढ़ लीजे बाकि और भी सब्जेट पढ़ना है उनको भी दिन जे किताबों को भी ध्याम दीजे एकजाम के समय किताब है अगर आप नहीं करेंगे तो दिक्त हो जाएगा ठीक है ना कल आपको थोड़ा और करा देंगे सभी लोग तैयार हो तो एक बार बताइए इसको पढ़ा देते हैं वाकी बहुत जादा कोश्चन नहीं है आठ से दस कोश्चन है यह आपकी विरामचिट में है यहाँ पर फोकस यहां पर और देखिए यहां पर पूर्ण विराम तो आपका नहीं फोकस हमने का, सिंगल उद्धरन चिन होता है, डवल उद्धरन होता है, जब दवल उद्धरन लगाते हैं, किसी sentence को highlight करने के लिए करते हैं, तो यहाँ पर, जो एकल होता है, किसी व्यक्ति का जो उपनाम होता है, उस सिंगल इन्वर्टिट कामा में होता है यहाँ पर देखा जाए तो आप कंसर्षी हो जाएगा यह दोस्तो उद्धरन चिन है क्या है उद्धरन है वो भी कैसा दोहरा उद्धरन चिन है कैसा है दोहरा उद्धरन चिन आपका है याद रिखे यहाँ पर अगला कोशनापस दिया गया है कहारा है इन में से किस चिन का अर्थ आधा रुकना है क्या आधा रुकना है थोड़ा से रुकना है आपको और थोड़ा से रुकना है तो आप कहेंगे सर्ज अर्ध विराम अर्ध मतलब आधा अर्ध विराम मतलब आधा तो आधा हो गया कौन? ये भी नमबर अपका हो जाएगा लेकिन अगर आपसे कहने देते हैं कि सर जी ये क्या है तो आप कहेंगे अलप है क्या आधा मतलब अलग होता है अलप मतलब कम होता है तो आदर रिखे अल्प मतलब कम हो गया और आधा मतलब आधा हो गया तो आप कहेंगे सर ये होता है उपर वाला अल्प विराम और ये जो सब्द दिया है ये से बोलते हैं अर्ध विराम बोलते हैं ठीके ना इसको बोलते हैं संबोधन क्या बोलते हैं संबोधन यहां पर डै किया जाता है उसी क्या कहते हैं अगर समाप्त करना है हमने का जब समाप्त करना है वाकिको तो आप कहेंगे यह फून विराम यह यहां पर देखें आपसे पूंचेगा कि सर्जी यहां पर यह बताईए कि जैसे कि आपका उप विराम तो आपको मताई दिये थे चलिए यहां पर आईए आगले कोशन को यहां पर अच्छा विबरन में ऐसे बना दिया जाता है ऐसे बनाएंगे और इसके बाद ऐसे कर है आगे बड़े कोशनाव सिखला पूछा गया है और आपसे कह रहा है कि हिंदी में पूंड विराम बताईए अब पूंड विराम क्या बताएं भीया तो पता ही चल लगया ना कि यहां पर पूंड विराम कौन सा है आपका सी नम्मर है राइट हो जाएगा बांकि आप से आगे बड़े कोसम आप पच्षा गया और आपसे कह रहा है कि इस चिनो का बताएगा यह स्रजी क्या है तो बिलकौ प्रसनिवाचक लगए है और बांकि पूंड विराम तो आप जानते है इससे लगएगा अल्प विराम हमने का अल्प विराम अल्प क्या होता है थोड़ा रुकना होता है आप के अल्प विराम में सिर्फ कौमा लगा होता है और यहां पर योजक में क्या होता है अईसर डैस लगा होता है अगरा कोशन आपसे यहां पर दिया गया है नीचे बारा इसको क्या बोलेंगे? चलिए अगर नीचे बाले को आपने सही कर दिया हम समझें कि यह आपको समझ में आ गया है क्या बोलेंगे? आप कहेंगे सब्जी नीचे बारा सब्द लगा है ना इसो बोलते हैं विकल्प क्या बोलते हैं विकल्प बोलते हैं क्यों इसे बोलते हैं या तो ये कर दीजे या तो ये कर दीजे तो ये होता है विकल्प बोधक ये क्या है विकल्प आपका है यह आप आगे बड़ी कोशनाप से गला पूछा गया और आपसे कह रहा है ओ बहुत कठिन समय आया है परिच् सब्सक्राइब और आपको खुष्टी जरूर होई जब अच्छानक कोई बेखती आ गया और आपको सर्प्राइब दे दिया तो यहां पर अंसर क्या होजएगा आपका यह नमर होजएगा जब यहां पर इद का चांद होना यह अब तब होना अब यह कोशन मड़ा कनफ्यूज कर देता है कब जब यहां पर इद का चांद होना और गुदरी का लाल होना दोनों होता है तब लेकिन याद रहे कि इस कंसर्ट आपको देना है इद का चांद होना क्या होजा इद का चांद होना मतलब बहुत दिनों बात दिखाना अब यहां पर गुदड़ी का लाल होता है यह क्या होता है तो गुदड़ी का लाल मतलब होता है गरीब के घर गुड़वान का उत्पन हो होना कि ना एक Bridget आप मुछ के रहा है और सौजित क के रहा है वैं है क्या दोजित का दूज़का होना उसकर्थक्ष होता है निर्दोस होना क्या होना निर्दोस होना इसका ज्वाप्सन है आपका ए नंबर है राइट हो जाएगा जैसे कि आज काल के दौर में देखा जाना तो कोई नेता दोद का धुला नहीं है हाना यहां पर आप कंसर और पूछा गया और आप से कहा रहा है जिसकी लाठी तब भी नहीं मानेंगी नहीं पेपर लीक हुआ है क्योंकि लीक अगर नाम हो गया तो ना कट जाएगी कि नियाभकी सरकार में रहते विए पेपड लीक हो गया इसलिए देखो जिसकी लाठी उसकी बहस लुकोक्ती करते क्या होजब तो आप कंसर क्या बनेगा विनमर है कि लुकत इंव का सतलै क्या हो जाएगा निविट Julineu को आपको फुछ हुचा गया है कि कहा जाये कि ओष्ची स्च जोसंति की दुल्ण सा जायर एक राखे है इसमयरी बड़ेसी की तुल्ण गीदर धमकी मोहरे करत क्या होता है गीदर धमकी दिया गया है क्या दिया गया है गीदर धमकी लेकिन धमकी नहीं होगा यहाँ पर होता है सुद्ध होता है भबकी क्या होता है भबकी होता है गीदर भबकी आपको करना है गीदर भबकी क्या होता है दूर्त व्यक्ति फोतर रंगाश झियांग ठीक है आरोप लगाना मतलब होता है लगाना अगे बढ़ीницы अप से गला पूछा गया और आपकषी जिए गया है मोहारा अपना समान अर्थ ना देकर क्या करते हैं कैसे सब्सक्राइब पूँचा जा रहा है यहां पर अन्सर बनेगे कौनसा इनमरों विसेस कंसर है राइट हो जाएगा अरुजाम में तर्सम तद्भाव में क्या पुंच गया उसकी ठीउरी सी question निकाला गया ठीउरी पुंच गया था यहाँ पर दोस्तों आगे बढ़ते है क्वसज आप से लाप सिल आप Android पूछा गया और आप से कह रहा है यह रहा है एक पंख दो का जिस लोकोगतिकरत क्या होता है यह पंख दो का इसी चीज है कि आप अपने इस पेपर में तो बहुतै जयादा पूछा गया आपसे कहा होता है १ी के दिये जलाना नहीं से मतलब होता है खुशी मनाना मोहरे कर्थ क्या हो जएगा तो भया यहां पर देखा जाएं बहुत बुरी तरह से मारना हाना यहां पर देखें बुरी तरह मारना आप से मनेगा अपका सीनिंबर है यहां पर आगे बढ़ते हैं कोसना आप से गला पूछा गया और आप से दिया हैं सब जबाग दिखाना इस सब कुछ माटेंगे आप हमको ओड़ दो और आपने विया खोग ओट दिया भयंकर ओड़ दिया भारी बहुमत से विजय बने और इसके बाद आपको उल्लू बना दिया हना भी आपको कुछ नहीं मिला यह हो गया क्या लालच देकर उल्लू बनाना आपसमर आपका ए हो जाए आज कल के रिष्टे भी बड़े दूर की डोल सुहाने जैसे होते हैं हना ज्यादा दिन रुख जाओ तो यहां भी दिक्कत है होगी वहाँ पर तो यहां पर देखा जाए तो आपका अंसर क्या हो जाएगा आपका बी नमबर आगे बड़ यह कोशन आप से गला पूछा गय यहां पर आप से कह escuch that होता हे76 नफे उपन में से लॉकोखति करतन में से होता है का यांपर देखो किसी बात परcket करना नहीं होगा लोकोक्ति को पहँचानना है अब देखी वड़ी समस्य यहीं से आती है लोकोक्ति को पहँचानना यहाँ पर देखे इस कंसर में सिख्याव जगा लोकोक्ति को पहँचानना है अब बताए कौन संसर को हो सकता है अब ने कहा थोड़ा सा आपको प्रयास करेंगे कि आपको यह एक कोशन ऐसे ही मिल जाए बागी देखो हमने बताया 100% आपको पहँचान कर नहीं पाऊगे लेकिन यह है कि अगर ऐसा कोशन आता है तो 99% है आपको पहँचान कर लोगे अमने का जो मुहावरा होता है उसमें क्या होता है लास्ट मिन्ना होता है अमने का यह ट्रिक 99% काम करे है तो यह मुहारा होता है और जिसमें ना लगा हो तो आपका होता है क्या यहां पर आपका जुकी बचा है लोकोक्ति तो आपके इसमें भी ना दिया है इसमें भी ना दिया और इसमें भी ना दिया है यह हो गया है यहां पर आगे वड़ी कोशना आप से गला पूछा गया है कि मन चंगा तो कसोटी में गंगा मन चंगा तो कसोटी में गंगा इसका option में से क्या हो जाएगा वीडियो को भी like sir कर दीजिएगा जितने लोग यहाँ पर जुड़ गये हैं एक बार सभी लोग comment चोड़ कर वीडियो को भी like कर दीजिएगा ठीक है? चलिए सरंसर भी हो जाएगा यहां पर आगे बड़ यह कोशनाव से गला पूछा गया और आपसे दिया गया है कि इन तिलों में तेल नहीं मतलब क्या होता है तो वेस्ट देखा पहले दिया है आसा यहां आसा पूरी नहोंना दिये में तेल कम होना नहीं आप कहेंगे सरंसर आपका आसा पूरी नहोंना यहां पर आगे बड़ यह कोशनाव से गला पूछा गया और आपसे कह रहा है कि तिलांजली देना इस मोरे करती क्या होता है चलिए यह सब्द आपने सुना होगा तिलांजली देना यह क्या होता है तिलांजल देना क्या होता है मार देना जला देना त तिलांजली देना आपका जला देना ये भी आपका नहीं होता है ठीक है ना नास कर देना ये भी नहीं होता है यादरिकी इसका होता है त्याग देना नोट का लिजेगा नहीं इसमें गलबड़ी हो जाएगा आप सोचेंगे चिता में आग दे रहे हैं तिलांजली त्याग द यहां पर देखा जाए तो आप कंसर क्या बनेगा तो आप कहेंगे सजी यहां पर दिया है धाक के तीन पार इसमें तो आपका बनेगा नहीं लकीर का फकीर होना यह आपका बिल्कुर सही हो जाएगा यहां पर आप कहेंगे सरंसर अपकभी हो जाएगा लकीर का फकीर होना और आपका भी हो जाएगा जैसे कि पहले के समय में क्या होता था कि वह लड़का न लड़की लड़की को देखता था घर के जो बजुर्ग लोग थे अगर देखाते थे साधी के लिए तो जिस्ता वहीं सब कुछ हो जाता है मतलब सब कुछ होने के बाद भी आप रिष्टे टूड़ जाते हैं और सब कारण क्या है मोबाइल का है क्या होता है सब्च बाग दिखाना मतलब यहां पर यह कह सकते हैं इस अंसर क्या बनेगा जल्दी सब्च बाद दिखाना मतलब होता है बिलकुल सही है यहां पर देखा जाया तो आपका अंसर और अगया है निम में कर सकते हैं आपके नहीं कर सकते हैं डो में से आपको कोई एक नई कंसर बन जाएगा ऐका आपकी ते टयारी है तो ऐसे तुक्का मारने का यही कअ अच्छ तरीका होता है अन्दέ के हाथ बटेल ललग ना मंदलब 懈या यूग का न कूझ कुछ न कुछ महत्युपूर्ण वस्तु मिल गई तो यह अंधा तो अंधा सब्द आपका नहीं होगा ना कहरा है भाग से कोई वस्तु मिल जाना यहां पर देखें किसी आयोगी वेक्तिको महत्युपूर्ण वस्तु प्राप्त हो जाना अंधे के हाथ बटेड लगना प्रभाव इस्थापित करना आपका बी राइट हो जाएगा और इसके बाद आगे बढ़ते कोशना पूछा गया है और आपसे दिया गया है प्रिप्त लुचो पूरा करना है यही होता है ना कड़वा तो इसका मतलब है कि आपका जोंसर होगा उनमें से क्या हुजाईगा डिनमबर बिल्कुल सही है एक करेला दूजा नेम चड़ा आपसमरब का होज़ेगा डिनमबर एक तो करेला कड़वा होता ही है अब नेम की बात किया है इसका मतलब अगला कोशन आईएगा क्या रामू की तो ऐसी आदत हो गई कि गोदी में बैठकर डाढ़ी नोचे वाकि मे करते रहना नहीं है परेशां करना नहीं आपको अर्थ वताना है भालाई पर ही दुष्टता है मदल्या आपने तोड़ा सा छूट दे दिया तो यहां और आपने थोड़ा कब्राइब दिया कमको गलती मिलेगा याद रखेगा आपने ऐसे देखा होगा छोटे बच्चे जब होते ना अगर आप बैठा लें गोदी में तो भी वह पीर सांत नहीं बैठेगा कुछ ना कुछ करता ही रहेगा यहाँ पर देखे अगला कुछ नास दिया गया है कह रहा है कि कठिन काय में सफलता प्राप्त कर प्राप्त करना मतर होता है बोलते ना गड़ जीत लिया आज के समय में नौकरी पाना ये गड़ जीतनी के बराबर है कठिन कारे में सफलता पा लिया आपसे मुर्पका हो जगा सी निम्बर आगला क्वेसन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है औंधी खुपड़ी ल्टा मत यादर के सर न उल्टा कर दिये यहां पर आपको तरहना मत जो होता है मत जो बुद्धी है बोलता ही होता ह्ती Spitffen घुप खका घुर होता है उल्र कीसाल होता है यह कमणई आपसे को см是jr यहाँ पर भी नंबर हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों अगला पॉइंट आपसे कह रहा है यहाँ पर दिया गया है अईरा गयरा नत्थू खेरा इसका मतलब क्या होता है तो भया बुलते ना अईरा गयरा नत्थू खेरा हमसे कोई मतलब है नहीं है मतलब जो ब्यक्ति मामूल अर्थ छोड़ कर विसेस अर्थ की और संकेत करता है उसे क्या कहते हैं जब कोई अना जब कोई वाक्यान से अपना समान अर्थ छोड़ कर विसेस अर्थ की और संकेत करता है तो उसे कहते क्या है तो दोस्तों यहां पर नोट करेगा यह होता क्या यह थियूरी है और थियूरी बता दीजे अब एक आप बता दीजे अब एक बाफ बता है कौन चले नाम बड़े और कथन छोटे पत्थर की लकीर होना बल बतले अंधेरा कंगाली में चावल गीला अब बताइए क्या हो जाएगा हमने का सजी यहां पर जो अंसर बनेगा इन करेगी यह कभी भी हिंदी में हो या कहीं भी हो कभी न कभी मैथ में भी वह कोशन गड़बड हो जाता है उसको दूसरी तरीकी सोल करते हैं इसलिए हम आपको अमेंसा बचते हैं कि दुनिया में 100% की ट्रीक नहीं है ठीक है ना तो यहां पर याद रिखिए यह 99% के पैंगे क हमने का आपको सिर्फ क्या पता होना चाहिए रस में से सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि आपके रस कौन से हैं और आपकी इस्थाई भाव आपके कौन है ठीक है ना यहां पर आपके ही सजी जैसे आपका स्रंगार रस होता है इसके इस्थाई भाव बताते हुए चलेंग उत्सा होता है अच्छ अगर बताएगा कि हास रसक होता है क्या होता है क्या होता है और डिभस्त का आ क्सान्त होता है बस ये चीज़े आपको complete है तो ये टौफिक आपको complete हो जाएगा देखिए अगरा question आपके सामने आ गया है और आपसे कह रहा है कि जहां किसी हान के कारण question को समझे जहां किसी हान के कारण सोक भाव पस्तित होता है वहां किस रस की उत्पत्ति होती है चलिए जवाब देना है इसका जो अंसर बनेगा इन में से right क्या हो जाएगा चलिए जहां किसी हान के कारण सोक भाव पस्तित होता है वहां किस रस की उत्पत्ति होती है तो भईया ऐसी इस्तिति में क्या होता है खुसी तो मिलेगी नहीं आपको आपको मिलेगा बईया करुण रस हो जाएगा ठीक है ना के लिए लगया है कह रहा है करण रसके स्थाइब क्या होता है चलिए लाइक कर दिए को क्लास में कंजूसी नहीं करेगा आज की क्लास जो देखिए बिल्कुल बेहतरीन होने वाले हैं तो सब लोग वीडियो को लाइक कर आए तो आहिए को सबुछा है कि रसका सम्मंद किस धातू से मांना जाता कि रसका वघता रहता हैうん तो आप पूंचेजी राश का होता है। यहां पर यहां पर यहां पर तलवार दिया है नहीं कर रहा है ना यहां पर आपके रोंगटे को खड़ी कर देना वाला बात है अर्था यह वीर रसका है कि विभाव और संचारी भाव के सयोक से ही रसकी अवस्ता तक कोंचते हैं तो दो किमाटनी होजेगा कहेंगे सरजी कि स्थाई भाओं की संख्या 9 मानी जाती है याद रिखेगा और आगे बढ़े कोसना प्यूत ख्लाप उचा गया है और आपसे कह रहा है यहां पर इसको बताना है कि सरजी यहां पर जो रस है वो आपका कौन सरस हो सकता है इसमें जो रस है दोस्तों है क्या यह जो अंसर बनेगा वह आपका बी नंबर हो जाएगा यहां पर दोस्तों आगे बड़ी कोश्चन आप से लाप पूछा गया है और आप से यहां पर दिया गया दिखो हमने का कि कुछ आपको पॉइंट पढ़ना होता है हमने का यहां पर हिमाले जैसे यहां पर देखो सुतंत् ही यह आपका बी रसको करता है कुछ ना कुछ पॉइंट आपको मिलेंगे जितने भी उदारण होंगे देखो दिया है विसमें रसक इस्थाई भाव किसमें होता है हमने का सर्जी सांत रसक क्या होता है बता सकते हैं चलिए मालूम है लेकिन हमारा काम है कि आपको रटाते ह किरू किभल को कि सर आपने जो गुत आéger लेकिन बस वही तर ऑचे जो जा रहे थे हो जा रहा थे ह ह होता है कि हास होता है ठीक है न आ इस एक उसना आप से रहा रहा है तो आपको मेनते हैं हैं तो आप एक यह जब और भी यह होते हैं इसको रश्पति भी कहते हैं और अगर पुरुझे अद्भूत रस का आस्चर होता है तो हente किस स्थाइव भावव सूख होता है दोस्तो बताना है बेरी गुट बहुत अच्छे ती सुंदर दोस्तो यहाँ पर निम्ने में صिक लिए त्वाव सोक होता है वहां पर क्या होता है करुंडस होता है यहां पर आगे बड़े क्वस्ण आप से गला पूछा गया है करते अभिसेक पयोद हैं बलिहारी इस वेश की यह मात्र भूमितू सत्त ही सगुन मुर्त सर्वेश की इस चंद के प्रतिक चरण में कितनी मात्राइं दी गई ह चलिए यहां पर बताना है इस चंद में जो मात्राइं है वो आपके कितनी मात्राइं दी गई है यहां पर बताना है इसका जूँन राइट इन मेंसे क्या हो सकता है चलिए तो यहां पर देखा जाए कह रहा है करते अब इसे एक पयोध हैं बलिहारी इस वेस की मात्र भूमितु सत्त ही सगुन मुदती सर्वेस की यहां पर अनसर क्या हो जाएगा मतलत जरूरी नहीं कि पूरी पूरी आपको हो यहां पर देखे मात्रा लगाना शुरू करना है तो हakte का यहां पर क्या करना है सिंकल करना है सिंकल करना है द दवल हो जैएगा फिर इसके लाद करना है पीर सिंगल की आस कंसर हो जएगा इनमर 15 से 14 क्रम सा 28 ये अंसर आपका राइट हो जएगा तेकिन आप समें कुछ ना कुछ आप समें से दिया ही गया होगा यहाँ पर आगे बढ़ते कोशन आप सिक्छा आप कुछ आगया है और आप से कह रहा है यहाँ पर दिया है प्रिये पती वह मेरा प्यारा कहां है दुख जल निधी में डूबी का सहारा कहां है यहाँ पर च्छन्द है आपका कौन सा चंद है तो आप लगा इसमें से बस एक बात को या रख लेना हे कैसे याद रखनेना है कि यहाँ जैसे क्या होता है कि यहाँ पर चांद की बिंदी आपके आ जाती है हाना यह ऐसे आपकी बिंदी आ जाती है तो हम लोग इसको सिंगल मानते हैं अंकी बिंदी होती है डबल मानते हैं लेकिन यहां पर समझ्या क्या होती है जब यहां पर ये जिसे आधा दिया है तो ये आधा वाले में से ये पहले वाला चरड़बल हो जाता है ये रूल आप ठिवरी वाले में पढ़ लिजेगा क्लास खतम होने के बाद आपको समझ में आ जाएगा थियोरी वाले हमने पढ़ा दिया है यहां पर देखो दिया गया है आपसे question कहा रहा है कि दोहा के प्रथम चरण में कितनी मातरा होती हैं बड़ी समस्या होती है जब पेपर में बैठो हमने कहा कि दोहा को रटा मार लिजे कि पहले और तीसरे चरण में 13-13 मातरा होती है हमने क पहले हो तीसरे में 13-13 तो बस अंसर आपका मिल गया है अब बचा है दूसरा और चौथा तो 11-11 हो जाएगी तो यहाँ पर अंसर क्या बन जाएगा तो आपका जवाब हो जएगा आपका सिनमबर 13-13 मातरा है आपकी होती है ठीक है ना अगर यहाँ पर दोहा की नहीं सोलठा ह होता तो सोलठा विल्कुल उल्टा हो जाता ठीक है ना आगे बड़ी कोशन आप से पूछा गया और आपसे दिया गया है कि जो मातरिक समचंद है प्रतेक चलण में 16 मातरा हैं होती है उसे क्या कहते हैं आपको परेशान नहीं होना है छंद आपको यहीं आएगा ठीक है पर पर आपसे कह रहा है कि जो मातरिक समचंद है प्रतेक चलण में 16 मातरा है उसे कहते क्या है तो दोस्ते याद रिखी इस कंसर बनेगा कौन यहां पर आपका यह होजगा चौपाई होजगा लगबग हम तीन साल से देख रहे हैं तीन साल से जूवी रश्चंद लंकार आ रह पूछ जा रहा है इस तरह जो नहीं पूछ जा रहा था यहां पर आगे बड़ी कोशन आप सिकला पूछा गया है आपसे क्या कह रहा है कि जहां चंद में सभी चरण समान होते हैं उसे क्या कहते हैं जहां चंद में सभी चरण समान होते हैं तो आप कहेंगे जिब समान होते लगा दे तो आपको प्राया है जो अदिकांस होता है अधिकांस यह होगा यह फिर दो होते हैं है और किया होता है आपका यहाँ पर कुंड़ियों को स्दें होते हैं है लेकिन अनृसर आपको आपको लगाना है क्लियर हो गया है VIP काभ्य कार लिस सखाईक कारेश को सब्सक्रानां करना Green ठीके पैठ एक्जाम के तुलना अगर कर रहे हो ना तो रजाई लेलो वप्रके स्वझाओ जिस दिन पेपर हो जाए उस दिन जग जाना सफलता मिल जाएगी इसे प्रकार से पैठ के तुलना कर रहे हो आरो के तुलना नहीं कर रहे हो अब कल पेपर हुआ आरो एक्जाम का उसका भी तुलना कर लो तो थोड़ा सा आज से दस साल से पेपर हो रहे हैं उसकी तुलना कर लेते थोड़ा सा पेड़ एक्जाम की तुलना कर रहे हो बड़ा डर लगता है तो रजाई में जाईए सो जाईए राम से क्या समस्या है यह तो किताब खोलीजिए यूटूब बंद कर दीजिए क्यों यूटूब से पढ़ रहे हो ना यूटूब पढ़िए बंद कर दीजिए क्यों घुम रहे हो इदर उदर चलिए, कुंडलियां चंद कितने चरण होते हैं, हमने का कुंडलियों में चरण होते हैं, 6 कितने होते हैं, 6 चरण होते हैं, हमने का कुंडलियां बढ़ी आसान होती हैं, याद करना, कैसे, हमने का 6 चरण तो हमने आपर बना दिया, अब जब 6 चरण हमने बना दिया, तो इसम टूपई में भी छैहो स्टाटन उते हैं। चाहां करूए च přीक चेट्रण में कहनले होटे है। आप किया परनसर जुआ आपके बढ़े बढ़े कोशना आप से लाप पूछा गया और आप से यहां पर दिया गया है क्या रहे लेवल के बाहर आएगा तो उसमें हमारी गर्डंटी नहीं है वो तो आपके YouTube में सभी लोग हांथ जोड लेंगे, सभी ले कर देंगे, यहां तो कि पेड़ एक्जाम में कुमार गौरोसन ने भी हांथ जोड लिया था, कहरे तो भीया मैं यूपी पेड़ एक्जाम की या यूपी टवलसी के तयारी नहीं करा पाऊँगा, दुनिया में पेड़ लीक हो गया है, उसमें हमारी कोई गलती नहीं है, किने हमने पेड़ लीक कर दिया है, हना पेड़ सरा लाया, लेकिन इसके बाद पेड़ लीक हो गया है, तो इसमें हमारी कोई गरंटी नहीं है, ठीक है न, आपकी लीक हुआ है, तो आप धरन धरिये जाके, योगी तो उल्टा मतलब यह हो गया पहले और तीसरी में 11-11 और इसके बाद इसके दूसरे और चोथे में 13-13 हो जाती है तो इसके अंसर बनेगा आपका बी नमर आगे बड़ी एक कोशना आप सिकला पूछा गया है कि निजभासा उन्नत यह है सब उन्नत कैमूल बिन निजभासा ग दबल दबल और यहां पर पंदर यह पर 13 ना कहीं क्या होना चाहिए इसमें से कंव होना चाहिए कुछ ना कुछ About soon सिंगल है सिंगल है यहां पर डवल है और यहां पर आपका डवल हो जएगा फिर सिंगल हो जएगा फिर सिंगल हो जएगा फिर सिंगल हो जएगा फिर सिंगल हो जएगा फिर डवल हो जएगा दो तीरा तीरा आ गई हना तो इसका मतलब है कि यह क्या हो ज़ेगा आपका दोहा हो जाएगा क्या हो जा दोवाल वाले तो उसके पहले वाला डवन हो जाता है यह आपको चौपाई है या आपने पढ़ाई होगा मतल रगाने में टाइम बरबाद करना ही नहीं है कुछ चीज आपको इसे मिल जाएंगे अभी मिलेगा यहापर देखे अगला को सनाप से कह रहा है यहाँ पर पॉइंट आपका अगला आगया है और आप से कह रहा है अलंकार म मुदित मनोहर मानस देखा पंक्ती में रंकार कौन सा है चलिए बताएगा मुदित मनोहर मानस देखा इसमें से जो रंकार हो कौन सा है तो चलिए अब थोड़ा सा खतनाक टोपिक पर आ गए हैं यहाँ पर देखे कह रहा है मुदित मनोहर मानस देखा पंक्ती में रंकार क् सब्सक्राइब आप से यह पर दिया गया है और आप से कहा रहा है रगुत में राजायारा है इसमें यहां पर रहा दिया है इसमें भी रह दिया इसमें हो रही है तो हम लोग कहाएंगे सर इसमें क्या है अनप्रास लंकार है तो अंसर आपका बन जाये कौन ए नंबर इसका राइट हो जाएगा अगरा कोशना पुछा गया सब्दा लंकार मतरब कि जब किसी पंक्तिया कविता में सब्दों के कारण रमडीता आ जाती है वहाँ पर सब्दा तो यह जो आपका होता है क्या होता है तो आपका अर्था लंकार होता है क्या होता है अर्था लंकार आपका होता है अर्था लंकार हो जाएगा ठीक है न जैसे आपको उप्मा है रूपक है उत्प्रिच्छा है बत्रीक है अत्सियोंकते है दर्स्टांत है ब्रांती है संद तावर्ण की आवर्टी आवर्टी हो रही है उसका मतलब कोई न कोई और उप्सुन दिया होगा अनप्रास लंकार याद रिकिए इसका अंसर क्या होजगा एड़ा सलंकार अच्छा किसी को ये तो नहीं डौट होता है कभी कभी ऐसा तो नहीं लगता है कि सर मैं पहले ही भू भी लागर को मिले हैं एकर मिल जाए तो पढ़ादेगे बाकर प्रीवाइस एर के पेपर में आपको हड़ा atos यहां पर आपको हाड दो यहांत करके बहुत करके यहां पर जुन आना है वह verf आ लिकाल कुणते हैं की एक सब्सक्राइब इसे लीवे हुआँ यहां पर जो जाएगा सब्सक्राइब इसए आपका होता है सलेशलंकार, तो सलेशलंकार हम कहते हैं, जिस सवाक के आप पंग्त में, एक ही सब्ध, इसको नोट के लिएगा स्वर्टकट में याद रहेगा कि एक ही सब्द एक ही सब्द एक ही सब्द के अनेकर्थ होते हैं एक ही सब्द के अनेकर्थ होते हैं उसे कहते हैं क्या यहाँ पर सलेश कहते हैं यहाँ पर उपमा लंकार में क्या होता है जब उपमे में उपमान की समानता या तुलना की जाती है दूसरी वश्तु से वो होता है उपमालंकार होता है बाकि यमकलंकार में होता है सब्द क्या होता है सब्द होता है मतलब जब एक सब्द की आवरती हो सकता है वो सब्द एक बार हो यह वो सकता है दो बार हो या दो से अधिक बार हो लेकिन उन सभी सब्दों के जो अर्थ होंगे हर जगा अलग अलग ही निकलना चाहिए हर सब्द का अर्थ वहाँ पर अलग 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 निकलना चाहिए और उनका अर्थ भी भिन भिन होना चाहिए वहाँ पर होता है यह मकल समय काली गटा काणड गटा काली गटा काणड गटा इसमें से लंकार क्या हो दोस्तों यहां पर दिखा जाये हमने कहा कि इसमें क्या दिख रहा है आपको यहां दोस्तों आपका जो अंसर होगा इन में से क्या हो सकता है क्या कावर्ण की आबरती मिल रही है क्यों भया क्या कावर्ण की आबरती मिल रही है इसमें कि कावर्ण की आबरती मिल रही हो आपको तो आप केंगे नहीं सजी और कुछ दिख रहा है यहां पर देखे काली घटा का घमंड घटा हमने का सब्जी यहां पर घटा सब्द है और यहां पर क्या है घटा सब्द आपका दिया गया है तो इसका मतलब है कि हमने कहा था जब एक ही सब्द दिया हो और वो हो सकता है दो जगा भी आपका सब्द दिया हो और एक घटा ये आपके कमलते हैं जो मानसुन वाला आपका मौसम वाला घटा होता है सुन्दर मौसम वाला होता है उसको कहते हैं तो याद रिखे क्या होगा कि यमक लंकार में जो सब्द होते हैं वो आपके सेम टू सब्द लिखा होता है यहां भी होगा सेम यहां भी होगा हो सकता है और कहीं भी से आपका हो सकता था और मिल जाए लेकिन हर जगा के अर्थ आपके अलग-अलग मिलेंगे तब यह आपका होता है यमक कलंकार होता है किलियर है ना लेकिन अगर मान लो एक बार हम अगर यह बोल दें थोड़ी सिजवजिस्ती मान लेते हैं आप से मान लिया आप से मान लिया कि यहमक कलंकार यहां नहीं दिया होता तो हम लोग क्या करते एक मिनट के लिए मान लिया जा कि इसमें यहमक कलंकार नहीं होता तो हम लोग क्या करते यह आप लोग बताइए जल्दी से अगर यहमक कलंकार नहीं होता तो इसमें कौन से कारें लगा देते वेरी गुड आगे वड़ी कोशना आप सिखला पूछा गया है यहां पर दिया है मेरा मन अनंत कहां सुखपावे जैसे उड़ी जहाज को पंची फिर जहाज पर आवे कमल नयन को छाड सी महातम और देव को ध्यावे यहां पर कमल नयन में जो समास है वह आ सजी उतप्रेश्चा को तो हटा दी यहां से हना उतप्रेश्चा को तो हटा दीक है यहां हपर पर अंसर क्या कर दिया जाए चलिए बहुत अच्छे चरन कमल बंदो हरी राई तो चरन कमल में बीच में डैस नहीं लगा था used मतलब यहाँ पर यह हुआ कि कमल और नैन दोनों में से क्या हो रही है एक प्रकासे आभेद किया जा रहा है आभेद रही मतलब कोई अंतरना होते है भी करते हैं कि कमल नियन को कमल सूइकार किया गया है यहां परेड को हिक आपकर यह रूपन करह भता है यह समानधर्म होते हैं मैं आपका क्या होतला होती है यहां करो है आपर कोशन कि वैया जो घनी भूत पीड़ा थी मस्तक में इसमत सीचाई दुरदिन में आसू बनकर हुआ आज बरसने आई हम यह आपर लोग आप्शन को लेकर चलेंगे क्योंकि हमें मालूम है अंसर हमारे आँखों के सामने है दुनिया का सबसे सरल पेपर तो यही होता ह है कि जब आपके सामने अंसर भी हो और आपके सामने क्या हो सकता है लिखने वारे में तो समयशिया होती लेकिन इसमें क्या आपके सामने अंसर है जो घनी भूत पीड़ा थी मस्तक में इसमत सीचाई दूरदिन में आसूवेन बरसने आई हमने का ऑप्षन को उठाए अब प्रत्स करने से होती हैं जैसे आपने हमेशा एक उधर्ण पणा है चरण कमर本द नहीं तो प्रेक्टिस करेंगे तो इसके अर्थ निकलते हैं कई जैसे इसके दौर्थ में से एक पहला आर्थ होता है घनी भूत मतलब होता है मनुसरी के मन में कुछ समय तक जो आपकी इकठा पीड़ा होती उसको कहते है दूसरा अर्थ जो होता है घन मतलब बादल होता है तो बादलों से कुछ समय पर बादलों से समधित आपका होता है तो इसका मतला वे दुर दिन सब्दे के भी दो अर्थ निकल ले हैं यहाँ पर एक सब्दाया था दुर दिन दुर दिन सब्दे के भी अर्थ निकलेंगे हना पहला बुरे दिन के आपके होते हैं दुर दिन मतला दिन बहुत बुरा आपका गया है हना इसकी वाज़ से आपके आंसो बह रहे हैं दूसरा होता है बारिस होता है तो यहां पर एक सब्दे से यहां पर अर्थ निकल ल disturb ले हैं एक सब्दिया निकल ले हैं बांकि आपको बता दे सबसे आसान पॉईंटर कि जब आपको अधारण पढ़ते समें आपको ऐसे सब्द चार अच्छर वाले मिलने लगभग हाना और आपको कुछ ना समझ में आए तो इसका मतरा वो सलेश लंकार ही होता है क्योंकि आपको उस सब्दे के आर्थ नहीं मालूम है क्योंकि अगर आपका यमक होता तो पहंचान लेते आप अनफ्रास होता तो पहंचान लेते वक्रोप्त में भी थोड़ा बहुत पहंचान लेते लेकिन सलेश में निक पहंचानना बड़ा कठिन होता है क्योंकि इसमें एक सब्दैसा होता है जिसके अने कर्द होते है और आपको पता नहीं होता है तो जब आपको ना आ रहा हो और आपको confidence आधा बता रहा हो कि नहीं सर जी मैं क्या करूँ क्या ना करूँ तब आप सलेश लगा दीजेगा चले तो देखे हमने का सजीर रूपा कलंकार पर ध्यान दे क्या रूपा कलंकार में अगर ध्यान दे तो रूपाकलंकार में होता है एक उपमे और अदिस्योग तो आप लुग जानते हैं कि आपको बढ़ाच रहा के बात कर देगा इसमें वो भी ज्यादा कुछ खास नहीं दीख रहा है तो आपके सरंसर बनेगा आपका उपमालंकार अब उपमे और उपमान के यहाँ से तो आपने इस उदारण को हमेशा पढ़ा है वो आपको आसान लगता है अब यहाँ पर मनुसब्द आपको मिलेगा ठीके मानुसब्द नहीं होगा तो आपको मनुसब्द मिलेगा मनुसब्द आपको मिलेगा यहाँ पर दोस्तों जैसे मुख मानुचंद्र है हमने कहा एक उदारा छोटा से देते हैं हम छोटा से इतना वड़ा नहीं देंगे हमने कहा मुख मानुचंद्र हो मुख मानुचंद्र हो मुख मानुचंद्र हो हना हमने का मुख आपके पास है चंद्र दूर है जब यहाँ पर उपमे और उपमान में दूर की बात होती है हमेशा वहाँ पर क्या होता है आपका यहाँ पर हो जाएगा रूपा का बाकि रूपा को जाएगा लेकिन अगर मानो सब्द लिया गया है अब यहाँ पर मानो सब्द लिया है तो इसका मतलब है कि आप गरबड़ी हो रही है यहाँ पर माना जा रहा है संभावना की जा रह है तब यहां पर हो गया लेकिन अगर यह सब्धा नहीं होता मुख चंद होता मुख चंद तब आप कहते सर इसमें रूपक लंकार है चले प्रस्न चिन्दों में उठी है क्या भागे सागर की हिलोरें यहां पर अंसर होगा क्या सिर्फ और सिर्फ क्या दिया है प्रस्न चिन्दों में मतलब यहां पर भागे सागर की हिलोरें इतना कोशन आपका है इसका और इसी से अंसर निकालना है चले बताए क्या हो भाग गे सागर की हिलोरे इसमें अलंकार कौन सा है तो दोस्तों हमने कहा है यमक अलंकार तो होगा नहीं यहां से हटा दीजे इसको अनप्रास अलंकार हटा दीजे यहां से अब या तो उपमालंकार होगा या तो रूपा कलंकार होगा हना हमने का भाग गे और सागर भाग गे आपके पास है सागर दूरी की बात है बहिया जब आपका उपमे और उपमान पास में हो हना मतलब दूरों के जिसे क्या है भाग आपके पास में है और भाग क्या हो जगा उपमे इसे का जाता है उपमे जो आपके पास है जो आपके पास होती है चीज उसे बोलते है उपमे कहते हैं जो दूर होती है जो दूर होती है उसको बोलते है उपमान क्या बोलते है उपमान उसको नोट कर लिए अपनी कौपी में जो दूर की चीज होती है उसको उपमान बोलते है जो पास की चीज होती है उसे उपमे कहते कि अधिक बार आया है, दोनों बार अर्थ भिन भिन हो वह कौनौं सालंकार होता है अब गडबड़ी नहीं होना चाहिए इस कोईशन वे गडबड़ी नहीं होना चाहिए बताईए आप अंसर इनमें से क्या हो जाएगा चले बताईए यहाँ पर कहेंगे सर जिसका अंसर बनेगा आपका सिनेमर यमा कलंकार होता है हमने स्टार्टिंग ने बताया कि जहां कोई भी सब्द हो हना जिसे हमने बताया कनक दिया है कनक तो कनक यहां भी दिया गया हो सकता है आगे चल कर और भी कनक आपको दिख गया गया हो हना कनक दिया गया हो अब यहां पर यह कनक का अर्थ मतलब अलग हो जाएगा यह अलग हो वे चलेंगे अगर थोड़ा सभी आपको सर लग रहा है पढ़ने में कुछ लग रहा है किने हम से कुछ सीखने को मिल रहा है पहले से हम बेतर हो रहे हैं तो लाइक से जिरू करेगा ठीक है न सिर प्लीज सो प्रस्ण मानसी का विरूची की करवा दीजीगा जी सर करवा कूर में इनमें से कौन करका बेद नहीं है आर्था नहीं है तो आप लुक्त नंकार होता है यहां पर रूप्ँख युक्त लंगकार होता है क्यों एक सब्द रह गया बीच में क्या है अर्था लंकार जो आपका है ये नहीं है ये आपसे है ठीके तबी हमने सुचा ये क्या हो गया इन में से कौन अर्था लंकार का भेद नहीं है पूछा गया अर्था लंकार में तो हमने का दिखे उपमा लंकार आपका दिया गया है हना यहां पर रूपक लंकार दिया गया है तो इसका मतलब है जहां उपमा पढ़ते हैं हम लोग वहां पर उपग भी पढ़ते हैं और वहां पर उत्ष्यूक्त पढ़ते हैं लेकिन हम लोग जो यमक होता है बाद पहले पढ़ लेते हैं आपका नप्रास लंकार हो गया यमक लंकार हो गया सलेस लंकार हो गया ये पहले पढ़ लेते हैं, वो क्या होते हैं, सब्दा लंकार होते हैं, क्या होते हैं, सब्द के माध्यम से करते हैं, वहीं यमक लंकार में क्या देखते हैं, सब्द ही तो देखते हैं, कि सब्दा आ रहा है, तो उसका रथ क्या हो रहा है, हाँ ना, तो यहाँ पर कहेंगे, सब्दी न औरकाइंद समझ कर भांति से देखकर सहसा हुआ सुभमौन है सोचता है या अन्य सुस्क यह कौन है इस पंति में जो लंकार है वो आपका कौन सा लंकार है इसमें कौन सा लंकार है देख night हैं यहां पर option में में से क्या होता है संजीवता और निर्जीवता भी होगा मतलब कि निर्जीव में जैसे कली सब्धर होते हैं क्या होते हैं कली सब्रक्ले को फूल सब्धर को आप ने उसको भ्हानती समझ लिया ए। और आपने समझ लिया तो यह प्रजन में सरोजन की चाव दंजन लैने लला दिन महों कामान सो जोहन को सर बेधन प्रानधिननंद को छोनो पर यहां पर प्रिफ करम्याल है को यह थोड़ा कॢठी नाप का हो जाएगा यहां पर यह पर अनुसर रिपीट हो रही है ऐसा ही सब्द यह जो विलकुल कौमन हो बार बार रिपीट हो रहा हो तो आपके सब्द रिपीट नहीं हो रहा है अब यहाँ पर दो ही आप्सन मचे हैं आपका रूपा कलंकार है और आपका बेतिरीक दिया गया है अब हम रूपा कलंकार में देखते हैं कि क्या कहीं ऐसी चीद दिख रही है कि एक हमारे पास में एक दूर की बात हो उपमे है यहाँ पर बेतिरेक दिख रही होता है कि जहां उपमान की अपेच्छा अधिक गुण होने के कारण उपमे का उतकर्स हो जाता है वहाँ पर बेतिरेक अलंकार होता है बेतिरेक मतलब होता है आधिक बेतिरेक मतलब होता है आधिक के होता है याद रिखेगा ठेके ना और बेतिरेक में कारण का होना अनिवार है कारण जरूर होगा बेतिरेक में यहाँ पर देखे अगला कोशन आप से कह रहा है यहाँ पर सर यहां पर देखा जाए तो आपका अंसर क्या हो जाएगा चलिए बताएगा यहां पर जो अंसर बनेगा इन में से क्या होगा तो आप कहेंगे सर यह होता है मानवी अलंकार क्या होता है मानवी अलंकार होता है इसको आपस मनें आपका डी नंबर ठीक है ना और हमने बताया कि आमनवी में आपको मिलेगा ःवन लंगा हभ्र मिलें जही अगए आपके कौसिंगे हो और इसमें मातरा कट गई है देखो हम आप को यह पर लगा देते हैं जहां उपमे में उपमान की संभावना प्रकट क्या होता है प्रकट की जाती है वहां पर कौन सलंकार होता है चली बताएगा कि जहां उपमे में उपमान की संभावना प्रकट की जाती है यह करा दी जाती है वहां कौन सलंकार होता है तो जब संभावना दिया गया हो और जब कलपना दिया गया हो तो यह तो आपको पहचान पता होगी और पहचान पता होगी तभी कुछ कर सकते हैं भी आमने कहा कि जहां उपमे में उपमान की संभावना या कलपना होती है यह तो परिवासा आपने पढ़ाई होगा हना अब यह पड़ा है तो आपको पता है कि एह उत् प्रेच्छा होता है विभाउना नहीं होता है अभि छूटी सी चीज है आपने हाइश्पुल में पड़ा है और आपने उत्रपेच्छा हैं अब एक तो रिङया । प्रकट कर रहा है या कल्पना कर रहा है सिंपल सी वात है सबसे आसान आपका वही है कि यह तो थियूरी आपकी है थियूरी से डारेक्ट दे दिया है आपके इसका अंसर क्या बनेगा इसे आपको बताना है आप कहेंगे सर इसका असान निसे हम कर सकते हैं क्यों क्योंकि सजी यहां पर प्रिच्छा लंकार नहीं दिया है कोई संभावना नहीं है कि यहां पर संभावना है हाना भया क्या खिलाओने का क्या चांद को आप ले आएंगे ना संभावना भी नहीं कर सकते कलपना भी नहीं आपके पास है योजग चिन आपका लगा हुआ है तो आपके इंगे सरे यह होता है आपका क्या रूपा कलंकार होता है जब योजग चिन लगा हो उपमे और उपमान भी दिया गया हो तो आपका होता है अब हमने इसको पहली बता दिया है उपमे क्या होता है उपमान क्या होत अब आपकोई है आप concern में से क्या हो जाएगा चली भई आप कहेंगे सजी सब्दा लंकार की अगर बात करते हैं तो हम लोग हमेशा पढ़ते हैं यमक का लंकार पढ़ते हैं फिर इसकी बाद हम लोग क्या पढ़ते हैं यहां पर देखे अनुपरास लंकार पढ़ लेते हैं यहां पर देखे सले सलंकार पढ़ लेते हैं लेकिन भईया जो रूपक लंकार है ना इसको हम लोग बाद में पढ़ते हैं हम लोग पढ़ेंगे उपमा लंकार, रूपक लंकार, उत्परिच्छा लंकार यही तो होता है भई कोई भी टीचर होगा सबसे पहले आपको हमेसे पढ़ाएगा अनुपरा सलंकार अनुपरास के बाद पढ़ाएगा आपको यहां पर यमक लंकार उत्परिच्छा तो जब चार आप सन्वीसमें दिये हैं तो भई इतना तुढ़ीमा के आप लगा है लिजैगा पुछा गया और आप से यहां पर दिया गया है कहा रहा है मुदित महीपत मंदिर आए सेवक सची सुमंत बुलाए यहां पर अलंकार इनमें से कौन सा है चलिए बहुत अच्छे बीड के वर्डों का प्रयोग गजब चलिए बहिए बताएगा अधिगम यह पढ़ने को मिलेगा जब आप बीड कर रहे होते हैं तो वहां पर बड़े सब्द मिलते हैं अधिगम देखें कहा रहा है मुदित महीपत मंदिर आए सेवक सची सुमंत बुलाए पंक्ति में अलंकार जब आपका है इनमें से राइट क्या हो जाएगा तो भईया हमने कहा कि देखें यहां पर दिया है मा वर्ड दिया है मा दिया है साधिया है साधिया है साधिया है यहां पर यह अनप्रास लंकार है क्या है ति आस्ट वाले पंक्ती होती है उन्में से लास्ट में क्या होता है तुक जैसे ये होगा मतलब सेम नहीं होंगे लेकिन तुक उनका मिला होगा वो होता है आपका कौन सा तुस्रुत्त अनप्रास होता है यहाँ पर आगे बड़े कोशन आप सिगला पूछा गया और आपसे यहाँ पर दिया है कि तीन बेर खाती थी तीन बेर हमने का सजी तीन बेर यहाँ पर लिखा है और तीन बेर यहाँ पर लिखा है सब्द रिपीट हुआ है इस सब्द का कुछ अर्थ अलग निकलेगा इस सब्द का अर्थ अलग निकलेगा तो यह क्या होता है यहां पर आपके तो आपके निकलेगा तो यह जैसे हमने बताया था एक उधारण होता है रहीमन पानी राखिये बिन पानी सब सून पानी गये न ऊवरे मोती मानुस चून मोती मानुस सून अब या पर देखे पानी के अर्थ ही यहाँpei मौत ख़ ignored उंसका मन इसमेंसे साधहर धर्म आपसे पूछा है किसर साधहर साधान धर्द से राइट क्या हो सकता है हाँ अब यहां पर देखएगा हमने का कुछ चीज्झे आपको पता होना चीज यो कि हमने पहले आपको बता दिया है वा इसके सिर्व पाश दर्श ने हो होता है और चले सब्सक्राइब संने हैं नहीं पूस्ति होता है और यहां पर अब यह बताई जो आपके से मेरे पास हो सकता है अब यहां पर उपमान क्या होता है जो दूर की बाते होती ही जो आपके पास नहीं है तो यहां पर देखो गंभीर जो दिया गया है गंभीर हाना और क्या दिया गया है यहां पर उंचा सब्दाप का दिया गया है यह सब्द आपका दिया है तो यह क्या है दूर की चीज़े आपकी है यह जो आपकी जब दूर की चीज़े हैं तो आपके इस तो यह हो सकता है ना तो आपका यह हो सकता है ठीके ना यह हो सकता है ठीके ना यह हो सकता है ठीके ना अच्छा पूछा गया साधारन धर्म पूछ अब यहां पर देखा जाए सागर और गिर यह देखे सागर जो दिया गया है और गिर दिया है यह हमसे दूर होगे क्योंकि यह गंभीर और उंचे से मतलब नहीं था उल्टा मोड़े दें यहां देखे सागर हमसे दूर है और कौन से दूर है यहां पर गिर जो परवत है वो गया तो आपका बचा हुआ था कि सागर है और आपका उंचा है यहाँ पर आपका दीक के साज़ है यूठीय समसाराइज लेकिन पूछा है साधान धर्म है तो धर्म जो आपका है क्या है यहाँ पर गंभीर था और आपका यहाँ पर उंचा था आगे बड़ी कोशन दिया गया है क्या रहा है चंद्रमा सी अलोकिक्ता वाले घंसयाम तुम्हें मेरा प्रडाम इनमें से कौन सलंकार है चलिए यहाँ क्या हो जाएगा हाँ आपका पिल्कुल पहले सही था ठीक है देखो चंद्रमा सी अलोकिक्ता वाले घंसयाम तुम्हें मेरा प्रडाम इस पंक्ति में जो रंकार है वो कौन सलंकार हो सकता है यहाँ पर जवाब देना है तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आप क्या तो आप कर देखा जाए तो आप कर देखा जाए तो आपका प्रियुक्त लंकार इनकार है अब आपको बताना है अमनेकार रगवीर की दसा है हना लोग नहीं रो रहे हैं ब्रच रो रहे हैं अर्थात मानो और आमानो की बात हो रही है जब मानो और आमानो की बात होती है तो वाँ पर अलंकार क्या होता है मानवी अलंकार होता है आपसमने आपका D-Number हो जाएगा यहाँ पर आगे बड़े एक क्वासना आपसे लाप पूछा गया और आपसे कहा रहा है तुलसी मन मंदिर में बिहरें यहाँ पर जो अलंकार है वो आपका कौन सा अलंकार है चलिए बताएगा आपका जो इसमें से अलंकार है वो कौन सा अल किया गया है बचा हुआ है यहाँ पर देखे मन आपके पास है मंदिर थोड़ा दूर है तो यह उपमे और उपमान पास में है योजक चिन लगा हुआ है अंसर आपका बीनमर रूपा करनकार हो जाएगा खिलियर हो गया है चलिए आगे बड़े एक कोशना आप से गला पू दो में तो आपके सब्धार है और अर्थालंकार बताते हैं के अरफे में तो आपका धिर से हो जाइगा और आप इसं हो सकता है में रहें है यहां का पजीन से आपकका पंक्ती में अलंकार को किता है आपको लिए है में जहां हो रहे है तो यहां पर अंसर हो गया क्वाइश दिया ग्या है और पंगतिमे आपका लंकार पूछा ग्या है कि है इस रहा है व्यमक लंकार बता आ है ठिक यहां पर एक सब्द गायब है यमक लंकार इसको नूट कर लिजेगा अब यहां पर सब्द में यमक लंकार पूछा गया है अच्छा सवरी यहां पर सब्द में यमक लंकार का भेद नहीं सब्द आपका है ठीक है यमक लंकार का भेद कौन सा नहीं है यहां बता सकते हैं तो अर्था लंकार का एक प्रकार बताना है अर्था लंकार का एक प्रकार क्या है तो देखें यहां पर अर्था लंकार में हमने का बस कुछ चीज़े होती है जो पहले पढ़ते हैं कुछ चीज़े हम लोग बादने पढ़ते हैं हमने का सर आप हमेशा अनुप्रास लंकार पढ़ाई जाती है जब क्लास में पढ़ रहे होते हैं तो आपको सबसे पहले नुप्रास पढ़ाएंगे यमक पढ़ाएंगे तो यह तीन एक तरफ निकालीजे जो बचा हुआ इसको बात कर दीजे मालून नहीं आता है तब की बात कह रहे हैं बांकि रट लोगे तो वह जा लगया है कि जान इगन्सेम जान सियम घन साम को जान सियम घन साम को नाच उठे उढ़ा है नौिपन मतलब यहाँ पर कह रहा है कि वह जो जान से लगा है से लगा यह वह बड़ी बाताप के लिए हो गया यही एक पैंचान मतलब हो गया क्या यहापर घंसया मतलब हो गया बादल हो गया ठीक है ना तो बादल को स्याम जानकर बादल को स्याम जानकर जंगल में मोर नाचने लगते हैं ठीक है ना तो इसका मतलब यह हुआ कि ब्रहां तो हुआ उसको ब्रहांतिमन में ब्रहांतिया यर्था थी ब्रहां और निंदक निखरे राक यह आंगट कुटी छवाए तो उपर वाले पॉइंट को छोड़ दीजे अब दूसरे वाले में से दूसरी वाली जो लाइन उस पर देखे बिना पानी बिना साबन कहना की ही वो क्या हो रहा है निर्मल हो रहा है तो इसका मतलब है कि यह होता है क्या ति ये होता है बिभावना होता है जैसे ये बीना पानी और बीना साबून के ही निर्मन हो रहा है ति ये होता है आपका बिभावना होता है दोस्तों आप समर्ण के क्या हो जएगा ए नमरे राइट हो जएगा केलियर हो गया है ठेके ना मतलब कारण के आभाव में कारिकी उत आपको मिलने वाले मैं मैं कौन सा अर्थालंकार नहीं आपको यह बताना है किरा अर्था-लंकार कौन सा नहीं हैग चले यहां पर जोना ँर्था-लंकार हमने का सर्जी अब इन known पहले पड़े हैं तो जो चीज आप पहले पड़े इसका मतलब कि आपको पढ़ाया गया है तो वह अर्था लंकार हो गया है तो यहां पर इसका अंसर बनेगा कौन साथ होते हैं बस बस उनको रट लीजिए आपको जो भी आये उसका अंसर आप लगा दीजेगा तेके न यहाँ पर आगे बढ़े एक वसन आप से लाप पूछा गया और आपसे दिया गया है जब उपमे पर उपमान की कलपना हो जब उपमे पर उपमान की कलपना हो उपमे वा उपमान में समानता हो देखे याप कंसर क्या हो जाएगा और इसमें तीनों आपकी चीजे मिल गई है हमने का जब उपमे में उपमान की क्या होती है समानता होती है हना यहाँ पर कहरा है उपमे का निशेद कर उपमान की स्थापना होती है कलपना की संभावना होती है हना उपमे पर उपमान का कि जब उपमे में उफ्मान की कलपनाया संभावना ये होता है की है यही मिल जाएंगे यह समझ जया जिसने पढ़ादिया हम किसी के मात नहीं करते हैं लेकि इतना हम कि बहुत हाई लेवल आपने पढ़ लिया है तो आपको खन भ्यूज कर दिया है क्योंकि हमने बताया रीजन दो हो सकते हैं कि जब पेपर आपका पंदरा दिन तक चले या एक महिना चले जैसे पिछली बार UPSI का पेपर एक महिना तक चला था अब एक महिना तक चला था तो लेकिन जब पेपर एक दिन होता है तो आपको फिश्कल भी है दोड़ भी है सब कुछ है तो आपको घबडाना नहीं है ऐसे कोशन जादा मिलेंगी जो थियूरी से निकल करा रहे हैं ठीक है ना तो दोस्तों यहां पर अंसर हो गया अगला कोशन बताएगा कोशन आपसे कह पर रूपक लंकार कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं क्योंकि ऐसी सब्दाप को दिया नहीं है उत्प्रेच्छा लंकार में मन मानो जन जनो यह सब्दाप का दिया नहीं गया है हना मन भी अलंकार में ज्यादा दिया नहीं गया है क्योंकि यहां काजल यहां पर दिया है खजूर आपकी बिल्कुल बनी है सुद्ध पूरी तरीके से यहां पर क्या हो गया आपका सी नंबर अगला कोशन बताएगा काली घटा का घमंड घटा इसमें से अलंकार क्या होता है बताएगा काली घटा का घमंड घटा हमने का सर जी यहां पर देखा जाए तो एक सब्द आपका आ कि जब सब्द एक जैसे मिल जा रहे हूं और उन सब के अर्था लग लग निकल रहे हूं तब होता है क्या यमक लंकार होता है ठीक है ना यहां पर आगे वड़ी क्वशन आप से दिया गया है कि निम्ड में से किसमे विरोधा वासलंकार होता है विरोधा वासलंकार पूछा है नए नشması भीक है के रहे है थे क्लिक्त में देखो उल्거 चाहिए को है कि यहां जान पड़ता है नेत्र बड़े बड़े बाड़ तो हमने सरजी जान सब्द और नहीं सब्द जो होता है वो ब्रांतिमान में होता है हाना फिर दिया है विरहत है अथवा या वर्दान या पर दिया है विरत है अथवा या वर्दान लेकिन ऑप्सन डी वाला देखिए क्या कह रहा है कह रहा है प्रियतम को समझ पाकामनी ना जा सकी ना ठहर सकी ना ठहर सकी यह देखिए पर राइट हो जाएगा ठीक है ना क्लास में अगर आए हैं कुछ सीखने के लिए तो बस अपना थोड़ा सा समय दे दिए आप लोग जरूर सीख कर कुछ जाएंगे खाली हाथ नहीं जाएंगे ठीक है ना यहां पर अगला कुछन आप से कह रहा है कह रहा है पीपर पात सरिस मंडोला में मन क्या है चलिए बताएगा मन क्या है चलिए उप में है या उप मान है क्या हो जाएगा उप में है या उप मान है भाईया आपसन आ रहा है बी नमबर किसी का रहा है डी नमबर मतलब देखा जाए तो बहुत लोगों ने तो सही जवाब दिया लेकिन बहुत ल होता है आपके पास मन होता है आपके पास और यहां पर देखा जाए तो यह देखा जाए पीपर पात जो आपका पीपर का पात है यह जो आपका होता है क्या यह दूर होता है यह दूर है और जब दूर है तो हमने कहा दूर उपमान जिसे क्या होता है आपका पड़े होंगे जिसे होता है एक अवतल लिंस और उतल लिंस वह इसे यहाँ पर दिया है उपमे पास में उपमान दूर में तो आपके सरजी दूर में आ रहा है उपमान आ रहा है क्या रहा है उपमान आ रहा है और उपमे यह पास में है मतलब पास में है तो वह यह यह हो जाएगा उपमे हो बॉल्जा सत्मी सब्सक्राइब कीरें सकता है उसकी गती घरज उड़ते जब मेघ कौन रोक सकता आब और आजए प्रस्ण नालंकर हो गया अगर आंखों से आपको देखना है कॉन रोग सकता है उसकी गति यहां पर देखो यह हो गया कौन मतलब यहां पर अगर यहां पर प्रस्ण वाचक लगा है तो यहां पर प्रस्ण में प्रस्ण लगा है तो इसको मतलब वही अंसर हो जाएगा और नहीं है तो दूसरा दिमाग लगाएंगे फिर फिर वह हो जागा पुन्रक्ति प्रकास हो जाता पर सब्धुकों रिपीट किया जाता है अगला कोशन आपसे दिया गया है और आपसे कहा रहा है यहां पर देखें अगला कोशन कि आगे नदिया पड़ी अपार घोड़ा कैसे उत्रे पार राड़ा ने देखा इस पार तब तक चेतक था उस पार हम तो पड़ते रहे और आठसियोग तलंकार हो जाएगा यहां पर जिसको आपसे नम्बर आतसियोग तिसका राइट हो जाएगा कलियर है चलिए आगे बड़ी कोशन आपसे देरा है कि आपकोशन कहे रहा है धरती ने खिलाए है जुलंत लाल-लाल पंक्तिन अलंकार और यह दुनिया में सबसे सरल से दूसरे रंबर का सरल है हथा ना ये दुनिया में सबसे सरल आभी है कैसे सरल है पर हमने का धरती ने खिलाए है जुलनत लाल लाल हुना तया गया है हमने का अगर आपने थोड़ा समय दे लिया तो ये पक्कर हो प्रियोग नहीं हुआ है अगर सजी और निर्जीव की बात हो जाती तो हम लोग यहां पर क्या गरदिती मानवी अलंकार कर देते लेकिन यहां पर आपका सजी और निर्जीव की बात नहीं हुई है तो आप कहेंगे सरी यहां पर क्या होगा पुनरक्ति प्रकास हो जाएगा इनमर बन जाएगा किलर हो गया समझ में आ गया चलिए तो दोस्ते यहां पर देखिए समीर माला जपपंक्ती में अलंकार पूछा गया है तो दोस्ते या पर देखे जो सी सबदाब आप आप दिया है यही कहरा है कि यह कहरा है कि अगला कुछ ना टेड़ी क्यों चलती हो दुस्टों को स्यू कर देती हो वाकि में से कौन सलंकार है बताएगा हमने का गंगा क्यों टेंडी चलती हो तो पहले आपने गंगा को डांट दिया गंगा को डांट दिया गंगा क्यों टेंडी चलती हो पहले गंगा को डांट दिया गंगा क्यों टेंडी चलती हो पहले गंगा को आपने ड प्रसंसा कर दिया तो पहले निंदा किया प्रसंसा किया आपका अंसर यहीं पर मिल गया है आपका भी नंबर पहले अगर यहाँपर क्या किया जाये ब्याज अर्था निंदा किया जाये और बाद मिल गया प्रसंसा का कर दिया जाये यहांग आगे बढ़ यह कोशना आप से गला है देखेगा अगर आया है चाया है माथे पर आसिर्वाद सा पंक्ति में अलंकार पूछा गया है तो हमने का पुन्रक्त दिया नहीं है यहां पर देखिए अउपमा यह तो इसमें से उपमा लगाई यह तो एक परकास अनिर्जीव है अब उदास आ रहा है उदास इस तो मानवी बातों की भ dental कि सभूर, ऊछाहे, यह पर दिया गया है कि नियमेन मैंसे संधे अलंकार किसमें हैं चलिह लेंगानिया है, हई मानो घर घर ना हो कोई छिड़ी घर हो हो करτα्या भर 1 जिसमें चैर किया है ज नं गया कभी यह सब्लगी वहिंपर तो अपने वाले सब्दों को क्या कहते हैं तो चलिए उपमे और उपमान के बीच के बीच समानता बताने वाले सब्दों को क्या कहते हैं अपने वाले सब्दों को क्या क्या हैं आप लोगों से गलतिया यहीं होंगे बड़े बड़े कोशन नहीं आएंगे आप छोटे छोटे कोशन में को गया रहे यार हम तो ढून रहे थे बहुत दूर दूर तक लेकिन अंसर तो आगया सीधा परिभासा से बनेंगे लेकर बड़े कोशन आप से दिया गया है कोशन आप से दिया गया है कहा रहा है जब से हैं आख लगी तब से ना आख लगी यहां पर बताईे कौल वसा लंगार है यहाँ जब से है आँख लगी तब से ना आँख लगी पहले आँख लग रही है और अब आँख नहीं लग रही है हना जब से है आँख लगी तब से आँख नगी मतलब क्या हो जाएगा कि पहले तो नीन नहीं आती थी लेकिन जब पेपर आगया पास में तो आप नीन बहुत आती ह ऐसा होता है सब के साथ, क्यों बैया, ऐसा होता है रहा, कि जब पेपर नहीं था, तब आपको नीन कम लगती थी, अब आपके पास पेपर आ गया, तब आपको नीन ज्यादा लगती है, तो दोस्ते यहां पर दिया है, कि जब से आँख लगी, तब से नाँख लगी, मतलब क् सबगक शबक आगया है यहाँ परडए हो जएगा बिरूद हो रहा है बिरूधा भास हो रहा जाएगा परड़ी नंबर हो जएंग जब कोई बात सीधे Sum तो नहीं हो रहे है माध्यом मतलब हो गया Ал्य voc पीछ में कौन आ गया अन्य बिक्ति आ गया तो बस अंसर आ दिया गया है यहां पर अन्यौक्ति वो जाए गाई आपir आंसर को दूसरे किस नाम agu नंसर क्या बनेगा चछी वैज्चा लंकार को मिगूंता की हहते हैं तो आप याद रिखेगा यहांपर हूता है यही आपका दूसरा नाम होता है यही आपका दूसरा नाम होता है यहाँ पर अगला कोशना आपसे आपसे कह रहा है इसमें से किस लंकार का प्रियोग हुआ है तो दोस्ते यहाँ पर आपका देखा जाए तो आपका देखा जाए तो आपका दूसरा नाम होता है कि जहां एक सब्द अनेक अर्थों में प्रियोग्त होता है सब्द क्या है सब्द एक है लेकिन हम इसको अनेक अर्थों में प्रियोग्ख करते हैं तो सब्द एक हो अर्थनेक हो कहते हैं से ले सौप समरप का बनेगा बी नमबरे आगे बड़ी एक कोशना आप से दिया गया है कि इनने में से कौन सा उपमालंकार का भेद नहीं है हमने का उपमालंकार के चार भेद होते हैं हमने का उपमे होता है उपमान होता है साधान धर् जीए अगला कोशन दिया गया है आप से कह रहा है कि एक रम में उपवन था नंदन वन सा ना यहां पर देखे वन सा या पर अंसर आ गया है अंसर बनेगा कौन आपका डी नम्बरे राइट हो जाएगा उपमा लंकार हो नहीं सकता है विरूध हो नहीं रहा है विभावन आप आपका जो अंसर हो जा आपका डी राइट हो जेगा आरतात उपमे और उपमान में समानता तुलना या बराबरी को उल्ले किया गया है हना यहां पर इस्तब्द उसी के हरदे समान यहां पर उपमा लंकार होगा नेश कोशन आपस दिया गया है क्या रहा है निम्न में से तो मानो फिर मानो और मानेंगे तभी तो कलपना करेंगे मानेंगे तभी तो यहाँ पर संभावना करेंगे बस यह परिवासा है भई मानो जब इस्ति मानो जब मानने के लिए बोल दिया है मानो तभी उत्परिच्छा होगा हना हमने का सर मानो मानो मतलब होता है कि उसमें प क्लपना करना करना है कि जब मेंकि किया जाए गल्पना किया जाए तो वहीं हो आपको मान लेना है और मान लेंगे संभाधना हो गया थो अनसर हो गयाANS ब्रान्तिमान अलंकार इन में से कौंसा है। यहाँ पर देखें ब्रान्तिमान अलंकार जो आपका इन में से क्या है। कि यहाँ पर जो हंस है, वो क्या कर रहा है, बिंद को चुगरा है, वो सोच रहा है, मैं मोती खा रहा हूँ, हना, तो यहाँ पर क्या है, जान सब्द आपका लग जाए, तो आपका ब्रहांतिमान हो जाता है, यहाँ पर आगे बड़ी एक कोसन आप से दिया गया है, आप से कह बढ़े कलिए नाग मोती अधर की कांटी से बीज डूंडम का समझ कर बढ़ानती से बढ़ानती हो गया सबसे सरार आपका आपसन यह हो गया क्योंकि ब्रहानती लगा है ठीक है नहीं यहाँ पर देखो ब्रहानती लगा हुआ है और आगे बड़ी कोatellis आपका अगया है कहा रहा है आपकतन नमबर आपका अगला गया है वादीप सिखासी सांत भाव में लीन यहां परमसर क्या हो जएगा तो आपके इंगे सर्द यहां पर देखा जाए तो यह उपमा लंकार के तहता आता है और उपमा लंकार में अगर आएगा तो आपके इंगे सर्द आपका यह नमरे लगा दीजे यह हो जएगा आपका क्या यहां पर अच्छा माल उपमा भी दिय मतलब चल नहीं सकता है ड्रگ हो उड़तेछ चंचल चपथ मनलब जो चल जाते हैं तो पहले जो यहां पर इक दूसरी वी रॉतぐ हो गया है पहले मतलब चल नहीं पा रहा था अब चल नहीं पारा था तो यह नियो classmates सब्सक्राइब है जब किसी वाकिको अर्थों के अधार पर सजा जाए आता है तुसी क्या कहते हैं जब अर्थों की इसाफ से कहे तो सजी अर्था लंकार हो जाएगा ठीक है ना और अगला कुशन यहां पर आप से दिया गया है पानी गए न उबरे मूती मानुस्चून यहा इसका जवाब देना है इस कंसर्ण में से क्या बनेगा यहां पर क्या होगा तो आप कहेंगे सजी यहां पर देखो पानी दिया गया है पानी के तीन अर्थ है मोती फिर दिया गया मानुस्चून यहां पर हमने कहा था कि भई यादर के पानी के तीन अर्थ होते हैं मोती के के लिए चमक होना जरूरी है मनुश्य के लिए इज्यत अर्थात प्रतिस्था होना जरूरी है और चुने के लिए पान जरूरी होती है तिया पर देखाज है इनके तीन अर्थ हैं तो आपके इंध़ सब्सक्राइब है अर्थनीक होता है ती यह होता है इसे लेस होता है रहर हो गया है और यहां पर रागला कोश्ण आपके सामने है जाहां जढ पर चेटन का रूफ हो वहां अलंगकार क्या होता है ज़ार white ज़वाब Kत नवी को सब्सक्राइब करते हैं महांकि हमें कर सकते हैं बात नवास सभी को जैहिन सभी को वंदे मात्रम चलिए